कोई नया student tally को सीखता है तो उसकी सबसे बड़ी confusion होती है ledgers और ledgers को किस तरीके से बनाया जाता है इसकी वीडियो हमने पहले ही बना रखी है मैं link को description में डाल दूँगा आप वहाँ से इसे देख सकते हैं अब ledger बनाने के बाद उसमें हमें सबसे पहला confusion है कि अपने खर्चों या income को direct में डाला जाए या फिर indirect में डाला जाए आज की इस वीडियो में हम आपके सभी confusion को दूर कर देंगे अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे निवेदर है कि आप हमारे चैनल को subscribe कर लें हम इसी तरह से आपके लिए बैतरीन वीडियो लाते रहेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे expenses की आखिर expenses होते क्या हैं किसे भी goods को बनाने और बेचने में जितने भी खर्चे होते हैं उन सभी को expenses कहा जाता है expenses दो तरह के होते हैं direct expense और indirect expenses expenses से businessman की पुझी में कमी आती है अगर हम बात करें direct expenses की direct expenses वो expenses होते हैं जिने businessman goods को purchase करने या उसे manufacture करने में खर्च करता है और जब तक कि वो माल बेचने नहीं लग जाता तब तक कि उसके सभी खर्चे इसमें शामिल होते हैं direct expenses goods की value को बढ़ा देते हैं जितना भी खर्च goods को production करने में होता है उन सभी को direct expenses कहा जाता है चलिए हम इसे कुछ example के माध्यम से समझते हैं जब भी कोई company goods को purchase करती है या फिर उसे manufacture करती है उसके बीच का जितना भी process होता है या जितने भी उसके खर्चे होते हैं वो सभी खर्चे हमारी direct expenses के अंदर आते हैं इसके बाद आप देखेंगे हमारा जो दूसरा point है वो है भाड़ा देना यानि कि रिक्षा hire करना जब भी हम raw material को purchase करके अपनी factory तक लेकर आते हैं उसका जितना भी किराया हम देते हैं वो सारे का सारा हमारा direct expense के अंतरगत आता है इसके बाद हम बात करते हैं कार खाने की बिजली का बिल देना यानि जब भी हम किसी raw material को manufacture करते हैं उसकी जितनी भी electricity bill का expense आता है वो सारा का सारा expense हमारा direct expense कहला आता है और इसके बाद अगर हम बात करें machine की मरमत कराना जैसे माल लीजिए आपकी company के अंदर कोई machine आपकी खराब हो गई है और उस machine को repair कराने में जितना भी expense आप देते हैं वो सारे के सारे expenses आपके direct expenses कहला आ जाते हैं इसके बाद अगर हम बात करें हम आपर factory का rent देना जब आप कोई company rent पर लेते हैं और वहाँ पर अपनी goods का production करते हैं और जब भी आप उसका factory का rent पे करते हैं तो वो भी आपका direct expense कहला आ जाता है इसके बाद बात करें हम लोग मजदूरी देना यानि कि कोई मजदूर काम करता है तो उसका जो भी पैसा आप उसे pay करते हैं वो आपका direct expense कहला आ जाता है इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर indirect expense की तो indirect expenses वो expenses होते हैं जो goods की बिक्री और office से related होते हैं जैसे ऐसे खर्चे जो माल और production से जुड़े हुए नहीं होते हैं उन्हें हम indirect expenses कहते हैं इसके बाद अगर हम बात करें इनके examples की तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला example है salary देना यानि जब भी कोई company अपने employees को salary pay करती है तो वो जो expense होता है उसका वो indirect expense कहला जाता है इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ आपर donation की तो अगर कोई company किसी को donation देती है तो वो expenses भी आपके indirect expense के अंतरगत ही आते हैं अगर कोई auditor आपके यहाँ audit करता है उसके जितने भी खर्चे होते हैं यानि auditor की जो भी fees होती है प्लस उसके चाय पानी का जो भी खर्चा होता है वो सारा खर्चा हमारा indirect expense के अंतरगत आता है तो इसके बाद अगर हम बात करें telephone bill की तो telephone bill का भी जो खर्चा होता है वो भी हमारा indirect expense के अंदर ही आता है अगर हम बात करें यहाँ पर चाय का खर्चा यानि कि जब भी हम किसी मज़दूर को चाय का खर्चा देते हैं यानि उसे चाय पिलाते हैं फेक्टरी के अंदर तो उसका जो भी खर्चा होता है वो भी आपका एक तरीके से indirect expense के अंदर ही आता है अगर आपने किसी bank से loan लिया हुआ है तो उसका जो भी ब्याज यानि जो भी interest आप pay करते हैं वो interest भी आपका indirect expense के अंदर ही आता है और इसके बाद अगर हम बात करें हैं आपर advertisement expenses यानि आप अपनी company में जो भी advertisement का expense करते हैं वो सभी के सभी expenses आपके indirect expenses कहलाए जाते हैं तो ये तो थे सारे के सारे indirect expenses के example इसके बाद हम बात करते हैं incomes की कि आखिर income हमारी क्या होती है और इसके बाद अगर हम बात करें income की तो जब भी हम market में goods को sale करते हैं तब हमें पैसे मिलते हैं और इन पैसों में से expenses को घटाने के बाद जो भी पैसा हमें बचता है, हम उन्हें income कहते हैं, income दो प्रकार के होते हैं, नहीं income दो तरह के होते हैं, मैं ये भी आपको समझा देता हूँ, सबसे पहला income होता है हमारा direct income, direct income वो incomes होती हैं, जो businessman की main income होती है, और जो income हमें goods को sale करन करने के बाद उसे sale करते हैं, और sale करने के बाद जो भी आपको income मिलती है, उस income में से आप अपने expenses को निकाल देते हैं, उस income में से आप अपने expenses को minus कर देते हैं, जो भी आपके पास बचता है, वो आपकी income कहलाई जाती है, तो जब भी आप किसी goods को sale करते हैं, और आपको ज सर्विस को देने में जो भी आपके expenses लगे होते हैं उस expenses को जब भी आप अपने उस income से minus कर देते हैं और जो आपके पास बज़ता है वो भी आपके direct income होती है इसके बाद हम बात करते है इंडिरेक्ट income की तो indirect income वो इंकम होती है जो हमें goods गुट्स को सेल करने या सर्विस को सेल करने के अलावा अपराप्त होती है यानि वो income जो कि हमारे पास extra तोर पर हमें receive होती है यानि जैसे अगर हम बात करें यहां पर discount receive की तो मान लिजे अगर आप किसी goods को purchase करने गए है कंपनी के बिहाब पे और वहाँ पर आपको काफी जादा discount receive हुआ है तो वो discount आपका indirect income कहला ही जाती है इसी तरीके से commission भी आपका indirect income कहला ही जाती है commission यानि कि जब भी आप किसी customer से या जब भी आप किसी third party से commission receive करते हैं किसी भी other profit के according तो वो भी आपकी एक तरीके से indirect income होती है और अगर हम बात करें आपर rent receive की अगर आपको rent receive होता है तो ये भी आपकी एक तरीके से indirect income ही होती है और अगर आपको interest receive होता है यानि अगर आपने किसी को पैसा दिया हुआ है और उस पैसे में से आपको income generate हो रही है तो वो भी आपकी एक तरह से indirect income ही कहलाई जाती है अब हम इन्हें practical तरीके से देखते हैं कि हम किस तरह से ledger को tally में create कर सकते हैं ledger create करने के लिए हमें जाना होगा create option पे और यहाँ पर हमें select करना होगा ledgers को यहाँ पर आपको अपना ledger type करना होगा तो यहाँ पर जैसे हम ले लेते हैं manufacturing expenses तो यहाँ पर आपको type करना होगा manufacturing expenses manufacturing expenses type करने के बाद आपको enterprise करना होगा enterprise करने के बाद अब आपका यह manufacturing expenses है क्या तो एक तरीके से यह हमारा direct expenses है तो इसको हम रखेंगे direct expense के अंदर और enter press करने के बाद आपको enter enter करके इसको save कर देना है तो हमारा हम एक laser create हो चुका है इसके बाद मैं आपको एक और laser create करके दिखा देता हूं यहाँ पर आप देखेंगे रिक्षा hire यानि हम जो रिक्षा hire किया था हम उसका expense यहाँ पर दिखा रहे है direct expense के अंदर तो हम इसको भी यहाँ से ले लेते हैं और यहाँ पर रिक्षा hire type कर लेते हैं type करने के बाद आपको इसको भी direct expense के अंदर रखते हुए enter करके save कर देना है save करने के बाद हम कुछ indirect expenses के ledger create कर लेते हैं तो यहांपर हम ले लेते हैं Auditor Feast तो Auditor Feast को लेने के बाद यहाँपे आप इससे Copy कर सकते हैं Copy करने के बाद चाहिए तो पेस्ट भी कर सकते हैं यहाँपर हम इससे डाल देंगे Indirect Expense के अंदर तो यहाँपर हम ले लेंगे Indirect Expense और enter करके हम इसको भी save करतेंगे या फिर आप control A करके इसको save कर सकते हैं save करने के बाद तो यहाँ पर अगर और भी ledger आप create करना चाहें तो वो भी create कर सकते हैं हम आल लीजे हमने ले लिया telephone expenses और telephone expense को हमने यहाँ पर type कर लिया type करने के बाद इसको भी हम interact expenses के अंदर रखते वे, save कर देंगे, save करने के बाद हम कुछ ledgers create कर लेते हैं, incomes के, तो incomes के अगर हम ledger देखें, तो यहाँ पर हमारे सामने option है, sale का, यानि अगर हम कोई goods को sale कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो हमारा ledger create होगा, वो ledger create होगा sales account का, और sales account का जो हम ledger create करेंगे, उसे under off डालेंगे sales account के अंदर, और इसके बाद हम इसे enter enter करके save कर देंगे, और इसके बाद अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर service की, तो माल लीजे आपकी जो भी service है, उस service का आप यहाँ पर नाम type कर देंगे, जैसे माल लीजे मैंने service का नाम दे दिया discount receive, यानि हमे discount receive हुआ है, तो इसका आप ledger यहाँ पर create कर लेते हैं, discount receive हमारी indirect income है, तो इसे हम indirect income में रखते हुए, यहाँ enter enter करके इसको save कर देंगे, save करने के बाद मैं एक ledger और create करके आपको दिखा देता हूँ, जैसे माल लीजे commission receive का, यानि माल लीजे हमें commission receive हुआ है, इस तरीके से ledger को delete भी किया जा सकता है, तो इसके लिए skip करके आप एक बार पीछे आजाएए, पीछे आने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक option आएगा alter का, alter वाले option पर आपको जाना है, enter press करना है, enter press करने के बाद यहाँ पर आपको select करना होगा ledgers, ledger और इसे enter enter करके यहाँ पर save करा सकते हैं, तो इस तरीके से आप अपने ledger को change कर सकते हैं, और अगर आपको यह ledger delete करना है, तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर enter press करना होगा, enter press करने के बाद आपको अपने keyboard से press करना होगा, alt plus d, alt plus d press करने के बाद यहाँ आप से notification यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने एक profit and loss का एक ledger है यानि यह दो ledgers हमने create नहीं किये थे यह ledger यहाँ पर by default show हो रहे हैं तो basically जब भी आप Tally में नया account create करते हैं तो उस situation में Tally automatically दो ledger create करके आपको दे देती है यानि कभी भी आपको Tally के अंदर cash का या profit and loss का ledger बनाने की जुरत नहीं है यह by default company आपको automatic create करके provide करती है जब भी हम investing की बात करते हैं तब हम company analysis की बात करते हैं किसी भी company में invest करने से पहले बहुत सारी ऐसी बाते होती हैं जो हमें analyze करनी पड़ती है और उसमें एक चीज होती है balance sheet जिससे हमें company के actual financial health का पता लगता है बट balance sheet के analysis से पहले उसके basis के बारे में हमें पता होना चाहिए जो होती है assets and liabilities यह दोनों ही company के actual components होते हैं हम जानेंगे कि यह होते क्या हैं इनकी किसी भी company के अंदर क्या importance होती है और इसके क्या-क्या types होते हैं किसी भी company की profitability depend करती है उसकी assets and liabilities तो चलिए दोस्तों अब हम इसे practical तरीके से समझते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like, subscribe और share जरूर कीजेगा तो जैसे अगर हम बात करें assets की तो assets basically हमारी जितनी भी receivable होती हैं वो सारी के सारी हमारी assets के लाए जाती हैं और अगर हम बात करें payable की तो जितनी भी हमारी liabilities होती हैं वो सारी payables के अंदर आती हैं इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर assets की कि assets होता क्या है तो assets हम उन सभी चीजों को बोलते हैं जिससे future में हम कोई revenue generate कर सकते हैं चाहे वो long term में हो या फिर short term में event assets वो resources होते हैं जिससे हम अपने expenses को कम कर सकते हैं और profitability को enhance कर सकते हैं ताकि हमारा cash flow statement अच्छा बना रहे हैं और balance sheet में भी assets एक important role play करता है assets को basically three broad category में divide किया गया है तो अगर हम बात करें सबसे पहले category की तो वो हमारी है convertibility और अगर हम बात करें second category की तो वो हमारा होता है physical existence के अंदर और तीसरी हमारी category है purpose और अगर हम बात करें convertibility की तो इसके अंदर fixed assets और current assets ये दोनों ही इसके अंदर आते हैं और अगर हम बात करें physical existence की तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके अंदर tangible and intangible assets आते हैं और तीसरे की अगर हम बात करें Purpose की तो Purpose के अंदर आपके Operatings and Non-Operating Assets आते हैं। तो चलिए हम इसको एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहला अगर हम बात करें Current Assets और Short Term Assets की यानि Current Assets को हम Short Term Assets भी कहते हैं। किसी भी Company की Current Assets के Figure को देखने के बाद हमें ये समझ आता है कि उस Company के अंदर Liquidity कितनी है। ये Assets बिसिकली वो Assets होते हैं जिसे हम Easily Convert कर सकते हैं Cash के अंदर यानि एक साल के अंदर अगर हम इसको Convert कर लेते हैं Cash के अंदर तो वह हमारी Current Assets यानि Short Term Assets कहला ही जाती हैं। और अगर हम इनके Examples की बात करें तो आप देखेंगे आपर Cash हो गया, Stock हो गया, Marketable Securities हो गई, and Short Term Deposits हो गएं। इसके बाद अगर हम बात करें Fixed Assets की यानि Long Term Assets की तो ये वो Assets हो जिनको हम तुरंत Cash में Convert नहीं कर सकते हैं। बेसिकली इनके Examples की अगर हम बात करें तो अगर हम बात करें इनके Examples की तो आप देखेंगे आपर Lands हो गया, Machinery हो गई, Equipments हो गई, Buildings हो गई, Patents हो गई, तो इन सभी को हम तुरंत Cash में Convert नहीं कर सकते हैं। ये सारी Assets हमारी Fixed Assets के अंदर आती हैं। Intagible Assets की तो ये वो Assets होते हैं जिने हम देख नहीं सकते हैं, मगर अपने आसपास Feel जरूर कर सकते हैं। और उन्हें Sale करने से Cash Generate भी होता है, जैसे अगर हम बात करें Market Goodwill की, Corporate Properties की, Patents वगरा की, Copyrights की, Permits की, Trademarks की, Brands की, ये सभी हमारे Intagible Assets के अंतरगात आते हैं। अपरेटिंग Assets के लाए जाते हैं। अगर हम बात करें Non Operating Assets की, तो बेसिकली ये वो Assets होती हैं जिनका Daily Revenue Generation के लिए तो Responsible नहीं होते हैं। जैसे अगर हम बात करें FD की, तो माल लीजे कि Company हैं जिसने FD करा रखी है, Company के नाम पर और उसे उसे Revenue Generate हो रहा है। लेकिन Company का Basically जो Work है, वो Manufacturing का है, वो Goods को Sale करके अपना Revenue Generate करती है, तो उसका काम Fixed Deposit का नहीं है, उसका काम है Manufacturing करके अपने Revenue Generate करना। तो यह जितने भी आपके Venues होते हैं, वो सारे के सारे आपके Non Operating Assets के अंतरगत आते हैं। अना की Liabilities भी होती हैं। जिने अगर हम बात करें Current Liabilities की, तो Current Liabilities basically वो Liabilities होती हैं, जिने हमें One Year के अंदर Pay करना पड़ता है। बिसिकली वो सबी की सबी हमारी Current Liabilities होती हैं। Example के तोर पे अगर आप देखेंगे, बिल्स यानि अगर किसी भी तरीकी का कोई भी Electricity Bill है, और वो आपको Pay करना ही पड़ेगा। वरना आपकी बिजली काटी जा सकती है। और अगर हम बात करें Trade Creditors की, तो ये भी हमें One Year के अंदर Pay करना ही पड़ता है। बैंक का Overdraft हो गया, या फिर किसी भी तरीकी का Outstanding Bill हमारे उपर है, तो वो हमें One Year के अंदर उसे Pay करना ही पड़ेगा। ये सारे के सारे हमारे Current Liabilities के अंतरगत आते हैं। और इसके बाद अगर हम बात करें Non Current Liabilities की, तो बैसिकली ये वो Liabilities होती है, जो कि हमारा Long Term चलता रहता है। जिने बैसिकली हमें एक साल के बाद भी Pay करना है। और Generally Long Term Liabilities Company तब लेती है, जब कोई Expansionation होना होता है, या कोई Fixed Assets को Purchase करना होता है, जिसमें काफी सारा Use Capital लगने वाला होता है। तो ये सबी हमारी Non Current Liabilities के अंतरगत आती है, और इसके बाद अगर हम बात करें आपर Contagent Liabilities की, तो बैसिकली ये वो Liabilities होती है, जो फ्यूचर में हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। तो इसके लिए हमें पहले से ही एक Proposal बना कर रखना होता है, जैसे अगर हम बात करें कमपनी के ओपर अगर मान लीजे कोई Legal Case चल रहा है, जिसे हार जाने के बाद कमपनी को बहुत सारी Use Penalty पे करनी पड़ सकती है, तो वो पहले से ही Penalty के पैसे को जमा करने में लग जा कि कमपनी की Total Assets या Total Labelties कितनी है, जिससे कमपनी की Most of the Financial Health का पता लगता है, और अगर आम बात करें यहाँ पर Assets और Labelties की, तो मैंने आपको बताया कि हमारी जो Assets होती है, और जो हमारी Labelties होती है, वो 3-3 Categories के अंदर Divide है, और किस Category के अंदर कौन सी चीज आती है, वो म हमारा ये वीडियो पसंद आ है, तो चैनल को लाइक कीजेगा, सब्स्राइब कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर कीजेगा, धन्यमाशकार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Golden Rule के बारे में, Golden Rule वो रूल होता है जिसके according हम debit और credit की entry पास करते हैं, अगर आप tally सीखना चाते हैं, तो tally सीखने के लिए आपको debit और credit के बारे में जानकारी होनी चाहिए, और debit और credit के बारे में अगर आप जाना चाहते हैं, तो आपको Golden Rule समझना चाहिए, बिना Golden Rule के आप debit और credit की entry पास नहीं कर सकते है तो चलिए आज हम इस topic को clear करते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा golden rule के सभी concepts के बारे में और साथी साथ मैं इसको example के through आपको explain भी करने वाला हूँ तो बने रही है हमारे साथ, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो channel को like कीजेगा, subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share कीजेगा तो चलिए वीडियो को start करते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे हमारे पास जो type of golden rules है, वो तीन तरह के rules होते हैं हमारे यानि सबसे पहला जो rule होता है, वो हमारा personal account होता है, और दूसरा जो rule होता है, वो हमारा real account होता है और तीसरा जो हमारा rule होता है, वो हमारा nominal account होता है अगर हम बात करें personal account की, तो personal account वो account होता है, जिसका use किया जाता है किसी firm के लिए, किसी company के लिए, किसी person के लिए, किसी organization के लिए यानि अगर हम किसी organization से related या किसी company, firm, person से related कोई भी transactions करते हैं तो उसके अंदर हमारा personal account यूज किया जाता है और अगर हम बात करें real account की तो real account जो हमारा होता है वो basically assets से related account होता है जिसके अंदर हमारी सभी तरह की assets आती हैं चाहे वो fixed हो चाहे वो current हो और ये basically हमारा वस्तू संपत्या अधिकार से संबंदित होता है और इसके बाद अगर हम बात करें nominal account की तो nominal account हमारा वो account होता है जो income और expense से related होता है यानि इसके अंदर या तो आपके पास income आ रही होती है या तो आपके पास से income जा रही होती है उनों ही situation में आपका nominal account यूज किया जाता है चलिए इसको और थोड़ा से describe करके हम समझते हैं इसके नीचे आजाएए नीचे आने के बाद आप आप देखेंगे हमने या पर classification कर रखा है accounts का जिसके अंदर सबसे पहले आप देखेंगे personal account तो personal account के अंदर हमने या पर classify किया हुआ है कुछ example के truth जिसके अंदर आप देखेंगे सबसे पहला है अधित्या Corporation तो यहाँ मैंने आपको बताया था कि जो personal account हमारा use किया जाता है किसी person के लिए, किसी company के लिए या फिर किसी organization के लिए तो यहाँ पर जो अधित्या Corporation है यह एक company है ABC Private Limited आप देखेंगे यह भी एक तरह की company है Mohan & Sons की अगर हम बात करें तो यह भी हमारी एक company है bank account हमारी एक organization है और इसके बाद अगर हम LIC की बात करें तो यह भी हमारा personal account के अंदर ही आता यह भी हमारा personal account के अंतरगत आता है यह जितनी भी चीज़े हैं आपकी person से related, company से related, organization से related वो सभी entries आपकी personal account के अंदर की जाती है अब बात करते हम लोग यहाँ पर real account की तो real account वो account कहलाया जाता है जो basically assets के लिए use किया जाने वाला account है जिसके अंदर आपके cash आता है, goods आता है, furniture आता है, copyright आता है, trademark आता है और buildings आती है तो यह जितनी भी assets हमारी नजर आती है वो सारी के सारी हमारी real account के अंदर आती है यानि simple सा concept है किसी वस्तु, संपत्ति, अधिकार से संबंदित जितनी भी assets हमारी होती है, वो सभी हमारी real accounts के अंदर आती है और इसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पर nominal account की तो nominal account हमारा वो account होता है, जिसका use किया जाता है income और expenses के लिए यहाँ पर अगर हम बात करें salary की, तो salary आपकी indirect income है अगर आपको receive हो रही है और अगर आपको pay कर रहे हैं, तो इस सिच्चिएशन में आपका क्या होगा यह एक तरीके से expense कहला जाएगा, इसी तरीके से अगर हम बात करें wages की, वेजिस अगर आपको receive हो रहे है तो यह आपकी direct income है और अगर आप इसे किसी को pay कर रहे हैं तो यह आपकी direct expense कहलाई जाएगी इसी तरीके से rent account भी है आपका कि अगर आप किसी को rent दे रहे हैं तो आपका indirect expense है और अगर आप receive कर रहे हैं तो वो आपका indirect income कहलाई जाती है इसी तरीके से अगर हम बात करें commission की तो commission भी हमारा same है एक तरीके से अगर आप receive कर रहे हैं तो income है और pay कर रहे हैं तो expense है तो यह जितनी भी चीज़े हमारे सामने नजर आ रही हैं तो यह जितने भी examples मैंने आपको बताए हैं यह तीनों के तीनों आपके golden rules कहलाए जाते हैं और इसके बाद हम बात करते हैं golden rule के बारे में तो यहाँ पर आप देखेंगे rules of debit and credit under double entry system of account यानि account के अंदर entry करने से पहले हमारे double entry system समझना चाहिए यानि यह जो हमारी entry pass होती है वो double entry mode के अंदर entry pass होती है rule of debit and credit यह हमारा golden rule ही कहला जाता है बात करते हैं यहाँ पर personal account की तो personal account का जो हमारा पहला rule है वो यह कहता है कि debit the receiver and credit the giver इसका मतलब यह हुआ कि जो receiver होता है उसे हम हमेशा debit करेंगे और जो giver होता है उसे हम हमेशा credit करेंगे किसी भी person को अगर कोई person हमसे goods purchase कर रहा है तो वो basically हमारा debit होगा क्योंकि वो receive कर रहा है और अगर हम किसी party को goods को sale करेंगे तो वो basically हमारा क्या हो जाएगा एक तरीके से creditor हो जाएगा यानि कि giver हो जाएगा तो इसे हम credit करेंगे इसी तरह से अगर हम बात करें real account की तो real account कहता है debit what comes in and credit what goes out यानि इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपके पास कोई भी assets कम हो रही है यानि आ रही है आपके पास तो आप उसे debit करेंगे और अगर आपके पास से कोई वस्तू cash अगर जा रहा है तो आप उसे credit करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे हमने examples यहाँ पर लिखे हुए है तो यानि कि assets से related अगर कोई भी transaction आपकी होती है और उसके अंदर अगर कोई assets आपके पास आ रही है तो आप उसे debit करेंगे और अगर कोई assets आपके पास से जा रही है तो आप उसे credit करेंगे इसके बाद जो हमारा तीसरा रूल है nominal account वो क्या कहता है वो कहता है कि debit all expenses and losses यानि आपकी company के अंदर किसी तरीके का कोई भी अगर expense होता है या किसी तरीके का कोई भी loss होता है तो उसकी entry हम लोग pass करेंगे debit side में और अगर आपकी company के अंदर किसी तरह की कोई income होती है कोई gain होता है या किसी तरीके का कोई profit होता है तो उसकी entry आप pass करेंगे credit side में यहाँ पर आप देखेंगे हमने examples यहाँ पर लिखे हुए है salary wages rent commission अगर यह आपको receive हो रहा है तो आपकी income है और अगर आपको pay करना पड़ रहा है तो यह आपका expense है इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमने कुछ questions लिखे हुए है एक company का पूरा database लिया हुआ है जिसकी मदद से मैं आपको golden rule को practical example के through समझाने वाला हूँ तो इसमें आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहला question है Mr. Ashok started a business on 1st April 2021 regarding which we have the following data इसका मतलब यह है कि Ashok ने business start किया है एक capital 2021 को और इसी के regarding हमारा जो भी data है वो यहाँ पर हमारा represent हो रहा है तो एक के करके हम सभी questions को यहाँ पर solve करने वाले हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला हमारा question है introduce capital in cash rupees 1 lakh rupees यानि कि 1 lakh रुपे से अशोक ने business को start किया है तो अशोक आखिर है कौन अशोक हमारा capital account है और capital account आता है हमारा personal account के अंदर personal account के अंदर इस वज़े से आएगा क्योंकि यह हमारा एक person है और person से related जितने भी accounts होते हैं पर्सनल account के अंदर आते हैं और इसके बाद अगर हम बात करें cash की तो cash हमारी एक तरीके से assets है जो आती हमारी real account के अंदर और अगर हम बात करें यहां पर personal account के rule की तो personal account का जो rule है वो क्या कहता है वो कहता है debit the receiver and credit the giver यानि यहां पर आप देखेंगे हमारा जो अशोक है उसके पास से cash जा रहा है तो इस वज़े से हम यहां पर इसे क्या करेंगे credit करेंगे और यहां पर अगर हम cash की बात करें तो cash हमारे पास यहां पर receive हो रहा है यहां पर आप बात करेंगे real account की तो real account का rule जो कहता है वो कहता है debit what's come in and credit what's goes out यहां पर क्या हो रहा है हमारे पास जो cash है वो in हो रहा है यानि की आ रहा है तो इस वज़े से हम इसको क्या करेंगे यहां पर debit कर देंगे तो हमारी जो entry pass होगी वो cash account debit to Mr. Ashok Kumar Capital account यहां पर हमने कुछ important points लिखे हुए हैं जिसकी मदद से आप entries को बहुत ही easy तरीके से pass कर पाएंगे जिसमें हमने बताया है कि purchase account जो होता है वो हमेशा debit होता है गोल्डर रूल के regarding और अगर sale account जो भी होता है वो हमेशा हमारा credit होता है क्योंकि जब भी हम sale करेंगे तो cash हमारे पास increase होगा यानि कि increment होगा तो इस वज़े से cash sale account जो होता है वो हमेशा हमारा credit कर ला जाता है और यहां पर आप देखेंगे यहां sendi creator जो होता है वो हमेशा हमारा देंदार होता है तो ये भी आप समझ गए होंगे अब इसके बाद की के question है उनको हम solve कर लेते हैं इन सभी question को solve करने के बाद आप सब कुछ समझ जाएंगे कि आखिर golden rules होता क्या है यहाँ नीचे आने के बाद जो हमारा next question है वो कहता है purchase cash rupees 30,500 यानि हमने purchase किया है cash के माध्यम से 30,500 रुपे का तो आप देखेंगे जो भी हमारा purchase होता है यानि जो भी हम goods को purchase करते है वो हमारा real account के अंदर आता है क्योंकि एक तरीके से हमारी ये current assets होती है और अगर हम बात करें cash की तो cash भी हमारा एक तरीके से real account होता है और real account का rule है वो क्या कहता है real account का rule कहता है कि debit what's coming and credit what's goes out तो यहा हमारे पास आ रहा है तो हम इसको क्या करेंगे debit करेंगे और cash account हमारी जेट से जा रहा है तो हम इसको क्या करेंगे credit करेंगे यहां पर तो यानि कि हमारी जो entry pass होगी वो होगी goods purchase account debit to cash account credit यह हमारी entry यहां पर pass हो जाएगी इसी तरीके से नीचे आ जाते है यहां पर आप तो हमेशा क्या होगा हमारा debit होगा तो जैसा कि मैंने आप बता है जो और इसके बाद करें तो अधित्या है कि ये परसनल अकाउंट कि ये परसन है और अगर हम बात करें real account के rule की, तो real account का rule कहता है debit words coming and credit words goes out, यानि यहाँ पर हम goods को purchase कर रहे हैं, goods हमारे पास आ रहा है, तो इस situation में हम क्या हो जाएंगे, यहाँ पर debit हो जाएंगे, और अधित्या corporation के पास से यह goods जा रहा है, तो अधित्या corporation क्या हो यहाँ पर credit हो जाएगा, तो इसकी जो entry पास करेंगे, हम लोग वो पास करेंगे goods purchase account to अधित्या account, यहाँ पर जो हमारा next question हो कहता है, यानि की भाड़ा charges paid in cash rupees 2000, यानि 2000 रुपे का हमने convince पे किया है, किसी भी goods को लाने के लिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे, जो हमारा fridge है, वो basically एक nominal account है क्योंकि एक तरीके से हमारा expense हो रहा है और यहाँ पर अगर हम बात करें cash account की, cash account हमारा real account के अंतरगत आता है, और अगर हम बात करें यहाँ पर nominal account की, तो nominal account कहता है all losses are expenses debit and all income gain profit are credit तो यहाँ पर आप देखेंगे, हमारा जो यह fridge है, वो basically यह जो हमारी convince है, वो हमारे पास से जा रहा है तो इस वज़े से हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर debit कर देंगे, और अगर हम बात करें real account की, तो real account कहता है debit the receiver and credit the giver, और real account हमारा कहता है debit worth coming and credit worth goes out यानि कि cash हमारी जेब से जा रहा है तो इस वज़े से हम इसको यहाँ पर कर देंगे credit, तो इसकी जो entry pass होगी, वो pass होगी fridge account to debit and cash account to credit, इसके बाद नीचे आजाए नीचे आने के बाद एक question और आपका यहाँ पर represent हो रहा है, जिसके अब इसकी entry हम कैसे pass करेंगे, तो सबसे पहले हम ledgers को समझ लेते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे अमन क्या है, अमन इक हमारा personal account है क्योंकि वो एक person है, goods यानि कि जो भी हम वस्तू को sale कर रहे है, वो हमारा real account है, यानि कि हमारी assets है तो personal account का rule जो कहता है वो यह कहता है कि debit the receiver and credit the giver, यानि अमन क्या कर रहे है अमन receive कर रहे है, तो अमन जब receive करेगा, तो वो basically क्या हो जाएगा, हमारा debit हो जाएगा, और अगर हम real account की बात करें, तो real account के अंदर हमारे पास से क्या जा रहा है, goods जा रहा है, तो यहाँ पर real account का जो rule है, वो क्या कहता है, वो कहता है कि debit what's coming and credit what's goes out, यानि कि हमारे पास से goods जा रहा है तो हम हो गए यहाँ से credit, तो इसकी जो entry pass होगी, Mr. Amar account to sale account होगी, यह entry भी आपके समझ में आ गई होगी, इसके बाद हम नीचे आ जाते हैं next entry की तरफ, यहाँ पर आप देखेंगे हमारा next question है, cash sale rupees 20,000, यानि sale की है हमने 20,000 रुपे की, किसके माद्यम से, cash के माद्यम से, तो cash account basically हमारा real account है और sale account भी हमारा real account है और इनका rule कहता है कि debit what's coming and credit what's goes out, तो यहाँ पर आप देखेंगे cash क्या हो रहा है, cash हमारे पास आ रहा है या जा रहा है, तो यहाँ पर आप देखेंगे cash हमारे पास आ रहा है, तो इस वज़े से क्या होगा, debit what's coming and credit what's goes out, तो हमने क्या किया cash को यहाँ पर कर दिया, debit और इसके बाद, credit यानि कि यहाँ पर आप देखेंगे sale account हमारा यहाँ पर क्या हो रहा है goods हमारे पास से जा रहा है तो हमने इसको क्या कर दिया यहाँ पर credit कर दिया तो इसकी जो entry pass होगी वो cash account to sale account होगी इसके बाद next question और देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर आप देखेंगे purchase furniture rupees 10,000 यानि 10,000 रुपे का furniture purchase किया गया है तो यानि कि हमने जो भी purchasing की है वो या तो cash के माध्यम से purchase किया होगा या तो फिर हमने bank के माध्यम से उसको पैसा दिया होगा तो यानि कि जो हमारा cash और bank है यह basically क्या है यह हमारा एक real account है और real account के बाद हमारा जो furniture है वो basically क्या है assets है तो assets हमारा होता है यह भी एक तरीके से हमारी real account के अंतरगत ही आता है तो अगर हम real account की बात करें तो real account क्या कहता है real account कहता है कि debit what's coming and credit what goes out यानि जो वस्तु हमारे पास आ रही है उसे हम debit करेंगे और जो वस्तू हमारे पास से जा रही है हम उसे credit करेंगे तो यहाँ पर furniture अगर हम बात करें furniture की तो furniture यहाँ पर हमारे पास आ रहा है तो इस वज़े से हमने इसको किया यहाँ पर debit और अगर हम बात करें यहाँ पर cash की तो cash हमारे पास से जा रह होगा दोनों में से कुछ भी यहां पर हो सकता है तो इसके बाद नेक्स कोईशन और देख लेते हैं हम लोग इसके बाद का जो नेक्स कोईशन है हमारा वह इंट्रस्ट इंकम रूपीस 12,000 यानि हमें इंट्रस्ट रिसीव हुआ है इंकम के तौर पर 12,000 रुपे का तो अगर हम बात करें यहां पर सबसे पहले जो हमारा इंट्रस्ट रिसीव हुआ है यह या तो कैश के थुरू आता है या तो फिर हमारे बैंक के थुरू आता है तो यहाँ पर अगर हम बात करें अपने real accounts की तो real account कहता है कि debit what's coming and credit what goes out यानि जो वस्तु आपके पास आ रही है आप उससे debit करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे cash हमारे पास क्या हो रहा है हमारे पास cash आ रहा है तो इसलिए हमने इसको क्या कर दिया यहाँ पर debit कर दिया और अगर हम बात करें यहाँ पर nominal account की interest की तो interest हमें यहाँ पर receive हो रहा है तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने interest को यहाँ पर credit कर दिया तो उससे साब से इसकी जो entry pass की जाएगी cash account to interest account या तो bank account to interest account इसमें से कोई भी entry आप पास कर सकते हैं अगर आपको cash के थ्रू income receive हो रही है तो आप उसे cash रखेंगे अगर आप bank के थ्रू आपको income receive हो रही है और interest receive हो रहा है तो आप यहाँ पर bank रखेंगे तो यही थे हमारे golden rules इन rules की मदद से आप अपने account के debit and credit को manage कर सकते हैं debit and credit को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं mostly लोग debit and credit के अंदर confused रहते हैं तो वो confusion इस वीडियो को देखने के बाद आपके यहाँ पर clear हो जाएगी अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को like कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share कीजेगा धन्यवा आज से हम Tally Prime की एक नई series start कर रहे हैं जिसमें हम आपको zero से लेकर advanced level तक Tally का पूरा course cover कराएंगे तो बने रही हमारे साथ मैं हूँ विनोद और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने सिस्टम में Tally Prime का software download कर सकते हैं और इसे install कर सकते हैं और इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि आप एक नई company किस है एक तरह से create कर सकते हैं तो आपको करा है सीधे Google पर जाना है Google पर जाने की बाद आपको टाइप करना यहां पर Tally Prime जैसे आप ट्राइब क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपके सानी सामने आप के अप का ऑफिशल website शो अप होगा आप इस पर क्लिक करेए इस लिंक आपको download पे जाकरके setup पर right click करना है और यहाँ पर option आएगा आपका run as administrator आप इस पर click करिए आपको simple install पर click करना है यानि कि आपके system में कोई tally का application install नहीं है आप सीधे एक नया software install करना चाहते हैं तो आप इस पर click करिए जैसी आप इस पर click करेंगे आपका tally का application install होना start हो जाएगा तो चलिए इसे पूरा होने देते हैं इसके पूरा होने के बाद आपके सामने एक message आएगा जिसमें आपको start tally prime के option पर click करना है जैसी आप इस पर click करेंगे आपके सामने tally start होनी start हो जाएगी अब आपके सामने दो option शो कर रहा है configure और accept तो हम इसे accept करेंगे और यहाँ पर accept करने के बाद आपके सामने चार option आ रहा है जिसमें से हमें इसे educationally use करना है क्योंकि हमने इसको purchase नहीं किया हुआ है तो हम इसे पहले वाले option पर click करेंगे first option पर click करने के बाद आपके सामने option आएगा create company का आप इस पर click करेंगे इस पर click करने के बाद आपके सामने एक form open होगा इस form के अंदर सबसे पहले option आप देखेंगे company data path यानि कि आपका जो software है वो आपके इस path के अंदर यानि कि इस file के अंदर जाकरके data आपका save होगा जैसे आप देखेंगे याँ पर लिखा है c drive यानि c drive के अंदर users नाम का एक folder होगा जिसमें public नाम का folder बनेगा जिसमें tally prime नाम का folder बना हुआ है और उसमें data नाम का folder है यानि जो भी आप company में recording करेंगे यानि जो भी आप company में data record करेंगे तो पूरा का पूरा data आपका इस वाले data folder के अंदर जाकरके save होगा आप चाहें तो यहाँ से टैली का बात भी change कर सकते हैं हमें अभी कुछ नहीं करना हम सीधे एक नई company create करेंगे यहाँ पर option आ रहा है आपका company name तो आप किस नाम से company create करना चाहते है तो मैं दे देता हूँ यहाँ यहाँ पर excel info check के नाम से मैं company create करना चाहता हूँ इसके बाद मैं enterprise करूँगा enterprise करने के बाद यहाँ पर दूसरी जगा पर mailing name में भी आपका same भी नाम आएगा इसके बाद address यानि आपका address यहाँ जो company है वो किस address पर है वो फिल कर दीजिए तो मैं यहाँ पर address फिल कर देता हूँ इसके बाद enterprise करें enterprise करने के बाद आपका यहाँ state show हो रहा है तो state हम ले लेते हैं यहाँ से Delhi Delhi state लेने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे pin code आपका मांग रहा है तो pin code दे देते हैं हम लोग इसके बाद telephone number मांग रहा है तो आप telephone number जो भी फिल करना चाहें यहाँ पर फिल कर सकते हैं इसके बाद यहां पर mobile number माँग रहा है, तो mobile number आप जो भी fill करना चाहें, वो fill कर सकते हैं, fax number जो भी है, आपके पास company का, वो fax number आप कर सकते हैं, आप fill कर सकते हैं, इसके बाद email ID अगर आपकी कोई है, तो email ID डाल दीजे, जैसे मैं आपर email ID डाल देता हूं, इसके बाद website अगर आपकी कोई है, तो आप website डाल सकते हैं, और यह, एंटर करने के बाद यहां पर आप देखेंगे financial year bring form, यानि यहां पर जो आपका date आएगी वो आपकी 1 April 2021 आएगी और नीचे भी आपकी वही same date होगी, क्योंकि financial year 1 April से start होता है, 31 March को close कर दिया जाता है, तो हम इसे यही रहने देंगे, एंटर करके आप इसे Indian rupees के अंदर रखेंगे, इसे save कर देंगे, जैसी आप इसे save करेंगे, तो आपके सामने एक नया dialogue box open होगा इस तरीके से, आपको इसमें अभी कुछ भी छेडखानी नहीं करनी, आपको सिर्फ यहाँ पर no करना है, और enter कर देना है, इसे भी आपको no कर देना है, यहाँ पर भी आपको, skip करके no कर दीजे, और enter करके इसको save कर दीजे, आपकी company यहाँ देखेंगे, create हो चुकी है, आप जानेंगे टैली के अंदर किस तरह से आप एक new laser create कर सकते हैं, आप उसके अंदर changes कर सकते हैं, और आप उसे delete किस तरह से कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको जाना है, create आप ला इसके अंदर सबसे पहले जो name है, उस option पे आप laser का नाम type करेंगे, जो भी आपका laser है वो आप type कर सकते हैं, जैसे मालीजे मैं एक laser create करता हूँ, Mohan Industries का, तो मैंने लिखा Mohan Industries, यानि Mohan Industries है कौन, इसे enter करके नीचे आजाए, under of यानि ये आपके जो show up हो रहे हैं, ये इसके groups ह यानि आपको बताना होगा कि ये Mohan Industries कौन है, तो Mohan Industries हमारा sendi creditor है, तो मैं यहाँ पर लिखा हूँ sendi creditor, sendi creditor लेने के बाद मैं इसको enter press करूँगा, जैसे मैं enter press करूँगा, तो यहाँ पर आप देखिए mailing name address में के अंदर भी Mohan Industries आ गया, इसको आप enter enter करके fill कर सकते हैं, अ इसके अंदर fill up कर सकते हैं, यहाँ पर आप उसका pen number fill कर सकते हैं, यहाँ पर आपको उसके बताना होगा कि वो customer आपका है कौन, यानि कोई unknown person है या आपका regular customer है, आपको select कर सकते हैं, इसके बाद आप चाहें तो यहाँ पर उसका GST number fill कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो यहाँ पर जिस से टर्टर जिस्टी डिटेल के अंदर यस कराने के बाद भी आप इसके अंदर उसकी जिस्टी डिटेल फिल कर सकते हैं. तो अभी हम लोग simple एक laser create कर रहे हैं, इसलिए हम इसमें कुछ भी fill up नहीं कर रहे हैं, इसको आप enter करके save कर दीजे, जैसे आप इसे enter करके आप save करेंगे आपका laser create हो गया, इसी तरह से आप अगर कोई और laser create करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं, जैसे मैं एक laser create करता हूँ purchase का, purchase account का, तो यह purchase हमारा जाएगा under of purchase account के, तो हम यहाँ पर purchase को purchase account में डालेंगे, इसको enter प्रेस करने के बाद आप नीचे आएगे, यहाँ पर आप देखें, जैस्टी डिटेल आप से बोड़ रहा है, कि आप इसे applicable करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, अगर आप purchasing कर रहे हैं, वो आप goods बेचते हैं या service बेचते हैं, तो आप इसमें से जो भी select करना चाहें, वो select कर सकते हैं, हमने goods ले लिया, हम enter करके नीचे आजाते हैं, सेम इसी तरह से यहाँ पर भी आप back detail टाइप कर सकते हैं, और enter करके आप नीचे आ सकते हैं, आपके दो laser create हो आप laser के option पर click करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे आपके laser show हो गए, हमने यहाँ पर दो laser बनाए थे, जिसमें आपको दिखाई देगा यहाँ पर एक cash का laser और एक profit and loss का, जो हमने नहीं बनाया और यह यहाँ पर पहले से ही बना हुआ है, जब भी आप एक नई company create करते हैं तो उसके अंदर एक cash का laser और एक profit and loss का laser, यह दोनों by default अपने आप automatically create हो जाते हैं, तो इन दोनों को आपको बनाने की जुरत नहीं है, हमने बनाया था purchase account और हमने बनाया था एक Mohan Industries, अगर आप Mohan Industries को सेंड़ी क्रेटर की जगा सेंड़ी डेबिटर में रखना चाहते हैं, तो आप इस पर double click करिए, double click करने के बाद enter करके, आप यहाँ पर चाहें तो उसको change कर सकते हैं, यहाँ से हमने ले लिया SIMD debitter, और enter करके आप इसको save करतीजे, यहाँ से आप चाहें तो laser को change कर सकते हैं, अगर आप किसी laser को delete करना चाहते हैं, तो आपको जाना होगा उस laser के उपर उसको enter करना होगा, और उसके बाद आपको press करना होगा, alt plus d, alt plus d करते ही आपके सामने delete का option आजाएगा, आप इसे yes कर दीजे, yes करने के बाद आप देखेंगे, आपका laser delete हो गया, इस cap करके आप पीछे आ सकते हैं, इस तरीके से, gateway of tally के उपर, तो यह topic था हमारा laser creation का अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, तो चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और अपने सभी दोस्तों में share कीजिए, इसके लिए जाना होगा आपको create option पे, create पे जाने के बाद यहाँ पर आपको select करना होगा, group select करने के बाद आप जिस भी नाम से primary group create करना चाहते हैं, वो नाम हमारा यह primary group है, यहाँ पर आपको select करना होगा कि आप जो अधित्या corporation का primary group तयार कर रहे हैं, वो है क्या चीज़, तो इसके लिए आपको बताना होगा, वो कोई assets है, expense है, income या लाबिल्टी है, तो हम इसे ले लेते हैं, under of assets, और इसके बाद आपको enter, enter करके इसको save कर देना hack on, तो हम इसे under of डाल देंगे, जो हमने अभी primary group तयार किया था, यानि जितने भी यह primary group आपके सामने नजर आ रहे हैं, by default tally के अंदर 28 primary group होते हैं, इसके अलावा आप जितने भी create करना चाहो, वो create कर सकते हो, तो इसे हम under of दे देते हैं, आदित्या corporation के, और इसके बाद य यहाँ पर option आता, आपका chart of account का, यहाँ पर आपको click करना होगा, यहाँ पर click करने के बाद, आपको जाना होगा group वाले option पे, और यहाँ पर जाने के बाद, आपके सामने जितने भी groups बने हुए हैं, वो सारे के सारे आपके सामने show हो जाएंगे, जिसमें कि हमने आदित्या corporation के नाम से primary group तियार किया था, और सब primary group जो था, वो हमारा कमल industry था, जो उसके just नीचे show up हो रहा है, इसके बाद अगर आप इसके अंदर कुछ changes करना चाहते हैं, या आप इसे delete करना चाहते हैं, तो इसके लिए जाना होगा, आपको ultra वाले option पे, ultra पे जाने के बाद, यहाँ गुरूप के अंदर आप changes करना चाहते हैं, उसको slack करना होगा, और यहाँ पर आप जो भी change करना चाहते हैं, वो change करके save कर सकते हैं, तो यह था हमारा tally prime के अंदर, आप किस तरह से group create कर सकते हैं, subgroup create कर सकते हैं, और इसके अंदर changes कर सकते हैं, अगर वीडियो आपको questions लिखे हुएं, जिसके अंदर सबसे पहला question है, आपका goods purchase from Aditya Corporation, Rs. 10,000 by cash, यानि यहाँ पर हमने goods purchase किया है, Aditya Corporation से 10,000 का, यह हमारा simple questions है, यानि कि यहाँ पर जो goods है, इसके अंदर हमारे पास कोई quantity नहीं है, ना ही goods का नाम है, हमारे पास तरिफ goods है, और हमने 10,000 का माल ख standards दिये हुए है, अगर आपको laser बनाना नहीं आता, तो आप हमारी पिछली वीडियो देख लीजे, जिसके अंदर हमने lasers को बहुत अच्छी तरीके से define किया हुआ है, इसके बाद आपको जाना होगा अपनी tally screen पर, इसके लिए आपको जाना होगा gateway of tally पर, यहाँ पर आप इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने supply invoice, party का नाम और आपके सामने rate, quantity वगेरा भी आपके सामने मांग रहा है, लेकिन हमारा जो questions है, वो question यह है कि goods purchase from Aditya Corporation रुपी 10,000 by cash, यानि कि हमने goods खरीदा है, Aditya Corporation से 10,000 रुपे का, यहाँ पर हमारे सामने ना तो goods उसका नाम है, ना ही उसकी quantity है, ना ही उसका price है, तो इसके लिए हमें यहाँ पर entry pass करनी होगी simple purchase की, तो simple purchase के लिए आपको क्या करना है, आपको press करना है control के साथ H, जैसी आप control के साथ H press करेंगे, आपके सामने दो option show होगे, जिसमें पहला option आपका accounting invoice का होगा, और दूसरा जो option होगा, वो आपका होगा as voucher का, तो यहाँ पर हम as voucher को select करेंगे, और enter pass करेंगे, enter pass करने के बाद आपके सामने as voucher show हो जाएगा, जिसके अंदर आपके सामने debit and credit का option show होगा, और यहाँ पर to or buy का option show होगा, अगर आप चाते हैं, यहाँ पर to or buy की जगा, यहाँ पर भी yes कर देंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर credit and debit का option show up हो जाएगा, तो चलिए entry pass करके देखते हैं, हमने ledgers पहले से ही बना रखे हैं, तो इसके लिए हमको enter pass करना है, यहाँ पर सबसे पहले आप select करेंगे, अधित्या corporation को, अधित्या corporation select करने के बाद आपको यहाँ पर enter pass करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर purchase account अपने आप show हो गया, क्योंकि हमने इसका ledger पहले ही बना रखा है, इसको भी आप enter करके save कर दीजे, जैसे आप enter करके save करेंगे, यहाँ नीचे आपके सामने narration option आ रहा है, तो इस narration में आप fill कर सकते हैं, जैसे मैं fill कर देता being goods purchase by cash, क्योंकि हमने goods को cash ली बाहल खरीदा है, तो हम यहाँ पर cash लिखेंगे, enter करके आप इसको save कर दीजे, हमारा पहला question जो था, वो solve हो चुका है, इसको देखने के लिए आप एक बार skip करके पीछे जा सकते हैं, जाने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने debug का एक option आएगा, यहाँ पर click करके आप अपनी entries देख सकते हैं, जो भी entry आपने पास की है, इसके बाद back जा करके आप चाहें, तो balance sheet चेक कर सकते हैं, balance sheet के अंदर अगर आप देखेंगे, तो आपकी current liability 10,000 शो हो रही है, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, तो आपका profit and loss भी 10,000 शो हो रहा है, यहाँ पर current liability 10,000 शो हो रही है, क्योंकि liabilities का मतलब होता है उधार, यानि 10,000 रुपे का माल आपने जो भी खरीदा है, वो अभी उधार खरीदा है, अभी आपने उस party को payment नहीं की है, इसलिए यहाँ पर 10,000 का आपके सामने amount शो हो रहा है, profit and loss की ब करता है, भी हमने सिर्फ purchase कर रहा है, तो यहाँ पर सिर्फ purchase का option आ रहा है, कि आपने 10,000 रुपे का माल खरीदा हुआ है, और यहाँ पर net loss आपको 10,000 शो हो रहा है, तो चलिए एक बार दूसरी entry पास करके देखते हैं, यहाँ पर हम जाते हैं वापस अपने vouchers के अंदर, औ यहाँ पर enterprise करने के बाद, एक बार question को देख लेते हैं, second question हमारा है, goods purchase from Kamal Industries, rupees 9,500 by HDFC bank, यानि HDFC bank के थ्रू हमने 9,500 का माल खरीदा है, इसके लिए आपको जाना होगा vouchers के अंदर, vouchers के अंदर जाने के बाद, आपको enterprise करना है, enterprise करने के बाद, आपको यहाँ पर लेना है, Kam इसको लेने के बाद, यहाँ पर enter, enter करके इसको भी save कर दीजिए, जैसे हमने पिछली बार किया था, और यहाँ पर भी आप इस enter, enter करके save करती थे, यहाँ पर amount डाल दीजिए, 9,500, इसके बाद, enterprise करने के बाद, आप देखेंगे, यहाँ पर purchase account वाप, वापस शो हो रहा है, तो इसके बाद, हम इसको enter करके save कर देते हैं, और यहाँ पर भी हम सेम उसी तरीके सा narration type कर देते हैं, enter करके आप इसके entry को भी save कर दीजिए, save करने के बाद, हम देखते हैं, तीसरा question हमारा कौन सा है, तीसरा question है, goods purchase from Pankajs Private Limited, रुपीस 3,500, buy check, यानि, यह question भी बिल्कुल as it इस उसी तरीके से है, हमें, जैसे हमने buy cash रखाता है, यहाँ पर buy HDFC bank रखाता है, वैसे हम लोग buy check रखेंगे, तो इसके entry pass रखेंगे देख लेते हैं, यहाँ से आप ले लिजे Pankajs Private Limited, इसके बाद, यहाँ पर अगर आप चाहें, तो enter करके save कर सकते हैं, या फिर आप चा और यहाँ पर आप narration से as it is, उसी तरीके से लिख सकते हैं, enter करके आप इसको भी save कर दीजे, save करने के बाद हम next question देखते हैं, next question है हमारा goods purchase by cash Rs.4500, या यहाँ पर आप देखेंगे किसी भी party का नाम शो नहीं हो रहा, यहाँ पर हमने directly cash के थुरू, जो भी goods है वो purchase किया इसके लिए आपको simple करना क्या, यहाँ पर जाना है, अगर हमारे पास किसी party का नाम नहीं होता तो हम उसकी जगा रखते हैं cash, तो cash ले लिजे, cash लेने के बाद यहाँ पर control दबा दीजे quick creation के लिए, और यहाँ पर आपका जो भी amount था, तो amount था हमारा 4500 का, तो 4500 यहाँ पर से अपने cash के अंदर amount डाल सकते हैं, इसके लिए आप enterprise करिए, enterprise करने के बाद यहाँ पर purchase account दे लिजे, और यहाँ पर आप इसे save कर दीजे, इसी तरीके से, और यहाँ पर अगर आप narration लिखना चाहें, तो लिख सकते हैं, उसी तरीके से, बाकी है, मैं इसको अभी blank छोड़ credit का मतलब होता है, उधार यानि, हम अभी फिलाल जितना भी goods purchase कर रहे हैं, वह सब उधार ही purchase करें, जब तक कि हम इसको payment नहीं कर देते हैं, तो हमें करना क्या है, simple उसी तरीके से entry pass करनी है, यहाँ पर हम रखेंगे cash, क्योंकि अब अगर हमारे पास कोई party name ना हो, नहीं समांट था 2500 का, तो 2500 यहाँ पर type करके, हम यहाँ पर भी इसको negative cash में दे करके, enter करके, save कर देते हैं, save करने के बाद मैं आपको एक बार balance sheet दुबारा दिखा देता हूँ, जैसे हम back जाते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने balance sheet आ गई, balance sheet में जाने के बाद आ देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने सबसे पहला option है, same current liabilities का, यहाँ पर आपको जो पैसा देना है, वो देना है 30,000 रुपे, जिसमें की current assets 7,000 रुपे आपकी खुद की खर्च हुई है, अगर हम total include करें, तो 30,000 का हमने total goods purchase किया हुआ है, यहाँ पर आप देखेंगे, profit and loss इसके ओपर enter press करेंगे, तो यहाँ पर purchase show होगा, इसके बाद enter press करेंगे, तो आपका यहाँ, जिस मन्त में आपने purchase किया होगा, वो ratio show होगा, इसके बाद enter press करेंगे, तो यहाँ पर जितनी भी entry आपकी show, यानि जितनी भी आपने purchase के entry pass कर रखी है, वो सारी entries आपके सामने show up हो जाएंगी इसके बाद आप स्कैप करके पीछे चले जाएए आप देखेंगे balance sheet के अंदर हमने कुछ entry पहले से ही pass की हुई है जिसमें हमने 30,000 रुपे का goods purchase किया हुआ है अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो मैं link को description में डाल दूँगा अब वहाँ से वीडियो देख सकते हैं आप देखेंगे हमने 30,000 रुपे का goods यहाँ पहले से ही purchase किया हुआ है हम इसी goods को sale करेंगे इसके लिए आपको जाना होगा scap करके पीछे यहाँ से आपको जाना होगा transactions के अंदर यहाँ से आपको जाना होगा vouchers के अंदर vouchers के अंदर जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारा purchase voucher open है और हमें करना है sale तो sale के लिए आपको प्रेस करना होगा अपने keyboard से F8 आप देखेंगे यहाँ पर party name वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर buy or two की जगा अगर आपको credit और debit चाहिए तो इसके लिए आपको प्रेस करना होगा अपने keyboard से F12 जब आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे use credit and debit का option आपका अपने इस option को yes कराना है yes कराने के बाद जैसे आप इसे एंटर करके save कर देंगे तो save करने के बाद आप देखेंगे आपट debit or credit option आपका show हो गया इसके बाद हम देखते हैं अपने question की तरफ तो यहाँ question आपका है कि goods sale to Mohan Corporation रुपीज 12,000 buy check यानि check के through Mohan Corporation को हमने goods को sale किया कितना amount है 12,000 है तो इसकी entry pass करने के लिए हम लोग वापस चले जाते हैं अपने tally के अंदर और यहाँ पर आपको सबसे पहले Mohan Corporation का laser बनाना होगा तो laser बनाने के लिए आप यहाँ पर press कर सकते हैं alt c जैसे आप alt c press करेंगे alt c laser creation की shortcut की होती है यहाँ पर आप बना लेजे Mohan Corporation का laser और यह हमारा under जाएगा syndry debitor क्योंकि यह हमारा customer है तो यह हमारा syndry debitor के अंदर जाएगा इसको enter enter करके आप save कर सकते हैं या फिर control a दबा सकते हैं quick creation के लिए इसके बाद यहाँ पर जितना भी amount है यानि जितने का आप sale कर रहे हैं वो amount आपको डालना होगा जैसे मैं डाल देता हूँ 12,000 12,000 का मैं sale कर रहा हूँ और यहाँ पर आपको laser create करना है एक और अगर आप laser create करना चाहते हैं तो सीधे alt c दबा सकते हैं या फिर यहाँ पर आप देखेंगे create का option आएगा आप इस पर के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं तो यहाँ पर हम laser बना लेते हैं sales account का sales account का laser बनाने के बाद इसको हम अंडर अफ डाल देंगे sales account के और इसके बाद इसको भी हम control एक करके save कर देंगे आप देखेंगे हमारा Mohan Corporation को हमने 12,000 रुपए का good sale कर दिया इसके बाद हम enter case को save करेंगे save करने के बाद यहाँ पर भी आप जिस तरह से मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि आप यहाँ पर narration लिख सकते हैं तो यहाँ पर मैं narration लिख देता हूँ good sale to Mohan Corporation by check और इसके बाद आप enter करके इसको save कर सकते हैं तो हमारी पहली entry pass हो चुकी है तो इसके लिए एक बार हम पीछे चले जाते हैं bits cap से और यहाँ से हम balance sheet में जाके देखते हैं कि क्या changes आई है balance sheet में जैसे हम गए तो आप देखेंगे हमने 12,000 रुपे का good sale कर दिया यानि जैसे हमने 12,000 का good sale किया यहाँ पर जो हमारा 7,000 current liability show कर रहा था हमारा वो हमारा हट गया और यहाँ पर 5,000 हमारे पास assets आ गया यानि कि 7,000 वो और 5,000 वो total हमारा 12,000 हो गया यानि current assets अगर हम बात करें तो sundry debitter के पास अभी हमें 12,000 रुपे का हमने माल बेचा है जो हमें अभी receive करना है उससे और 7,000 हमारा जो cash in hand था वो यहाँ पर coverage हो गया और अभी हमारे पास जो goods total बचा हुआ है वो 18,000 का goods total बचा हुआ है और दूसरा जो हमारा question है वो है good sale to Deepak Industries रुपीज 10,000 by HDFC bank तो इसके लिए आपको यहाँ पर alt c करना है alt c करने के बाद यहाँ पर आपको laser बनाना है Deepak Industries का और इसको डाल दीजे अंडरोफ संडरी टाबिटर control A कर दीजे quick creation के लिए इसके बाद आपको यहाँ पर भी control A कर देना है quick creation के लिए और यहाँ पर आप amount डाल दीजे जितमा भी amount था आपका तो amount था 10,500 यहाँ पर डाल दीजे 10,500 एंटरपेस करिए एंटरपेस करने के बाद यहाँ पर sale ले लिजे sale लेने के बाद यहाँ पर भी आप narration लिख सकते है जैसे मैंने आपको पिछला narration बताया था उसी तरीके से विंग गुड्स सेल टू देपक इंडर्स्टीज बाई एच्डिएफसी बैंक एंटर करके आप इसे सेव कर दीजे तो यह होगी हमारी दूसरी एंटरी पास इसके बाद हम नेक्स कुश्चन देखते हैं नेक्स कुश्चन में हमारा लिका हुआ है गुड्स सेल टू पवन ट्राइबेट लेमिटेड रुपीज 4,500 बाई कैश यानि कि हमने पवन ट्राइबेट लेमिटेड को 4500 रुपे का जो भी गुड्स है वो सेल किया है यहाँ पर चले जाएए यहाँ पर अब हम लेजर बनाएंगे वापस अल्ट सी करके पवन प्राइबेट लेमिटेड का और इसको अंडरव डाल देते हैं हम लोग सेंटरी डाबिटर सेंटरी डाबिटर डालने के बाद इसको भी आप कंट्रोली करके सेफ कर दीजिये और यहाँ पर जो भी अमाउंट वो अमाउंट डाल दीजिये लाइक 4500 रुपे था तो हम लोग 4500 रुपे डाल देते हैं और अंटर करके इसको भी हम सेल कर देते हैं यहाँ पर आपको narration लिख लेनी है और 1 यानि XYZ party का name हो गया और हमने 1 यानि पहला order उसका receive किया है इसके बाद यहाँ पर हमें एक sale का laser create करना होगा तो यहाँ पर हम sale का laser create कर लेते हैं इसको under of sales account के अंदर डाल देंगे और यहाँ पर आप जो हमारा gesty applicable है इसको हम yes रखेंगे और यहाँ पर हम रखेंगे goods को क्योंकि हमारा जो goods है वो sale हो रहा है और इसके बाद यहाँ पर हम अपने items को ले लेंगे तो हमारे पास जो item है हम space दबाएंगे हमारे सामने जो item है वो J7 का item है तो J7 का item आ गया और उसकी description आ गई अब आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि हमारा जो J7 item है उसके अंदर GST detail हमारी applicable होनी चाहिए क्योंकि हम जब goods को sale करेंगे तो GST के साथ उसको total amount दिखाएंगे कि हम कितने amount का sale कर रहे हैं उसको with GST तो हम यहाँ पर control enter press करेंगे अल्टर के लिए और यहाँ पर आपको करना क्या है आपको जाना है under of Samsung के अंदर यानि जो भी आपका group होगा आप group के अंदर जाएंगे यानि इस under के अंदर जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर भी आपको एक बार control enter दोबारा से press करना होगा और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने GST detail का एक option show होगा आपको इसको yes कराना होगा इसको yes कराने के बाद यहाँ पर अगर आपके सामने details fill नहीं है तो आपको यहाँ पर detail fill करने लिए है जैसे मैंने fill कर दिया mobile यहाँ पर HSN code जो भी है उसका वो आप fill कर सकते है और यहाँ से आप इसको taxable रखेंगे taxable रखने के बाद आपका जितना भी GST rate है वो यहाँ पर आप अपना fill कर देंगे fill करने के बाद आप इसको save कर देंगे और यहाँ पर आपको GST detail बिल्कुल भी नहीं छेड़नी आपको सिर्फ enter करके यहाँ पर save करते है save करने के बाद अब आपस quantity पूछ रहा है यानि कितने piece का आपके पास order आया है तो हम दे देते हैं यहाँ पर 50 piece का हमारे पास जो order है वो 50 piece का order आया हुआ है rate कितना है तो rate है हमारा 15,000 का rate है पर piece का तो हम यहाँ पर 15,000 दे देते हैं तो यहाँ पर जो हमारा total amount हो गया वो 7,50,000 रुपे हो गया हम इसको enter pass करेंगे यहाँ पर आप चाहें तो अपनी due date दे सकते हैं हम इसको enter करके save कर रहे हैं save करने के बाद आप नीचे आ जाएए नीचे आने के बाद यहाँ पर आप अपने tax sessions को लगा लीजे तो यहाँ पर हमें tax के laser चाहिए होंगे यहाँ पर आप alt c करिए alt c करने के बाद यहाँ पर laser बना लिए cgst का क्योंकि हमारा यह जो goods है वो simple same state में ही sale हो रहा है तो हम यहाँ पर cgst का laser बनाएंगे यहाँ पर ले लेंगे इसको duties and taxes क्योंकि हमारा यह local sale है यहाँ पर gst को लेंगे और cgst हमारा central tax के अंदर आता है तो यहाँ पर हम central tax select करेंगे और इसके बाद इसको enter करके सेफ कर देंगे तो आप देखेंगे आपका cgst लग गया इसके बाद यहाँ पर फिर से आप all c करेंगे और यहाँ पर laser बनाएंगे sgst का और इसको भी आप duties and taxes के अंदर देंगे यहाँ से जस्टी ले लेंगे और यहाँ से ले लेंगे state tax और इसको भी आप enter प्रेस करके save करा देंगे save करने के बाद आप देखेंगे आपका जो total amount था वो यहाँ पर आपके सामने represent हो गया अब इसके बाद आप इसे enter करके save कर देंगे यानि हमने sale order का पहला step complete कर लिया sale order का पहला step complete करने के बाद मैं आपको एक बार balance sheet दिखा देता हूँ आप चाहिए अपने balance sheet के अंदर यहाँ से आप चले जाएए current assets के अंदर और यहाँ से closing stock दिखा देता हूँ मैं आपको samsung का item है हमारे पास जो total quantity है वो 90 pieces की quantity है यहाँ से आप देखेंगे आपका कोई भी quantity आपकी minus नहीं हुई है तो इस gap करके एक बार पीछे आजाएए पीछे आने के बाद मैं आपको एक जगा से और दिखा देता हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे आपके 50 piece का जो order था वो out a standing आ रहा है अभी यानि अभी तक हमने इसकी sale नहीं की है तो अभी हमारा जो 50 pieces था वो out a standing शो कर रहा है तो यहाँ से हम gap करेके पीछे चले जाते हैं यहाँ पर हम आपको एक बार sale bill pending भी दिखा देता हूँ बिल pending अभी हमारे सामने नहीं आ रहा है क्योंकि अभी तक हमने deliver किया ही नहीं है goods को जब हम goods को deliver कर देंगे तो यहाँ पर आपका जो bill था वो pending में आ जाएगा अभी सिर्फ और सिर्फ हमें order मिला है तो इसमझे से यहाँ पर हमारा ना तो goods minus हुआ है और नहीं यहाँ पर हमारा data show हो रहा है तो इसके लिए आप skip करके एक बार पीछे चले जाते हैं watchers में वापस चले जाते हैं और अब हमें यहाँ पर entry pass करनी है delivery note की तो delivery note की जो shortcut की है वो है alt plus f8 आप अपने keyboard से alt plus f8 प्रेस करिए इसके बाद यहाँ से आप party का नाम ले लीजिए जो भी आपने यहाँ पर अपना order number बनाया था आपने उस order number को select कर लीजिए select करने के बाद आप यहाँ पर चाहें तो अपने dispatch document number दे सकते हैं हम इसको simple enter करके save कर रहे हैं save करने के बाद इसको भी आप enter करके save कर दीजिए save करने के बाद आप देखेंगे आपकी जो sale थी यहाँ पर delivery note हो गई यानि हमारा जो goods था वो party के पास deliver हो रहा है आप देखेंगे यहाँ पर जो हमारा total order था वो 50 pieces का था लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ 40 piece को deliver कर रहे हैं तो हम यहाँ पर 40 piece ले लेंगे 40 piece deliver करने के बाद क्योंकि हमारे पास 10 piece का माल लिजे stock है ही नहीं हम 40 piece उसको sale कर रहे हैं तो 40 piece हम उसके पास customer के पास अपने base दे रहे हैं यहाँ पर हम इसे enter करके save करा देंगे save करने के बाद आप नीचे आजाएए यहाँ पर आपको जो provide gst e-way bill है इसको आप नो ही रखिए और इसको enter करके save कर दीजिए save करने के बाद हमारी delivery पहुँच चुकी है तो अब एक बार हम फिर से check कर लेते हैं स्काप करके आप एक बार पीछे आईए और एक बार चले जाएए balance sheet के अंदर यहाँ से चले जाएए अपने current assets के अंदर यहाँ से आप चले जाएए stock के अंदर stock देखेंगे अगर आप तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका samsung का जो stock था वो बचा है आपका 50 piece यानि आपके पास अभी 90 piece था और अब हमारे पास 50 piece बचा है यानि 40 piece हमने sale कर दिया आप इसी चीज को अगर चाहें तो यहाँ से directly stock summary में भी जा करके direct देख सकते हैं अब मैं आपको एक बार फिर से display more reports में ले जाता हूं यहाँ से आपको ले जाता हूं statement of inventory के अंदर और यहाँ से आप चले जाएए sale bill pending के अंदर और यहाँ पर all orders पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपके जो 10 piece था यानि हमें जो order मिला था वो 50 piece का था जिसमें से 10 piece हमने अभी उसको deliver नहीं किया तो यहाँ पर जो हमारा 10 piece था वो balance शो कर रहा है अब इस 10 piece को हम क्या करेंगे pre-close करेंगे माल लीजी हमारा customer हमसे यह कहता है कि मेरी जो requirement है वो 40 pieces में पूरी हो चुकी है मुझे अब आपके 10 piece नहीं चाहिए अब इस order को हम क्या करेंगे यहाँ से pre-close कर देंगे तो यहाँ से आपके सामने option नजर आएगा pre-close order का यहाँ से आप चाहिए तो अपने keyboard से alt plus wp प्रेस कर सकते हैं यहाँ पर pre-close करेंगे इसको pre-close करने के बाद यहाँ पर जितनी भी quantity आपको pre-close करनी है वो यहाँ पर डाल देंगे अब तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पर 10 piece अब यहाँ पर आप अपना reason लिख सकते हैं कि customer ने इसको pre-close क्यों किया तो यहाँ पर माल लीजे हमने दे दिया time issue हमने उसे माल time पे deliver नहीं किया था इस वज़े से उसने माल लीजे किसी और party से माल को खरीद लिया और हमें बना कर दिया तो हम इसको save कर देते हैं अब आप देखेंगा हमारी जो entry थी वो यहाँ से गायब हो गई हमारे पास कोई भी balance quantity नहीं show हो रही है तो हम इस cap करके एक बार पीछे चले जाते हैं अब यहाँ पर हम लोग जाएंगे वापस अपने vouchers के अंदर और अब हम अपना bill generate करेंगे तो bill generate करने के लिए यानि कि हम अपनी sale करेंगे तो sale करने के लिए हम F8 प्रेस करेंगे अब यहाँ पर अपने party का name लेंगे तो हमारी जो party थी वो X,Y,Z थी तो हम यहाँ पर X,Y,Z को ले लेंगे यहाँ पर जो हमारा tracking number था वो 1 था तो हम यहाँ पर 1 को slack करेंगे 1 को slack करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर पूरी detail automatic fulfill हो गई है तो हम इसको enterprise करेंगे, enterprise करने के बाद अब हम नीचे आ जाते हैं यहाँ पर भी में हम इसे enterprise करके नीचे आ जाते हैं यहां पर अब आप देखेंगे जो हम sale करेंगे 30 pieces की यानि जो हमें जो payment मिली है यानि जो उसने हमें bills बना कर दिया है वो सिर्फ 30 piece का दिया है तो हम यहां पर 30 piece का ही बिल जनरेट करेंगे तो यहां पर जो हमारी quantity थी वहां पर हम less कर देंगे इसको 30 piece का हमें amount को दे रहा है तो हम यहां पर 30 piece को select करेंगे 30 piece को slack करने के बाद हम इस entry को यहाँ पर पास कर देंगे, entry को पास करने के बाद आप नीचे आजाएए, यहाँ पर आप e-way bill को no कर दीज़े भी फिलाल के लिए, और यहाँ पर new reference के अंदर, आप यहाँ दे सकते हैं कि हमने जो deliver किया था, वो कितने दिनों में deliver किया था, किस date पर हमारा जो sale हुआ है, वो sale हुई है, तो हम यहाँ देते हैं, एक महीने बाद हमने इसको sale किया है, हमने जो order मिला था, वो ही capital को मिला था, हम इसको deliver कर रहे हैं, वो हम कर रहे हैं, एक 5 को कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर इसे enter press कर देंगे, या 30 days आपका लिखा हुआ आगया अब हम इस entry को pass करा के save कर देते हैं, save करने के बाद अब हमारा deliver हो चुका है सामान, अब फिर से मैं आपको एक बार scap करके, display more reports में ले चलता हूँ, यहाँ से आप चले जाएए statement of inventory के अंदर, यहाँ से चले जाएए आप sale order outstanding के अंदर, अगर आप चेक करेंगे तो आपका क 40 piece का sale किया था, 30 piece का उसने bill generate करवाया है और 10 piece का हमारा अभी तक bill pending show कर ला है, अब इस 10 piece के साथ हुआ क्या, आप माल लीजे, customer यह कहता है कि यह 10 piece, reject कर दिया customer ने, वो कहता है कि मुझे 10 piece अब आपके नहीं चाहिए, माल लीजे इसमें कोई quality issue है, या quantity issue है, या कुछ भी को इसको भी reject करूँगा, अब इस 10 piece को आप किस तरीके इस reject करेंगे, और वो हमारे bill में से किस तरह से minus होगा, मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ, इसके आप करके एक बार पीछे आ जाए, और यहां से पहले हम एक बार stock summary चेक कर लेते हैं, stock summary में अगर हम गए, तो यहां पर आप देखेंगे, आपके 50 piece हैं, 45 piece अभी आपके customers के पास हैं, और 10 piece अब वो हमें return कर रहा है, तो उसके साथ हम क्या करेंगे, यहां से चले जाएए वापस vouchers के अंदर, vouchers में जाने के बात, अब आपको rejection का एक process यूज़ करना होगा, तो rejection in हमें यूज़ करना पड़े यहां से control F6 यूज़ करने के बाद, आप यहां पर space दबाईए, space दबाने के बाद जो party आपको return कर रही है, माल, उसका नाम select कर लिए, तो XYZ party है हमारी, और उसके बाद हम इसे enter press करेंगे, यहां पर कौन सा item है हमारा, तो J7 का item है, कितने pieces हमें return कर रही है, तो order number of tracking number 1 ले ल display, more reports के अंदर ले चलता हूँ, और यहां से आप चले जाएए, अपने statement of inventory के अंदर, और यहां से चले जाएए, आप अपने sale order, outer standing के अंदर, अब यहां पर अगर आप देखेंगे, तो आपका sale order, outer standing में 10 piece आपका यहां पर show हो गया, क्योंकि वो pieces थे, वो हमारे reject हो चुके और यहां पर जो 10 piece था, वो हमारे outer standing में show हो गया है, अब मालीजे, customer आपसे यह कहता है, कि यह जो 10 piece थे, मुझे वापस चाहिए, आप इसे exchange करके मुझे दूसरे piece दीजिए, तो अब हम इस 10 piece को वापस sale कर देते हैं, यानि मालीजे, हम उसको exchange कर देते हैं, एक्चेंज करन करने के बाद हम दुबारा से एक delivery note फिर से तयार करेंगे, तो यहां पर अपने keyboard से press कर लिजे, alt plus f8, alt plus f8 press करने के बाद यहां पर आपको लेना होगा, वापस अपनी party का नाम, party का नाम लेने के बाद जो भी आपका order number था, उस order number को आप वापस फिर से select करेंगे, select करने के तो हम दूसरा tracking प्रेकिंग के लिए, तो हम यहां पर इसो एंटर करके save करने के बाद, यहां पर फिर से आप इसे enter करके save करने के बाद, यहां पर sell को वापस लेक करेंगे, आप देखेंगे 10 piece आपका वापस Deliver हो रहा है, तो यहां पर आपको ध्यान रखना होगा, यहां प एंटर करके save करने के बाद यहां पर यह आपका evable का option आ गया तो evable को आप control करके creation करके save कर सकते हैं save करने के बाद आपको फिर से दिखा दूँ आपकी display more reports में वापस आप चले जाएए यहां से चले जाएए आप वापस statement of inventory के अंदर और यहां से चले जाएए आप अपने sale order outstanding तो आप देखेंगे आपर आपका जो sale order outstanding था वो यहां से हट चुका होगा तो आप देखेंगे यहां पर जो हमारे 10 piece balance show कर रहा था वो यहां से remove हो गया है अब यह जो 10 piece है वो कहां show होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ यह आपका चला गया sale bill pending के अंदर क्योंकि अभी तक इसका bill generate नहीं हुआ है तो आप देखेंगे यहां पर 10 piece का bill pending वापस show कर गया अब इस 10 piece का हम फिर से bill generate करेंगे यानि इसकी फिर से sale करेंगे तो हम वापस चले जाते हैं sales के अंदर और sales के लिए प्रेस करेंगे F8 F8 प्रेस करने के बाद यहां से आप party को वापस select कर लीजिए यहां से आपने tracking number 2 को select कर लीजिए और सिर्फ आपको enter press करना है enter press करने के बाद जितनी भी detail आपने fill की है वो वापस recover हो जाएंगी वापस fulfill हो जाएंगी और आपको सिर्फ और सिर्फ एंटर प्रेस करके entry को save करा देना है अब यहां पर अपना due date दे सकते हैं तो माल लीजे मैंने यहां पर due date जो थी वो दे दिया 2, 5, 21 को यानि एक दिन बाद मैंने deliver किया है और यहां पर मैं इसको save कर देता हूँ सेल करने के बाद मैं आपको last time फिर से दिखा देता हूँ आपकी balance sheet और आपका पूरा stock आप चले जाते हैं हम लोग stock summary के अंदर यहां पर आप जाए यहां से आपके सामने बहुत सारे options हैं आप इन में से किसी भी option का use करके अपने उस entry को check कर सकते हैं तो मैं यहां पर directly all press करूँगा all press करने के बाद आप देखेंगे यहां पर आपके सामने कोई भी order due नहीं है अब इस gap करके पीछे आ जाईए अगर हम sale bill pending देखते हैं तो यहां पर भी आपका कोई भी bill pending नहीं है क्योंकि हमारी sale हो चुकी है अब हमें करना क्या है अब हमें अपनी party से पैसा को receive करना है जो हमने sale की है यानि हमने जो sale किया था total 40 piece का sale किया था हमें 40 की 40 piece का जो पैसा है वो party से receive करना है तो इसके लिए हम अपने voucher में वापस चले जाते हैं यहां पर जाने के बाद आपको अपने keyboard से प्रेस करना है F6 F6 पैस करने के बाद यहां से आपके सामने दो options हैं आप यहां तो cash के तुरू ले रहे हैं या bank के तुरू ले रहे हैं तो सबसे पहले party माल लीज़े हमें bank के तुरू पैसा दे रही है तो यहां पर हम bank का laser ले लेंगे अब यहां पर देखेंगे bank के अंदर 20,000 रुपे हमा सात लाग रुपे बैंक में दे रही हैं तो यहां पर हम सात लाग रुपे टाइब कर लेते हैं जो हमारा पहला वाला tracking number था हम उसके against ले रहे हैं तो हम इसको enter प्रेस करेंगे इसके बाद यहाँ पर फिर से emerges करेंगे जो दूसरा bill pending था हमारा उसके against भी हम इस पैसे को receive कर रहे हैं तो हम दोनों को जो सेल थी वो 2 मई को थी, तो total amount हमारा include हो करके यहाँ पर show हो गया और उसमें से उसने हमें 7 लाख रुपे payment कर दिया है, इसके बाद हम इसको enter करके save कर देंगे, यहाँ पर आप उस check की detail पूरी fill कर दीजे, जो check आपको receive हुआ है, यहाँ पर अपना number fill कर दीजे, यहाँ पर date fill कर दीजे, जिस date को आपको यह पैसा मिल रहा है, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं, मा लिजे, 1, 6, 21 को हमें यह पैसा receive हो रहा है, और इसके बाद यहाँ पर bank name ले लिजे, कि किस bank के थूँ आपको यह पैसा receive हो रहा है, तो यहाँ पर आप space दबाएए, यहाँ से ले लिजे specified bank name, और यहाँ पर आपने bank का नाम दे दीजे, जैसे मैं दे देता हूँ, SPI bank, और इसके बाद इसको enter करके, save कर दूँगा, narration लिखना चाहिए, आप narration लिख सकते हैं, तो यहाँ पर आपके सामने पैसा receive हो चुका है, अब यहाँ पर हम फिर से क्या करेंगे, cash के थूँ बा cash हमारे पास पहले से ही एक लाग रुपे है, तो आठ जार रुपे हम यहाँ पर डाल लेते हैं, आठ जार रुपे डालने के बाद enter प्रेस करेंगे, अब यहाँ पर आप आप से पूछ रहे हो, यानि किसके अगेंट समय यह पैसा receive हो रहा है, तो यहाँ आपर enter प्रेस करे अब हमें इससे कोई भी पैसा receive नहीं करना, आप इसे enter करके save कर दीजिए, इसके बाद मैं last time आपको profit and loss और दिखा देता हूँ, स्कैप करके आप पिछे आजाए, पिछे आने के बाद आप जैसी अपने balance sheet में जाएंगे, balance sheet में जाने के बाद अपने keyboard से आप प्रेस करिए Alt plus F1, Alt plus F1 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे, आपका जो total closing stock है, वो 6 lakh रुपे का बचा है, यान इतने इतने का goods आपके पास अभी बचा हुआ है, यहाँ पर आप देखेंगे, cash in hand आपके पास 1,08,000 रुपे हैं, क्योंकि cash in hand पहले से ही हमारे पास 1,00,000 रुपे थे, स्कैप करके आप पीछे आजाए, पीछे आने के बाद मैं आपको display more report में बहर और ले चलता हूँ, यहाँ से चले जाएए अपने statement of inventory के अंदर, यहाँ से चले जाएए अप sale order auto standing के अंदर, और यहाँ पर all पे click करके अगर आप देखेंगे तो आपका कोई भी auto standing amount नहीं है, इसके बाद बीछे आजाए, यहाँ से अगर आप bill pending देखते हैं, तो bill pending भी आपका कुछ भी नहीं है, अब अगर आपको bill निकाल करके अपनी party को भेजना है, तो वो आप किस तरह से कर सकते हैं, तो मैं वो भी आपको बता देता हूँ, इसके लिए आप चले जाएए अपन जिए वाला bill open कर लेते हैं, यहाँ पर open करने के बाद आप देखेंगे आपकी entry यहाँ आप शो हो जाएगी, इसके बाद आप प्रेस करिए अपने keyboard से alt-plus-p, alt-p press करने के बाद यहाँ पर current पर click करिये, current पर click करने के बाद यहाँ पर configure करना है, तो configure करिये, हमें सीधे preview आप पर प्रिवीवई पे क्लिक करने के बाद अपनी कीबोर्ट से प्रेस कर्याा अपर आपकी का नाम जाकर करते हैं तो आप चलेए स्काप करके पीछे और यहांपर सेम प्रॉसरें को radio 2 और यहाँ पर सेम प्रोसेस यूज़ करिए, Alt प्लस पी, प्रिंट के लिए और यहाँ पर क्लिक करिए, Current के अंदर और यहाँ पर Preview पर क्लिक करिए, और यहाँ पर आप देखेंगे, आपका दूसरा बिल भी आपके सामने शो हो गया, यह जो बिल था हमारा 10 पीस का था, वो जो बिल था हमारा 30 पीस का था, तो यहाँ पर आप देखेंगे, पार्टी का नाम, उसके डिलिवरी नोट वगरा नंबर, और यहाँ पर आप देखेंगे, उसका HSN कोड और उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर शो हो गई, तो यह था हमारा सेल और अगर आपको वीजियो पसंद आया हो, तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और अपने सभी दोस्तों में शेर कीजिए, धन्यवाद। नमशकार दोस्तों, मैं हूँ विनोट, और आज मैं आपको बताने वाला हूँ पेरोल के बारे में, अगर आप किसी बड़ी कमपनी में जॉब करते हैं, तो आपको सेलरी स्लिप जरूर मिलती होगी, जो कि अगर आप कहीं लोन के लिए अपलाई करते हैं, तो आप से salary slip जरूर मागी जाती है यही salary slip आपकी किस तरह से बनाई जाती है वही payroll कहा जाता है यानि बड़ी company अपने सभी employees की salary जब tally में बनाती हैं तो उसी को payroll कहा जाता है तो चलिए वीडियो को start करते हैं हमें सबसे पहले एक नई company create करेंगे जिसका हम नाम दे देते हैं payroll payroll के नाम से हम एक नई company create कर रहे हैं आपको यहाँ पर state लेना है अपना तो हम दे लेते हैं यहाँ पर dally dally लेने के बाद आप बाकी further details फिल कर सकते हैं हम इसे simple control A करके save कर देंगे save करने के बाद आपके सामने एक dialogue box और open होगा इसको भी आप control A करके save कर देजिए इसके save करने के बाद अब हमें क्या करना है हमें सीधे जाना है अपने vouchers के अंदर और यहाँ पर आने के बाद आपको अपने keyboard से press करना है F10 F10 प्रेस करने के बाद आपको जाना होगा इसको आपको enable करना होगा यहाँ इसके बाद आप देखेंगे payroll voucher आपका active हो गया अब payroll voucher हमारा active हो गया तो अब हम दूसरा काम करते हैं अब हम scap करके एक बार पीछे चले जाते हैं scap करके पीछे जाने के बाद आपको जाना होगा create के अंदर और create में आप देखेंगे यहाँ पर आपका payroll masters आपके सामने open हो जाएगा अब इसमें आप सबसे पहले employee groups तयार करेंगे तो हम चले जाते हैं employee groups के अंदर और employee group मैं आपको बता दूँ क्या होता है जैसे माल लीजिए आप किसी बड़ी company में job करते हैं तो जो बड़े बड़े groups होते हैं जैसे कुछ market departments के कुछ sales departments के और उन market department में माल लीजिए दसबंदे काम करते हैं sales departments के अंदर दसबंदे काम करते हैं तो उसी को group का आ जाता है तो चलिए हम दो group तयार कर लेते हैं सबसे पहले बना लेते हैं sales department department की हमने एक बना लिया और इसके बाद हम इसको save कर देंगे यहाँ पर आपको define salary अभी नो ही रखना है आपको simple enter करके save कर देंगे और एक हम बना देते है market department और इसके बाद हम इसको enterprise करेंगे यहाँ पर इसको फिलाल नो ही रखना है और enter करके इसको हम save कर देंगे save करने के बाद scab करके आप पीछे आजाएए यहाँ पर आपका जो दूसरा काम होगा वो आपका होगा units यानि work तयार करना तो यहाँ पर आप enterprise करिए यहाँ पर आपको जो symbol है यहाँ पर आपको बनाना होगा minutes यानि min symbol देना होगा और यहाँ पर आपको उसकी full form लिख देनी है जैसे मैं लिख देता हूँ और enter pass करने के बाद यहाँ पर आपको not applicable रखना है यहाँ पर आपको कुछ भी fill नहीं करना है और simple enter करके आप इसे save कर देजे इसके बाद जो दूसरा symbol है वो तयार के लिजे hrs यानि hours का यहाँ पर आप उसकी full form लिख दीजे और इसको भी आप not applicable करके enter कराके save कर दीजे यानि दो symbols हमारे तयार हो गए अब आपको जाना है type के उपर और यहाँ पर आपको select करना है compound compound select करने के बाद आप यहाँ पर hours को select करेंगे और यहाँ पर आप डाल देंगे 60 यानि कि एक घंटे में 60 मिनट होते हैं हम इसको define कर देंगे और enter करके इसको हम save कर देंगे अब आजाएए इस cap करके आप पीछे इसके बाद अब आपका जो तीसरा काम है वो है attendance production type का हम अब attendance तयार करेंगे तो इसके उपर आप चले जाएगे और यहाँ पर आप attendance बना लीजे जैसे मैं बना लेता हूँ एक leave और leave को हम primary में डालेंगे और यहाँ पर आपको रखना है leave without pay इसका मतलब यह होगा कि जब भी हम leave को use करेंगे तो leave की जो salary है वो employee को नहीं दी जाएगी तो इसलिए हम यहाँ पर रखेंगे leave without pay और इसको हम days के अंदर रख करके enter करके save कर देंगे जो days होगा वो by default अपने आप ले लेगा आपको सिर्फ enter करके save करना है इसके बाद आप दूसरा बना लेजे overtime को और overtime को भी आप primary में रखी और यहाँ पर आप लेंगे overtime को production के अंदर यानि जब भी overtime लिया जाएगा तो company का production होगा तो इस वज़े से इसका हम production के अंदर रख कर देंगे तो हमारा तीसरा काम भी complete हो चुका है अब हमें जाना है अपने pay heads के अंदर यानि अब हमें अपने pay heads त्यार करने हैं तो चले जाएए pay heads में pay heads में जाने के बाद सबसे पहला जो pay head आपका बनेगा वो बनेगा basic salary का तो यहाँ पर मनाल जिए basic salary और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है यहाँ पर आपको रखना है earning for employee यहाँ पर earning for employee आप क्यों देंगे क्योंकि basic salary जो employee होता है उसकी earning होती है तो यहाँ पर हम इसे earning for employee के अंदर रखेंगे अब आप देखेंगे आपके साने दो options शो हो रहे है एक हो आ रहा है आपका fix और दूसरा आ रहा है variable fix इसका मतलब ये कि आपकी company आपको जो salary देती है वो fix देती है और variable का मतलब होता है ये salary आपकी कम्याज जादा हो सकते है जैसे माल लिजे दियारी मजदूर तो यहाँ पर जो salary हमारी वो fix तो हम यहाँ पर fix रखेंगे अब यहाँ पर आपको देना है कि company का ये क्या है direct expense है या indirect expense है company आपको salary monthly देती है आप per day के हिसाब सी या weekly के इसाब सी देती है तो यह salary माल लीजे हम indirect expense रखेंगे कि जो हमारी basic salary है वो महीने में हमें मिलती है तो हम यहाँ पर इसे indirect expense रखेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ भी छेड़ना नहीं है आपको नीचे आ जाना है सीधे calculation type के अंदर और यहाँ पर आप रखेंगे as user defined value यानि user defined करें कि इसकी salary कितनी है तो यहाँ पर हम इसे simple एंटर करके save कर देंगे यहाँ पर हम बनाएंगे दूसरा पर है DA का DA का मतलब होता है dnance allowance तो यहाँ पर हम इसे भी earning for employee ही रखेंगे क्योंकि यह भी employees की earning ही होती है यहाँ पर आप income type जो भी देना चाहें वो दे सकते है तो हम यहाँ पर फिलाल इसे fix ही रखेंगे और इसके बाद हम इसे लेंगे indirect expense क्योंकि हम यह monthly receive हो रहा है तो हम यहाँ पर हम monthly के लिए indirect expense ही रखेंगे और इसके बाद enterprise करने के बाद यहाँ पर हम लेंगे as computed value जो इसका calculation type होगा वो as computed value होगा अब इसके अंदर आपको लेना है normal rounding और यहाँ पर limit आप कोई भी नहीं देंगे enterprise करके नीचे आजएए और यहाँ पर आपको जो लेना है वो लेना है on specified formula है इसके enterprise करिए और यह जो हमारा DA है वो किसके ओपर depend होना चाहिए तो वो basic salary को पर depend होना चाहिए हम basic salary लेंगे यहाँ पर और यहाँ प्रेस करेंगे end of list और इसके बाद अब आपको करना क्या है यहाँ पर आप देखेंगे amount up to यानि यहाँ पर आप जो भी value देंगे जैसे मैं दे देता हूँ 35,000 यानि 35,000 तक अगर किसी की salary हो तो यहाँ पर आप slap type चो भी रखना चाहिए वो रख सकते हैं मैं फिलाल percentage रख रहा हूँ और यहाँ पर रख लेते हैं मालीजे 8% और यहाँ पर हम ले लेते हैं मालीजे 5% अब इसका मतलब यह हुआ कि अगर किसी की basic salary 35,000 रुपे से उपर होगी तो उसको 5% का DA मिलेगा और अगर basic salary आपकी 35,000 रुपे तक होगी तो उसको 8% का DA मिलेगा तो इसे आप enter press करके save कर दीजे यहाँ पर एक और pay head बना लिजे TA का यानि कि traveling allowance का और enter press करके आप इसे भी earning for employee दे दीजे और यहाँ पर आप fix या variable जो भी रखना चाहें वो रख सकते हैं आप अपने हिसाब से तो हम यहाँ पर fix रखेंगे और यहाँ पर रखेंगे indirect expense और यहाँ पर आप calculation type में वापस as computed value लेंगे यहाँ पर वही same normal rounding लेंगे और यहाँ पर आप unspecified formula लेंगे और यहाँ पर आप लेंगे basic salary ताकि यह भी हमारो जो TA है वो भी basic salary के ऊपर depend होता है enter press करेंगे यहाँ पर इसके बाद आपको क्या करना है same वह value दे देनी है यहाँ पर आप जो भी value दखना चाहें आप अपने हिसाब से रख सकते हैं तो हम वह value देंगे वापस 35,000 और उसके बाद enter press करने के बाद आप मैं आपको value भी समझा देता हूँ कि अगर माल लीजे कि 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 basic salary 35,000 रुपे तक है आप ले लीजे हरे यानि house rent allowance सेम इसी तरीके से आप इसको भी earning for employee fix your variable जो भी रखना चाहें वो रख सकते हैं इंट्रक्ट expense और यहाँ से हम इसे ले लेंगे as competitive value, normal rounding और यहाँ पर आप ले लेंगे unspecified formula, basic salary, end of list यहाँ पर amount दे दीजे आपको जो भी देना है तो 35,000 दे दी हमने, percentage में आप जो भी रखना चाहें वो आप अपने से आप से रख सकते हैं, इसको भी हम बना करके enter करके save कर लेते हैं HRA के बाद हम बनाएंगे PF, तो हम यहाँ पर PF लेते हैं जो PF होता है हमारा वो provident fund होता है और यह basically हमारा deductions होता है यह हमारी salary में से deduct किया जाता है तो इसे हम रखेंगे detection from employees के अंदर और इसके बाद हम इसे दे देंगे current liabilities यह हमारी एक तरीके से liability होगी company के उपर, तो हम इसे current liability में रखेंगे और इसको भी आप enter press करके as competitive value लेंगे, normal rounding लेंगे और वही formula फिट से put करेंगे और specified formula, basic salary यानि यह भी हमारा basic salary के ओपर ही depend होगा तो यहाँ पर आप जो भी value देना चाहें अपने इसाब से दे सकते हैं मैं same वही value दूँगा और यहाँ पर percentage जो भी देना चाहें वो आप अपने इसाब से दे सकते हैं value या percentage और इसके बाद बनाएंगे हम लोग ESI ESI हमारा employee state insurance होता है यह भी एक तरह से detection ही होता है हम यहाँ पर इसे detection from employee ही रखेंगे और यहाँ पर रख लेंगे हम इसे current liabilities और इसके बाद हम इसे enterprise करके यहाँ पर as competitive value, normal rounding और इसके बाद यहाँ पर लेंगे on-specified formula same इसी तरीके से basic salary और यहाँ पर amount डाल दीजे up to और इसके बाद यहाँ percentage या value जो भी आप रखना चाहें वो अपने इसाब से आप रख लीजे और इसके बाद इसे enter करके save कर दीजे यानि ESI भी हमारा तयार हो गया इसके बाद हम बनाएंगे reimbursement तो यहाँ पर हम ले लेते हैं reimbursement तो इसे enter off रखेंगे हैं reimbursement to employee के तो मैं आपको बता दो यह reimbursement होता क्या है reimbursement basically जब भी हम company के लिए पैसा आपनी जेब से लगाते हैं तो उसे reimbursement कहा जाता है और यह पैसा हमें salary देते समय company return कर देती है यानि मान लीजिया आप कहीं जा रहे हैं और वहाँ पर आपके पास payment जो company ने आपको दिया था वो कम पड़ गई और आपने अपनी जेब से कुछ पैसा खर्च किया है तो उसके बारे में आप company को indicate कर देंगे कि इतना पैसा मेरी जेब से लगा है तो वो पैसा जब company आपको salary देती है तो उस समय आपको plus करके return कर देती है तो उसी को reimbursement कहा जाता है तो हम यहाँ पर reimbursement to employee रखेंगे इसको और यहाँ पर हम इसे रखेंगे variable क्योंकि reimbursement fix नहीं होता तो यह variable होगा और यहाँ पर हम इसे रखेंगे direct expense क्योंकि company का यह direct expense होता है इसके बाद हम इसे enterprise करेंगे enterprise करने के बाद आपको यहाँ पर जो इसका calculation type है वो as user defined value ही लेना है तो हम इसे as user defined value लेंगे क्योंकि इस user define करेगा कि कितना reimbursement हुआ था तो इसे enter करके हम simple save रखेंगे reimbursement के बाद आपको बनाना होगा एक bonus bonus को आप जा लेंगे earning for employee यानि bonus भी जो company में मिलता है वो भी earning होती है employees की तो इसे हम earning for employees यह हमारा variable होगा क्योंकि यह हमेशा bonus नहीं मिलता साल में एक बार मिलता है और यह company का direct expense होगा और इसके बाद हम इसे लेंगे इसका जो calculation type होगा वो हम रखेंगे flat rate यहाँ पर जो भी amount का company define करेगी वही amount हम यहाँ पर देंगे तो यहाँ पर हम इसे flat rate रखेंगे और यहाँ से लेंगे अब इसे month क्योंकि यह में मिलता कब है यहाँ पर month लेंगे वैसे तो हम इस साल में एक बार मिलता है तो जिस month में हमें यह receive हो रहा है वहाँ पर वही month रखेंगे और इसके बाद हम इसे not applicable करके इसे enter करके save करतेंगे तो bonus के बाद अब हमारा बचकिया leave तो हम leave बना लेते हैं और leave जो होता है वो भी एक तरह से deduction from employee होता है तो यहाँ पर हम इसे deduction from employee ही रखेंगे और इसके बाद इसको हम लेंगे current liabilities के अंदर और इसके बाद यहाँ से हम इसको enter करके नीचे आ जाएंगे और यहाँ से आप इसे रखेंगे on attendance यानि जो भी leave आपका होगा वो attendance के ऊपर depend करेगा और यहाँ से हम leave जो हमने अभी बनाया था उसे select कर लेंगे और यहाँ से हम ले लेंगे days क्योंकि जो leave होती है वो days के हिसाब से है तो days ले लेंगे अगर बन्दा month के लिए गायब है तो यहाँ पर month आप select कर सकते हैं आप अपने हिसाब से जो भी रखना चाहें वो रख सकते हैं तो हम फिलाल यहाँ पर days लेंगे उसे okay कर देंगे इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे overtime अब overtime हमारा क्या होता है यहाँ जब भी overtime लगाओ गया आप तो इससे company की productions होगी तो यहाँ पर हम इसे production रखेंगे और यहाँ पर overtime रखेंगे और यहाँ पर आप इसे normal rounding या not applicable रखके enter करके save कर सकते हैं तो यह बन गया हमारे pay heads अब एक pay head हमारा last बचा है वो भी हम complete कर लेते हैं तो यहाँ पर जो last pay head हमारा वो बनाएंगे salary payable का salary payable बनाने के बाद इसे आप रखेंगे not applicable यहाँ से आप लेलेंगे current liabilities और इसको कर देंगे enter करके save दो यहाँ पर आप वाचर को जो भी नाम देना चाहें वो दे सकते हैं तो माल लीजे मैं यहाँ पर दे देता हूँ वाचर को salary slip और इसके बाद इसे एंटर प्रेस करेंगे यहाँ से आप ले लेंगे payroll को यह अंडर of payroll के अंदर जाएगा और यहाँ से आप इसे एंटर इंटर करके save कर देंगे यहाँ पर print voucher after saving इसको आप नो ही रहने देंगे यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहें वो लिख सकते हैं तो मैं लिख देता हूँ salary slip और यहाँ पर आपको end of list, end of list ले करके जो salary pay head बनाया था आप इसे यहाँ पर select कर लेंगे और इसे enter करके save कर देंगे तो हमारा यह काम भी complete हो गया, इसके आप करके आप पीछे आजाएए, अब इसके बाद जो हमारा last pay head बचा है वो बचा है हमारा employees का, तो अब हम employees त्यार कर लेते हैं, employees में चले जाते हैं, इसके बाद हम जाएंगे यहाँ पर सबसे पहले आप first employees का नाम लिखेंगे, तो हम लिख देते हैं, जैसे Amand Kumar, यह हमारा employee है, अब यह employee under of किसके जाएगा, तो यहाँ पर आप space दबाईए, और यहाँ से आप दे सकते हैं, आपके पास दो departments है, तो को से department का बंदा है, Amand Kumar, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं, माली जैसे market department, और यहाँ पर आप date of joining, जो भी रखन salary, फिर bonus लेना है, तो bonus आपको बताना है, कि bonus कितना आपका लगेगा, तो यहाँ पर हम bonus देते हैं, like 1000 रुपे, कि 1000 रुपे हमारा bonus लगेगा, उसके बाद DA, ESI, HRA, leave, leave कितना deduct होगा, तो leave दे दिया हमने, माली जैसे 500 per day के साब से deduct होगा, overtime कितना मिलेगा, तो 100 रुपे पर DA, डाल करके, हम इसको enter करके, save कर देंगे, अब आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने पहला option है, employee numbers, तो यहाँ पर आप employee number डाल सकते हैं, माली जैसे, मैं employee number दा देता हूँ, और इसके बाद designation, यानि यह बंदा है को हम देते है, like manager, और इसके बाद यहाँ पर function, वो काम date of birth उसकी जो भी fill करनी चाहिए, वो fill कर सकते हैं आप, और यहाँ से आप इसका blood group select कर लीजे, और इसके बाद यहाँ पर आप इसका mother या father name दे सकते हैं, तो हम यहाँ दे देते हैं, deepak, mark, तो यहाँ पर enter प्रेस करने के बाद आप इसे expose name दे सकते हैं, तो मैं दे देता हू मिनक्षी, और इसके बाद enter प्रेस करने के बाद यहाँ पर मैं दे देता हूँ उसका address, तो यहाँ पर address दे दीज़े, जो भी उसका address है, तो मैंने यहाँ address फिल कर दिया उसका, और इसके बाद enter प्रेस करने के बाद नीचे आजाए, जो भी phone number है, वो phone number, employees का fill कर दीजे, औ इसके बाद email ID अगर कोई है, तो वो email ID आप फिल कर दीजे, मैं यहाँ पर email ID डाल देता हूँ, कुछ भी. और इसके बाद नीचे आप bank name दिखा सकते हैं, bank name दे सकते हैं, तो यहाँ पर आप इसे bank name डाल दीजे, तो मैं दे दीता हूँ, यहाँ पर, SPI, bank, और उसके बाद enterprise करिए, यहाँ पर branch दे सकते हैं, तो branch मैंने दे दिया, like संतनगर, enterprise करिए, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर उसे बताना है कि आपका जो salary है, वो किस तरह से आपको मिलने चाहिए, चेक के थू मिले, if one transfer हो, या other तो हम इसे दे देखते है, if one transfer, और उसके बाद यह पूरी detail को automatic यहाँ पर fulfill कर लेगा, तो यहाँ पर आपको enterprise कर दीजिए, जो कि आपका 12 desert का होता है, तो यह fill कर देता हूँ, मैं, enterprise कर दीजिए, यहाँ पर अपना PF number डाल दीजिए, जो भी आपका PF number आपको company ने दिया हुआ है, और यहाँ पर अपना PR number डाल दीजिए, और PR number मैं आपको बता दू, होता क्या है, तो PR number एक तरीके से आप आपका permanent retirement account number होता है, जो उन व्यक्तियों की पैचान कराता है, जिन्होंने स्वैम को रष्टिये, pension, योजना, यानि कि NPS के अंतरगत register किया होता है, तो यहाँ पर यह भी आपका जो number होता है, वो 12 desert का होता है, तो fill कर दीजिए, और उसके बाद आप इसे enterprise करके save कर तो एक employee और create कर लेते हैं, हम लोग, जैसे तीपक, यादव, और उसको enterprise करिए, enterprise करने के बाद इसको हम डाल देते हैं, sales department के अंदर, यहाँ पर आपको अपनी date जो रखनी है, वो वही same रखनी है, यानि उसकी जो भी joining date है, वो आप यहाँ पर रख सकते हैं, यहाँ पर आप आपको define salary detail, yes कराना होगार, यहाँ पर आपको इसकी भी salary define करनी होगी, तो हम यहाँ पर लेते हैं, basic salary, same उसी तरीके से bonus, जो भी amount आपको देना है, वो आप यहाँ चेंज करना चाहिए, तो चेंज कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से, और यहाँ पर leave का भी हम same, वही रखें उसको फट हफट, इसके बाद हमारे employees complete हो चुके हैं, अब आपको जाना है, scap करके पीछे, employees बनाने के बाद, अब हमें क्या करना है, अपने attendance production types को maintain करना है, तो इसके लिए अब हम चले जाते हैं, scap करके पीछे, यहाँ से जाईए, आप vouchers के अंदर, vouchers में जाने के बाद अब आपको यहाँ पर प्रेस करना है, F10, और यहाँ से आपको लेना है attendance, अब आप देखेंगे यहाँ पर आपका अमन कुमार और आपका दीपक कुमार शो होगे, आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको जो date रखनी है, वो मन्त की last date रखनी है, तो यहाँ पर रख ल तो आप यहां से इसे फिल कर सकते हैं, यह लीव पर रहा है, 5 days, और अमन कुमार ने ओवर टाइम कितना लगाया है, तो ओवर टाइम लगाया है, माल लीजे 45 hours का, तो इसी तरीके से दीपक को ले लीजे, दीपक जो लीव पर रहा है, वो माल लीजे 2 days लीव पर रहा है, और इसने ओवर टाइम लगाया है, माल लीजे 25 hours का, और इसको एंटर करके आप सेव करतीजे, इसके सेव करने के बाद, अब हमें अपनी salary की detail करनी है, तो इसके लिए आपको करना क्या है, अपने keyboard से प्रेस करना है, control plus F4, यहां से आपको लेना है salary slip, salary slip जो की हमने voucher अभी तय प्यार किया था, उसको हम लेंगे, यहां से ले लेंगे salary slip, इसके बाद आपको क्या प्रेस करना है, यहां से आप देखेंगे, एक आपके सामने option आएगा, autofill का, अब यहां पर आपको use करना है autofill, या तो अपने keyboard से control plus F, फिल कर सकते हैं, या तो आप यहां पर type कर सकते ह और यहां पर आप लेंगे payroll autofill, payroll autofill लेने के बाद अब यहां पर सबसे पहले हम users को define करेंगे, जो हमने अभी pay head बनाते समय लिया था, तो user define करेंगे, इस पर enter press करेंगे, जो हमारी salary बन रही है, वो 15-2021 से लेके 35-2021 की salary हमारी बन रही है, हम enter press करके नीचे आ जाएंगे, औ employee number के हिसाब से, तो हम यहां पर employee name ही रखेंगे, अब यहां पर आपको अमन कुमार की salary देनी होगी, कि उसकी salary कितनी है, तो मैं यहां दे देता हूँ like 36,000, उसकी salary है, और उसका reimbursement, यानि उसने अपनी जेब से कितना पैसा खर्च किया था, तो मालिज उसने 500 खर्च किया थ control plus F, control F करने के बाद यहां पर आपको लेना होगा payroll, autofill वापस से, और यहां से अब आपको लेना है salary, यानि अब यह तक तो हमने users define कर दिया, किसकी salary कितनी है, तो और आप हमारी salary बन जानी चाहिए, तो हम salary ले लेंगे, सेम इसी तरीके से हमारी salary बन रही है, वो इस month की ब जाल सकते हैं, तो skip करके आप एक बार पीछे आजाए, यहां से आपको जाना होगा display more reports के अंदर, और यहां से आप देखेंगे, यहां पर एक option आपका payroll report, यहां पर आप जाकर के payslip यूज़ करेंगे, पेसलिप के अंदर जाने के बाद आप किसका payslip निकालना चाहते है, तो मैं आमन कुमार का payslip देखना चाहता हूँ, इस पर आप enterprise करिए, enterprise करने के बाद यह आपका payslip बनके तयार हो गया, आप देखेंगे जो हमने employees की detail फिल की थी, वो आपके सामने यहां नजर आ रही है, जिसमें उसका employee number, उसका function, उसका designation, location, bank details वगरा सब कुछ आपके सा salary हमने बताई थी, वो 36,000 बताई थी, और इसके हिसाब से जो उसका bonus calculate हुआ है, यानि हमने bonus 1000 रुपे दिया था, तो देखें, आप 1000 रुपे शो कर रहा है, बिए जो था, वो इस मंतली salary के हिसाब से, यानि basic salary के हिसाब से calculate हो कर के percentage जो हमने दी थी, उसके हिसाब से यहां प से खर्च किया था, वो भी यहां पर देखे, add हो गया, इसके बाद TA की अगर हम बात करें तो traveling allowance 2000 रुपे इसका show हो गया, जो कि हमने वहां पर salary define करते समय बताया था आपको, इसके बाद यहां पर इसकी जो gross salary है, वो इन सब का total यहां पर आपके सामने show up हो गया, अब यहां 47,960 रुपीज, अब उसके अंदर से ESI आपका 720 रुपे लेस हो गया, यहां से आप देखेंगे leave, तो leave आपका जो amount था, वो 25 रुपे यहां पर आपका detect हो गया, और उसके बाद अगर आप PF देखेंगे, तो PF आपका यहां से detect हो गया, तो उस हिसाब से detection काटने के बाद ज जो salary बची है, वो बची है, 46,160 रुपीज, और अब आप देखेंगे यहां पर जो PF था, वो 18 रुपे यहां पर इसका plus B हो करके show हो रहा है, और PF अगर less कर देखेंगे, तो amount यहां पर देखें, minus हो गया, तो इसके लिए अब हम इसकी slip किस तरीके से निकाल सकते हैं, तो इ प्रिव्यू देखेंगे, प्रिव्यू देखने के बाद आप देखेंगे, यह है इसकी salary slip, alt-z करिए, अपने keyboard से zoom करने के लिए, तो यहां पर आप देखेंगे, इसकी salary slip द्यार हो गई है, आप यहां पर authorized signature हो जाएगा, और बाकी total amount यहां पर देखें, words के अंदर लिखा ह आ गया, और आपकी हर एक point की detail, यानि हर एक चीज़ की detail, one by one यहां पर mention, जैसा की payroll में मैंने आपको दिखाया, और यही चीज़, यही हमारी payslip होती है, यह था हमारा payroll, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, तो हमारे channel को like कीजिए, subscribe कीजिए, और अपने सभी दोस्तों म जरूर देखी होंगी, जिसमें आपने देखा होगा कि उपर company का नाम machine से print होता है, उसका amount भी machine से print होता है, तो यह चीज़ आप किस तरह से teleprime के अंदर कर सकते हैं, इस configuration को, यह मैं आज आपको बताने वाला हूँ, आपको इसके अंदर सिर्फ sign करने होते हैं, और आपका यह पूरा का पूरा check complete हो जाता है, तो सबसे पहला जो topic होगा हमारा वो यही होगा कि आपको मैं बताऊंगा कि किस तरह से आप इस तरह की configuration कर सकते हैं, अपनी teleprime के अंदर, अगर आप से check खराब हो जाए, तो उस check को आप अपनी checkbook से किस तरह से cancel कर सकते हैं, तो वो topic भी मैं आपको यहाँ पर clear करने वाला हूँ, मान लिजे कि किसी party को आपको amount pay करना है, और अभी amount आपका clear नहीं है, और आप कहीं बाहर जाने वाले हैं, तो आप अपने assistant को एक blank check issue करके दे सकते हैं, जिसमें वो amount fill करके check को clear कर सके, तो यह तीनों की तीनों topics में आपको आज clear कर अपने वाला हूँ, तो बने रही है हमारे साथ, मैं हूँ Vinod, अगर वीडियो आपको पसंद आए, तो चैनल को like कीजेगा, subscribe कीजेगा और अपने सबी दोस्तों में share कीजेगा, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, तो यहाँ पर हमें एक नई company create कर लेते हैं, Excel Info Tech के नाम से, इसके बद आप enter press करें, enter press करने के बाद यहाँ पर अगर आपको address फिल करना है, तो address फिल करतीजेए, यहाँ पर अपना state ले लीचेए, और बाकी details आप फिल कर सकते हैं, मैं control A करके save कर दे रहा हूँ, यहाँ आप आप देखेंगे, आपके सामने एक dialogue box और open हो जाएगा, इ हम यहाँ पर bank account का laser create कर लेते हैं, like SPI bank, और उसके बाद इसको under off डाल देता है, bank account के, यहाँ पर आप देखेंगे, account holder name, by default, अपने आप company का name उसने ले लिया, अगर आप change करना चाहें, तो change कर सकते हैं, हम इसको यही रहने देंगे, यहाँ पर आप अपना account number फिल कर दीजे इसके बाद आप अपना IFSC code डाल दीजे, तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पर जैसे SPI N, और उसके बाद enterprise करिए, यहाँ पर अगर आपके पास आपका swift code है, तो आप fill कर दीजे, otherwise छोड़ दीजे, मैं आपको swift code के बारे में बता देता हूँ, विदेज से अगर आपके पास क transaction हो रही है, तो उसके लिए आपको swift code की ज़रुरत पड़ेगी, यह swift code आपका 8 digit का या 11 digit का होता है, शुरू के जो 4 number होते हैं, वो आपके bank के name को define करते हैं, जैसे मैं डाल देता हूँ, SBI bank, और उसके बाद जो बागी के 2 number होते हैं, यानि 2 digits होते हैं, वो country को define करते हैं, त not applicable है, अब यह bank name not applicable क्यों है, क्योंकि अगर हम इस tally का, अगर license version यूज कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर bank name IFSC code डालते ही, वो ले लेता, अब हम इसका educational mode यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर यह इसको not applicable के बल दिखा रहा है, और इसके बाद यहाँ पर हम इसका branch name डाल देते ह जैसे मैंने डाल दिया, संत नगर, और उसके बाद enterprise करिए, अब आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक option आएगा, set ultra range for checkbooks, यानि इस वाले option को आपको क्या करना है, yes करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर from number, यानि किस ने number से आपका checkbook start हुआ है, वो number यहाँ fill कर दीजे, तो मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूं, like 150501, यहाँ पर आप अपने checkbook का starting number डाल सकते हैं, इसके बाद यहाँ पर उसका end number डाल दे रहा हूं, like 150600, यानि यह जो हमारा checkbook है, वो 100 pages का है, तो हम इसको enterprise करके save कराएंगे, अब यहाँ पर आप अपने checkbook का नाम डाल सकते हैं, तो मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूं, like SPICCHQ01, यानि यह मेरी पहली checkbook है, तो मैं इसके entry कर दे रहा हूं, अगर आपके पास और भी checkbooks है, तो यहाँ पर और और भी entry आप कर सकते हैं, तो मैं फिलाल एक ही entry करूँगा, और उसके बाद इसको enter करके save कर दूँगा, अब यहाँ पर आप देखेंगे, दूसरा option by default automatically enable हो गया, यानि check printing का option था, इसको आप yes रहने दीजे, इसका फायदा हमें अभी आगे मिलेगा, इसको आप नीचे आजाईए, अब नीचे आप देखेंगे, यहाँ पर एक option और आगया आपका, set under check printing configuration, इसको भी आपको yes करान अब आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने कोई भी detail fill up नहीं है, यहाँ आपका जो checkbook होता है, उसका size क्या होता है, किस जगा पर उसका amount आए, किस जगा पर उसका नाम आए, वो सारी की सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर configuration आपको करनी पड़ती है, तो अगर आपका यह जो version है, अगर आपका license version होता, तो यह by default यहाँ पर automatic bank name देते ही fill हो जाता, अब हमारे पास तो यह details है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक option है, हमारे पास copy from का, हम इस option का use करेंगे, यहाँ पर आप click करेंगे, click करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सा save करने के बाद, अगर आप इसका preview देखना चाते हैं, तो आप इसका preview भी देख सकते हैं, आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने preview दिखा रहा है, तो यहाँ पर फिलाल एक बार preview देख लेते हैं, click करेंगे, अब यहाँ पर आप देखेंगे, आपका checkbook होगा, वो कुछ इस तरीके का होगा, जहाँ पर आपका account payment लिखा हुआ आएगा, इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर जो आपका option है, वो आपकी company का नाम आएगा, जो भी आप company का नाम यहाँ पर देखेंगे, जिस भी syndicator को आप यह payment करेंगे, उसका नाम यहाँ पर show होगा, जितना आपके चेक के ओपर by default print हो जाएंगे, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, आगे आपको क्या करना है, यहाँ पर आप अपने bank का address फिल कर दीजिए, तो मैं फिल कर देता हूँ यहाँ पर अपना address, और उसके बाद enter करके नीचे आ जाएए, नीचे आने के बाद आप देखें आपके bank account में एक लाख रुपे माली जे पड़े हुए हैं, क्योंकि अभी हम payment करेंगे तो negative cash ना दिखाए, इस वज़े से हम यहाँ पर opening balance के अंदर amount ले ले रहे हैं, save करने के बाद अब आपको scrap करके पीछे आना है, पीछे आने के बाद अब हम सीधे जाएंगे vouchers के अगर आपके सामने payment voucher open ना हो, तो यहाँ पर आप F5 प्रेस करिए, आपके सामने payment voucher open हो जाएगा, यहाँ पर space दबाएगे, space दबाने के बाद यहाँ से ले लेंगे SBI bank, जो भी आपका bank है, वो select कर लिजे यहाँ से, और अब आप यहाँ देखेंगे कि आपका 1 lakh रुपी आपके सेंडी ग्रेडिटर, क्योंकि यह मेरी party है, जिसको मैं payment कर रहा हूँ, और उसके बाद control यह करके सेफ कर दीजे, और यहाँ पर आप amount डाल दीजे, तो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, माल इज़े 10,000, और उसके बाद enterprise करूँगा, यहाँ पर on account ले लिजे, enterprise करने के आप नीचे आजाएए, आप देखेंगे इसका magic, तो यहाँ पर देखेंगे आपका checkbook का जो number था, वो यहाँ पर automatically mentioned हो गया, यानि पहला वाला checkbook हमारा use हो गया है, 150501 का, और यहाँ पर आप जिस date को इसको issue करना चाहते हैं, वो date यहाँ पर डाल सकते हैं, हम इसको यही र आपका checkbook print करने से पहले, आपको दिखाएगा, आप इसका preview देख सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसका print निकाल सकते हैं, अगर आप इसके अंदर कोई configuration करना चाहें, तो वो भी आप कर सकते हैं, तो फिलाल हम preview पे जाते हैं, अब आप देखेंगे, यहाँ पर alt Z करके इसक तो यह उसको print करके represent कर देगा, तो है ना magical feature, तो चलिए, skip करके एक बार पीछे आते हैं, पीछे आने के बाद अगर आपको इसका print लेना है, तो print पर click करिए, आपका print निकल जाएगा, हम इसको फिलाल print नहीं ले रहे हैं, अब skip करके हम पीछे आ जाते हैं, पीछे आने के एक party और ले लेता हूँ, ताकि मैं ये भी दिखा हूँ आपको कि जो हमारा पहला वाला checkbook यूज हो चुका है, उसके बाद जो हमारा दूसरा checkbook है, वो serial wise कैसे use होगा, तो चलिए, हम यहाँ पर वापस अपने bank का name लेते हैं, और यहाँ पर alt c press करते हैं, एक डूसरी party create कर कमल इंडस्टी के नाम से, और इसको under of डाल देते हैं, हम लोग sendi creditor, sendi creditor डालने के बाद यहाँ पर amount डाल दीजे, like मैट दे रहा हूँ, यहाँ 15,000, और इसके बाद enter press करिए, और enter press करने के बाद नीचे आ जाए, नीचे आने के बाद आप देखेंगे, इसका magic फिर से, य इसको under press करके, इसको भी save करा देते है, save करने की बाद अगर इसका preview देखना है, तो वापस preview देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, हमारी जो party थी, वो थी कमल इंडस्टी, amount था 15,000 का, यहाँ पर number में show हो रहा है, आपकी company का नाम show हो रहा है, और यहाँ पर आप signature कर स करते हैं, अब आपको बताएंगे कि अगर आप किसी को cancel check देना चाहते हैं, या गलती से आप से कोई check cancel हो गया है, या गलत लिख दिया आपने, तो वो आप अपनी checkbook में से किस तरीके से उस check को cancel करेंगे, तो चलिए हम यह भी करके देख लेते हैं, इसके लिए आपको अप आपका check register यहाँ पर show हो जाएगा, इस check register पर आपको enter press करना है, आप देखेंगे आपके जो total checkbook से वो 98 बचे हैं, या दो हम already use कर चुके हैं, इसके ऊपर जा करके आपको enter press करना है, enter press करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपकी जो party थी, जो कि अधित्या corporation इसको party आपकी कमल है, इसको भी आपने 1st April को payment की है, और कितने amount की payment करिए, आप देखेंगे पहले party को हमने 10,000 की payment की थी, और दूसरी party को हमने 15,000 की payment की है, total payment हमारी यहाँ पर show हो गई, अब नीचे आजाए, नीचे आने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर जो हमारा तीसरा check ह 150503 series का, आप इसको मैं चाहता हूँ, यह check हमारा cancel हो जाएए, मुझसे गलती से मालीजे amount type हो गया, या तो मैंने party का नाम गलत लिख दिया, या फिर मैंने गलत amount लिख दिया, तो उसकी वज़े से हमारा जो check था, वो cancel हो गया, या एक तरीके से reject हो गया है, तो अब इस check को ह alt plus s, alt plus s press करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने, दो options आ गए, सबसे पहला blank check का है, और दूसरा आपका cancel check का है, तो पहले मैं use करूँगा cancel check, तो cancel check किस तरीके से use होगा, इसके ओपर आपको जा करके, select कर लेना है, इसको enter press कर देना है, किस date में आपने ये check cancel किया है, वो date आपको यहाँ पर देनी होगी, तो मैं यहाँ देता हूँ like 1, 5, 21, enter press करेंगे, और यहाँ पर आप अपना remarks डाल दीजे, यानि किस reason की वज़ए से आपका ये check है, वो cancel हुआ है, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ like wrong amount की वज़ए से, जो भी reason है आप यहाँ पर लिख अब हो चुका, यानि 1 को हमने use किया था अधित्या के लिए, 2 को हमने use किया कमल के लिए, तीसरे number गो जो check था, वो यहाँ से गयब हो चुका है, क्योंकि वो cancel हो चुका है, अब यहाँ पर चौथा check है, मैं इसको भी आपको एक बार cancel करके दिखा देता हूँ, ताकि आपका remarks, माली जे हमसे person का name गलत हो गया है, तो यहाँ पर मैं देता हूँ wrong, name, और उसके बाद enter press करूँगा, enter press करने की बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपका जो check था, 150504 का वो भी यहाँ से गयब हो चुका है, तो यहाँ से आप चितने भी checks अगर आपके कोई भी गलत हो ज जाएं, तो उसको आप इस तरीके से cancel कर सकते हैं, उसको यहाँ से guyp कर सकते हैं, अब बात करते हैं कि अगर आप अपनी party को blank check issue करना चाहते हैं, तो वो आप किस तरह से कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको करना कैस, gap करके पहले पीछे आना होगा, पीछे आने के बाद आप आपको यहाँ से जाना होगा ultra वाले option पे, और यहाँ से आपको जाना होगा watcher type पे, watcher type में जाने की बाद आपको payment voucher वापस select करना है, और यहाँ पर आपको एक option yes कराना होगा, तब ही आप zero transaction कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंग, allow zero value transaction, इस वाले option को आपको yes कराना ह पड़ेगा, बिना इसके yes करा है, आप किसी भी party को zero payment की transaction नहीं कर सकते हैं, तो चलिए इस cap करके पीछे आ जाते हैं, यहाँ से मैं एक तरीका और आपको बता देता हूँ, इसी चीज़ को enable करने का, तो आप चलिए चार्ट of accounts के अंदर, यहाँ से आपको जाना होगा अपन जाते हैं, बाहर आने के बाद, अब मैं आपको transactions करके दिखाता हूँ, आप चले जाए वाचर्स के अंदर, और यहाँ पर press करिए अपने keyboard से alt plus G, alt G press करने के बाद यहाँ पर आ जाए वापस, check register के अंदर, check register के अंदर चले जाए और अब आपको बताना होगा कि कौन सा check आ आप blank issue कर रहे हैं, तो मैं जो check blank issue कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ 150505 का, यानि यह वाला जो check है, मैं इसको blank issue करना चाहता हूँ, तो इसके लिए आपको अपने keyboard से press करना होगा space, space press करने के बाद, आपको alt S use करना है, और alt S use करने के बाद, आप देखेंगे, आपके सामने blank check का option show हो जाएगा, इसके उपर आपको enter press करना है, और यहाँ पर आपको अपनी party का नाम select करना होगा, किस party को आप blank check issue कर रहे हैं, तो space दबाईए, space दबाने के बाद माल लेजे, मैं अधित्या को ही blank check issue कर रहा हूँ, इसको ले करके जैसी मैं enter press करूँगा, आप देखेंग 2, 7, 21, और enter press करें, enter press करने के बाद अब आप देखेंगे आपका preview, तो preview में जा करके एक बार enter press करें, यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो आदित्या corporation था, उसको party का नाम आ गया, amount आपके सामने show नहीं हो रहा है, यहाँ पर आपको सिर्फ अपने sign करने है, sign करने के account होगा, वो fill up करके आपकी assistant payment कर लेगी, वो आपने सीखा कि blank chuck किस तरह से issue किया जाता है, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, तो हमारे channel को like कीजिए, subscribe कीजिए और अपने सभी दोस्तों में share कीजिए, धन्यवाद, श्कार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज मैं टैली प्राइम के अंदर आप किस तरह से service GST का use कर सकते हैं, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, सबसे पहले हमें एक नई company create कर लेते है, service GST के नाम से, और इसके बाद इसको end drop डाल देते हैं, डैली, state ले लेते हैं अपना, country ले लीजिए, और इसके बाद अगर आपको further details करनी है, तो आप further details फिल कर लीजे, और मैं enter enter करके इसको save कर दे रहा, save करने के बाद आपको ध्याम रखना है, यहाँ पर आपको जाना है GST वाले option पर, और इस पाले option को आपको yes रखना है, yes रखने के बाद आपको यहाँ पर अपनी GST detail फिल कर देनी है, जैसे मैं कोई भी रेंडमनी GST number फिल कर ले रहा हूँ, फिल करने के बाद enter प्रेस करी है, enter प्रेस करने के बाद, आप देखेंगे यहाँ पर आपको सामने एक option है, GST R1 का, यानि यह जो GST है यह आप से पूछ रहा है कि आप इसे monthly pay करेंगे या quarterly pay करेंगे, तो आप अपने हिसाब से जो भी आप इसे control A कर दीजे या फिर enter करके save कर दीजे, फिलाल मैंने control A करके इसे save कर दिया, अब आपको क्या करना है, आपको जाना है सीधे watchers पे, वैसे तो मुझे laser create करना है, लेकिन मैं laser जो है वो directly create करूँ ना, मैं आपको बता देता हूँ, laser आप किस तरह से create कर सकते हैं, इसक purchase के अंदर जाने के बाद, यहाँ पर आप देखेंगे, आपका purchase voucher open है, अगर कोई और voucher आपका open हो, तो आप F9 प्रेस कर सकते हैं, यहाँ पर आपका purchase voucher open हो जाएगा, दूसरा आपको ध्यान रखना है, आपको एक shortcut की भी यहाँ पर use करना है, control plus H, control H basically क्या का काम करता है, यह mode को change करने के लिए use किया जाता है, यहाँ पर देखेंगे, आपके सामने तीन option है, सबसे पहला item invoice, दूसरा है accounting invoice, और तीसरा है as voucher, item invoice के अंदर अगर हम enter करते हैं, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपके items, quantity, rates, यह सब कुछ आप से मागएगा, दूसरा जो option है, वो है accounting invoice को select करेंगे, select करने के बाद आप यहाँ पर अपने supplier का जो भी invoice number है, वो यहाँ पर फिल कर दीजिए, फिल करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी date रखनी है, वो date आप अपने एसाब से रख सकते हैं, तो मैं यहाँ पर date रख दे रहा हूँ, 1, 5, 21, enter press करिए, enter press करने के बाद नीचे आजाए, यहाँ पर आप सबसे पहले पार्टी का नेम ले लिजिए, मैं alt c press करता हूँ, एक ledger create कर लेता हूँ, पार्टी के नाम का, तो मैंने नाम ले लिया, among, corporation, और उसके बाद इसको under off डाल दिया, मैंने sentry creditor, और उसके बाद enter करेंगे आप, नीचे आज दाल सकते हैं, यहाँ उसकी bank detail अगर provide करना है, तो board provide कर सकते हैं, मैं फिलाल इससे provide नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर उसका pen number fill कर सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर आपको उसका GST number fill करना होगा, तो मैं आपर GST number fill कर देता हूँ, like 07, और इसके बाद ENTER प्रेस करकर से करने के बाद आप यहां भी नीचे आजाय के इसको से ब्र стр और क्रिस को अंब और आप यहां पर क्या करना आपने तो यहां पर अपने सर्विस का नाम कर देना और उसके बाद इसको अंडुड डाल दूगा इंड meow एक्सेंस यह alguna-dollar Ladu एक्सेंस में डाल देता हूं यहा पर आपको से naoTsosa ability केवल को इद के बलेको इडाल रखना है यहां पर आप दिखेंगे आपके सामने एक स इसे डी complete detail का तो इस को आपको yes कराना है, yes करने के बाद आप उसकी description ही आपर fill कर सकते हैं, कि आपका यह जो expensive हो क्या है, तो मैंने दे दिया like add, और यहाँ पर उसका आप HSN number डाल दीजे, जो भी HSN number है, उसके बाद यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, nature of transaction के अंतर not applicable ही रखना है आपको, यहाँ आप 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 आजाईए service, यानि दो option है आपके पास, supply type आपका, तो आपका goods है या service है, तो फिलाल हम service यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर service रखेंगे, और इसको enter करके हम save कर देंगे, save करने के बाद जितने भी amount का आपका expense हुआ है, वो आप यहाँ पर fill कर दीजे, तो मैं अंडर अब डाल दूगा duties and taxes, और इसके बाद यहाँ पर लेंगे gst, और यहाँ पर आपको ले रहा है cgst का central tax, और यहाँ पर आपको percentage के अंदर कुछ भी fill नहीं करना, आपको simple enter करके नेचे आजाना है, आपको देखेंगे आपका cgst आपके सामने represent हो गया, इसके बाद अजाएए, और यहाँ पर लेज़र बनाएए, cgst का, इसे भी आप सेम duties and taxes में डालिए, यहाँ बर gst लेज़िये और यहाँ से ले ले लिज़िये state tax, और यहाँ पर भी आपको percentage blank चोड़ना है, इसके बाद नेचे आजाएए, enter करके इसको save करने के बाद आप देखेंगे आपका CGST और SGST आपके सामने show up हो गया अगर आप इसको देखना चाहते हो कि कितने % आपका CGST और कितने % आपका SGST लगा है तो आप यहाँ पर देखेंगे एक option है आपके सामने related reports का तो इस पर आप click करिए इस पर click करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे option है GST text analysis का आप इस पर click करिए इस पर click करने के बाद यहाँ पर देखेंगे आपका GST show हो रहा है तो यहाँ पर आप अपने keyboard से alt plus f1 press करिए alt f1 press करने के बाद आप देखेंगे आपके total amount का CGST और SGST यहाँ पर show up हो गया अब skip करके हम पीछे आजाते हैं एक बार और यहाँ पर enter करके इसको save कर देखेंगे और इसके बाद इसे new reference में रख करके हम इसको save कर देखेंगे तो यह था हमारा CGST और SGST हमने लगाया purchase के ऊपर अगर आप sell करना चाहते हैं तो मैं sell भी आपको बता देता हूँ आप अपने keyboard से press करिए F8 F8 press करने के बाद यहाँ पर आप सेल कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको party का name देना होगा तो यहाँ पर हम करेंगे Alt C Alt C देने के बाद यहाँ पर आप ले लीजे एक sendi debitter का नाम तो मैं ले ले लेता हूँ लाइक दीपक endosities और इसको under of डाल दूँगा sendi debitter sendi debitter डालने के बाद आप नीचे आजाए नीचे आने के बाद अब उपने customer की detail यहाँ पर fill कर सकते हैं जैसे उसका pen number उसका gst number तो यहाँ पर उसका gst number अगर है तो आप fill कर सकते हैं नहीं है तो आप इसे blank भी छोड़ सकते हैं, तो मैं यहाँ पर फिलाल GST नमबर उसका फिल कर दे रहा हूं, इसके बाद एंटर प्रेस करिए, एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको सेटल डेटेल को कुछ नहीं छेड़ना, आपको सीधे एंटर करके, सेफ कर देना है, सेफ करने के बाद करके save कर देंगे और यहां पर आप अपनी सर्विस लेंगे जो कि आप सेल कर रहे हैं तो यहां पर हम ले लेता है कि आपर हमले एंटरेक्ट कररें लिए रखेंगे रहिए रहीं एंटरेक्ट इंकम यहां पर इसे veterans कराने के बाद आप इसको यहां पर डिस्क्रिप्शन दे देंगे तो यहां पर मैं दे देता हूँ चलिकॉंग और उसके बाद एंटरफेस करिए यहां पर एजिसन नंबर जो भी फिल करना है वो डाल दीजे एंटरफेस करिए यहां पर नेचर आफ ट्रांजेक्शन को नौट अप्र यहां पर आपनी परसेंटेज लिख दीजे तो यहां पर सर्वेस ले लिजे और इसे सेफ करने के बाद जितने की भी आपकी सर्वेस है उसको फिल कर दीजे तो मैं यहां पर दे देता हूँ 12,000 की मेरी सर्वेस है यहां पर आपका CGST और SGST जो भी लग रहा है वो स्लेक कर लिजे तो मैं यहां पर ले लेता हूँ CGST और SGST एंटर करके हम इसको भी सेफ करतेंगे उसी तरीके से अगर आप इसको भी देखना चाहिए तो यहां से आप इसकी परसेंटेज देख सकते हैं अब मैं आपको दिखाता हूँ IGST आप किस तरह से सेल कर सकते हैं तो IGST के लिजाए नीचा आने के बाद यहां पर इसका GST number नंबर कर दीजे तो इससे पहले आपको इसका state select करना होगा तो हम ले लेते हैं like गोवा और इसके बाद गोवा का GST number फिलकर दीजे तो गौवा का जो code होता है वह तो यहां पर 30 ले लिजे यहां पर उसका GST number फिलकर ईसको अपर एक हैं आप्सेंटर करते हैं कर दीजों और यहां पर आप अपनी सरविस को ले लिए तो मैं उसी सर्विस को ले लेता हूं लेक्ट टेलिकॉम सरविस को और यहां पर आमाउट देता हूं च्वेल थाूजन और उसके बाद यहाँ पर Alt-C करेंगे, आप laser बनाएंगे एक IGST का, जिसका अंडरोफ डाल देंगे आप, duties and taxes, और यहाँ पर आपको लेना होगा GST और यहाँ पर आपको लेना होगा integrated tax, और यहाँ पर आपको percentage कुछ भी fill नहीं करनी है, आपको simple enter करके save कर देना है, बब आपको सेब्स तो यह था हमारा service tax, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कीजिए, subscribe कीजिए, और अपने सभी दोस्तों में share कीजिए, बदने बार नमश्कार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज का हमारा जो topic है, वो है TDS, यही टेक्स detected at source, अब यह T TDS के बारे में बता दूं, TDS government द्वारा indirect tax का एक तरीका है, जिससे tax की चोरी को रोका जाता है, यदि आपकी income का कुछ percentage, आपको income देने वाली company द्वारा काटा जाता है, उसे TDS कहा जाता है, तो चलिए इसको कुछ example के थू समझते हैं, सबसे पहले आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे पास nature of payment है, उसका section है, और उसके बाद उसकी limit है, और rate of tax है, इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे, दो service है हमारे पास, जैसे कि fee for professional service, यानि अगर आपकी company में कोई person आपके पास आता है, और वो आपको कोई professional service provide करता है, और उसका पैसा अगर आप उसे देते हैं, तो section 194J के तहत, अगर आप उसे 30,000 रुपे से उपर की payment करते हैं, तो government के थू उस पर 7.5% का TDS detect किया जाएगा, यानि यह पैसा आपको government को pay करना पड़ेगा, माल लीजे कि आप उसे 50,000 रुपे की payment कर रहे हैं, और उसमें आपको 7.5% का TDS काटना होगा, बाकी जो पैसा बचेगा वो आप उसे payment करेंगे, और बाकी जो TDS का जो amount होगा, वो आपको government को pay करना पड़ेगा, यानि वो पैसा आप अपने पास नहीं रख सकते, दूसरा एक example और है, जैसे माल लीजे, आप किसी company में job करते हैं, और आपको salary provide होती है, section number 192B के तहत, अगर आपकी सालाना income 6,000,000 रुपे से उपर है, या 6,000,000 के बराबर है, तो आपका 10% का TDS detect किया जाएगा, यानि आपकी जो company है, वो 10% का TDS detect करेगी आपकी salary में से, और वो पैसा उठा करके government को pay कर देगी, इसी को TDS कहा जाता है, तो चलिए इसको हम tally prime के अंदर करके देखते हैं, इसका practically use किस तरह से आप TDS को deduct कर सकते हैं, अगर आप एक detector हैं, तो आप TDS किस तरह से deduct कर सकते हैं, वीडियो को start करने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो इसे subscribe कर लें, हम इसी तरह से आपके लिए बहतरी इन वीडियो को start करते हैं, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, TDS को मैं बिल्कुल fresh तरीके से आपको बताने वाला हूँ, तो चलिए start करते हैं, मैं बिल्कुल fresh company एक तेयर कर लेता हूँ, माले जे TDS entry के नाम से, इसके बाद आप इसे enterprise करेंगे, enterprise करने के माद यहाँ पर आप डैली ले लेंगे, यानि अपना state select कर लेंगे, बाकी for the detail अगर आप फिल करना चाहें, तो फिल कर सकते हैं, मैं इसको simple control A करके कोई creation कर दे रहा हूँ, और अब आप देखेंगे आपके सामने एक नया dialogue box open होगा, और इसके अंदर आपको जाना ह TDS वाले option पर, तो आपका जो TDS है वो आपका यहाँ पर है, इससे पहले आपको GST को enable अगर करना है, तो आप कर सकते हैं, वैसे GST के हमें यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, फिर भी हम GST का number यहाँ पर fill कर लेते हैं, इसको activate रहने देते हैं, तो यहाँ पर आप GST अपना number डा अप्शन है, Unable Text Detected Ad Sources, यानि TDS का, आप इसको enable करिए, यानि yes करिए, yes करने के बाद आप देखेंगे, सबसे पहला जो option है, वो आपसे मांग रहा है, 10th registration number, अब यह 10th registration number होता क्या है, यह होता है, जब भी आप text को काटते हैं, तो आपको सबसे पहले 10 number के लिए government को apply करना इसके बाद ही आप text काट सकते हैं, तो यहाँ पर आपका वही 10 number आपका represent होगा, यानि आपका जो भी 10 number है, अगर आप text को काट रहे हैं, TDS काट रहे हैं, तो यहाँ पर आप अपना 10 number आप डालेंगे, तो इसमें 4 number के आपके alphabets होते हैं, 5 number आपके जो होते हैं, वो आप के numerical value होती है, और इसके बाद जो last का number होता है, वो आपका alphabets होता है, नीचे आने के बाद अब आप देखेंगे detector type, यानि अगर आप detect कर रहे हैं, तो आप कौन है, आप कोई company है, या कोई individual H.U.F. human है, तो हम यहाँ पर लेंगे company, कि मैं एक company हूँ, और यहाँ पर आप अ यानि इस TDS का कौन responsible होगा, यानि आपको अपनी company में एक person का नाम देना होगा, या तो आप अपना नाम दे सकते हैं, कि जो भी यह TDS detect किया जाएगा, उसका responsible कौन होगा, तो यहाँ पर हम इसे yes कराएंगे, yes करने के बाद इसको enterprise करेंगे, और यहाँ पर आपको उस person की जाल लिजे, आदित्या, कुमार, enterprise करें, तो यहाँ पर son of नाम दे दीजे, जैसे मैं दे देता हूँ, Mr. Amand, कुमार, enterprise करें, यहाँ पर designation डाल दीजे, यानि इस company में उसकी post क्या है, तो आप डाल दीजे, जैसे मैं दे देता हूँ, manager, और इसकी बाद यहाँ पर आपको उस enterprise करके नीचे आजाए, यहाँ पर उसका पूरा address फिल कर दीजे, यहाँ पर address फिल कर देता हूँ, यहाँ पर आपको उसका mobile number फिल करना होगा, यहाँ पर STD code, यहाँ पर telephone number, यहाँ पर ML ID, यह पूरी further detail फिल करने के बाद आपको enterprise करना होगा, और यहाँ पर आपको simple enter, enter करके इसको save कर देना होगा, तो हमारा TDS activate हो चुका है, अब हम चलते हैं अपने ledgers की तरफ, तो यहाँ पर आप जाएंगे create वाले option पे, और यहाँ से जाएंगे आप ledgers पे, और ledgers में जाने के बाद आपको कुछ ledgers यहाँ पर create करने होगे, तो मैं ledgers देख लेता हूँ, कौन-कौन से ledgers मुझे create करने है आप देखेंगे हमने कुछ diagrams लिए हुए हैं जिसके अंदर हम दो तरह की payments करेंगे, जैसे nature of payment हमारा fee for professional service है, दूसरा हमारी monthly salary है, यह expenses है हमारे, यह sections है उनके, यह उनके limits है और यह उनके text के rates है, तो सबसे पहले हम दो ledgers बनाएंगे audit fees का और salary का, तो इनको त्यार कर लेते हैं, इसके लिए आपको जाना है अपनी tele screen पर, यहां पर पहले बना लेते है audit, fee का एक ledger, इसको डाल देते हैं indirect expense के अंदर, यह audit fees है क्या हमारा, तो यह एक तरीके से हमारा expense है, तो हम इसको expense में डाल देंगे, इसके बाद आप नीची आ जाएंगे, यहां पर आपको GST अ पर applicable होना चाहिए, तो यहां पर आप अपने keyboard से space दबाईए, space दबाने के बाद आप इसको applicable करिए, applicable करने के बाद आपको यहां पर nature of payment define करना होगा, कि यह nature of payment है क्या, तो हम यहां पर create कर लेते है nature of payment, nature of payment create करने के बाद अब हम यहां पर क्या लेंगे, अपना nature of payment, तो हमा इसको भी यहां से उठा लेते हैं और इसके बाद इसको यहां पर पेस्ट कर लेते हैं अब यहां पर आप देखेंगे पेमेंट कोड तो आप यहां पर पेमेंट कोड दे सकते हैं 94 और इसके बाद आप यहां पर एंटर प्रेस करके नीचे आ जाएंगे अब यहां पर आप द तो 7.5% का आपका GST यहां पर लगेगा और अदर रेट क्या होना चाहिए तो अदर रेट भी ही सेमी होगा अब यहां पर उसके लिमिट देनी है तो लिमिट इसकी जो थी वह आप देखेंगे यहां पर 30,000 है तो यहां पर 30,000 देदेते हैं और उसके बाद एंटर करके आपको सेफ करते हैं यहां पर भी आपको कुछ नहीं करना अगर आप बैंक डिटेल्स फिल करना चाहिए तो यहां से आप बैंक डिटेल्स फिल कर सकते हैं अदरवाइस यहां पर आप एंटर करके सेफ करते हैं अब जो दूसरा लेजर है हमारा व पेस दबा करके अफली केबल करिए और यहां पर एक नया नेचर ओक पेमेंट क्रिएट करिए यहां पर जाएए और यहां पर आप दे दिजिए like monthly salary enterprise करिए इसका जो section था वो देख लेते हैं अब लोग section क्या था तो इसका section आप 192b तो यहां पर 192b लिख दीजिए इसके बाद यहां पर आप चाहें तो 92b लिख सकते हैं और उसके बाद नीचर आ करके इसका जो gesti rate था वो 10% था तो यहां पर 10% ले लीजे दोनों में same rate होगा अगर pen card available होगा तो भी 10% और others के लिए भी 10% ही होगा इसके लिए नीचे आजए इसकी जो limit थी वो 6,00,000 रुपए एक साल का है यानि कि monthly इसका हो गया 60,000 रुपए तो यहां पर हम limit देते थे 60,000 और इसके बाद enter प्रेस करके इसको save करादेंगे यहां पर आपको एक ledger create करना होगा TDS का तो यहां हम ले लेते है TDS on audit fee और इसके बाद इसे enter करके हम duties and taxes में डाल देंगे यहां से आपको TDS लेना होगा और यहां पर आपको जो भी आपका nature of payment था इसके उपर तो यह select कर लेंगे तो इस TDS on audit fee का जो nature of payment था वो था fee for professional service तो इसको हम यहां से select कर लेंगे और इसको enter करके save करादेंगे एक TDS का लेजर और बना लेते हैं TDS on salary का और इसको भी हम duties and taxes पर देंगे यहां से आप लेंगे TDS और यहां से लेंगे monthly salary और इसको भी आप सेव करादेंगे अब बात आती है part is कि जैंब किसको हम पैसा दे रहे हैं तो यहां पर bisa by create कर लेता हूं जैसे un 어떻게 is go और इसे डालूंगा अंड्र jakby creditorhir और यहां पर आपको enter करके नीची आ जाना है और यहां पर आपको इसको yes कराना होगा, yes कराने के बाद आपको बताना होगा, यह पंकट है कोई association of person है, कोई human है, या कोई residential government है, क्या है, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं association of person, इसको enterprise कराएंगे, और यहाँ पर enter, enter करके आप नीचे आजाएए, अब यहाँ पर अगर आप उसके bank detail देना यहाँ पर हमने pen number जो दिया है, वो randomly दिया है, आपका जो pen number होगा, आपने party का, वो आप fill करेंगे यहाँ पर, और इसके बाद यहाँ पर आप option दिखेंगे, provide pen details, आप इसको yes कराएंगे, और yes करने के बाद इसको enterprise कर देंगे, यहाँ पर आपको एक option दिखेगा, registration type का, तो यहाँ पर आप इसे रख सकते, यह कोई unknown person है, या कोई regular person है, आप जो भी रखना चाहें, यहाँ से रख सकते हैं, तो मैंने इसे रख दिया regular, और यहाँ पर अगर पंकच industries का, आपके पास GST number है, तो यहाँ पर आप fail कर सकते हैं, otherwise आप इसे enter करके, safe भी कर सकते हैं, तो यह हम इसे कुछ भी ले लेते हैं, जैसे मालीजे मैंने ले लिया, यह कोई residential है, या कोई H.E.F.E.M.N. है, तो हम इसे ले लेते हैं, H.E.F.E.M.N. के अंदर, और इसके बाद आप इसे enter करेंगे, enter करने के बाद यहाँ पर भी आपको क्या करना होगा, उसका pen number डालना होगा, हम यहाँ पर भी pen number डाल देते हैं, जैसे मैंने डाल दिया, और enter करें, enter करके यहाँ पर आपको provide detail को yes कराना होगा, yes कराने के बाद यहाँ पर भी आपको इसको enter प्रेस करना होगा, यहाँ पर भी आप जो भी लेना चाहें, वो ले सकते हैं, अपने इसाप से regular या unknown, और उस entries होती हैं, वो सारी general voucher के अंदर ही की जाती है, और यहाँ पर हम लोग लेंगे audit fee, यानि सबसे पहले entry हम लोग करेंगे audit fees की, तो यहाँ पर ले लेते हैं audit fee, और audit fee की जो हमारी limits थी, वो आप देखेंगे 30,000 थी, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं, इसका like 50,000 हम उसको payment कर रह है हमारा पंकच इंडस्टी, हम यहाँ पर पंकच इंडस्टी को लेंगे, तो आप देखेंगे, पंकच इंडस्टी को हम पैसा दे रहे थे, 50,000 audit fee का, जिसमें अब उसको जो amount मिलेगा, वो 46,250 रुपीज मिलेगा, यानि बाकी का जो पैसा था, यानि बाकी का जो पैसा था है, आप इसे एंटर करके नीचे आजाएए, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको लेना होगा, TDS on audit fee, चीक है, यहाँ से आप TDS on audit fee ले लीजिए, और एंटर करके नीचे इसको save कर दीजिए, तो आप देखेंगे, इस entry के अंदर हम audit fee दे रहे थे, 50,000 रुपे, जिसके अंदर पंकच industries का जो TDS detect किया गया है, 50,000 रुपे के उपर, 7.5% का तो 3750 रुपे इसका detect हो गया, और TDS का जो amount total बना, वो 3750 रुपे बना, तो यहाँ पर आप देखेंगे, 50,000 की हमने उसको payment करी है, तो TDS का यह जो पैसा है, 3750 रुपे, यह हमारे पास रहे गया, बाकी पैसा हमने कच industries को pay कर दिया, अब मैं आपको balance sheet एक बार दिखा देता हूँ, आप scap करके पीछे आ जाएए, यहां से balance sheet में आ जाते है, balance sheet में आने की बाद आप देखेंगे, हमारे उपर current liability 50,000 total amount आ चुका है, आप यहाँ पर alt F1 दबाईए, alt F1 जब आप दबाएंगे तो यहां से मैं दूसरी entry भी आपको pass करके दिखा देता हूँ, आप यहां से vouchers में जाएए, vouchers में जाने के बाद आप जो दूसरी entry थी हमारी, वो थी हमारी salary की, तो हम यहां पर लेंगे salary, salary लेने के बाद आप amount डालिये कि कितने amount की salary आपको receive हो रही है, तो मैंने दे दिया like 75 5000 और इसकी बाद आप इसे enter pass करिए, enter pass करने के बाद credit कौन हो रहा है, तो credit हो रहा है हमारा दीपक, दीपक को salary receive की जा रही है, तो आप देखेंगे दीपक का जो 10% के हिसाब से था, वो amount यहां पर detect कर दिया गया है, यहां पर आप इसे enter pass करिए, enter pass करने के बाद आप यहां पर enter करिए, आप देखेंगे यहां पर 7,000 रुपे इसका amount detect कर लिया गया है, 10% के हिसाब से, और यहां पर आप इसे enter pass करिए, और यहां पर credit कौन होगा, तो credit होगा हमारा TDS on salary, यहां पर आप इसे enter करके save करा दीजे, तो आप यहां पर भी देखेंगे, salary हमारी थी 75,000 रु हो रहा है, तो इसको enter करके, आप save कर दीजे, और फिर से cap करके एक बार back जाकर कि यहां balance sheet चेक कर लेते हैं हम लोग, तो balance sheet में आप देखेंगे, आपका total amount था, वो 1,25,000 रुपे हो गया, तो यहां पर आप alt F1 प्रेस करिए, alt F1 प्रेस करने के बाद आप आप देखेंगे, तो इसकी हम payment पहले कर लेते हैं, ठीक है? तो इसके list cap करके आप पीछे आजाएए, और वापस से ले जाएए, vouchers के अंदर, अब इसकी payment किस तरीके से की जाएगी, मैं वो भी आपको बता देता हूँ, आपको जाना होगा F5 करके payment voucher के अंदर, और यहां से आपको space दबाना होगा, यहां से लेना होगा cash, cash के थ्रू अगर आप payment कर रहे हैं, तो यहां पर cash रखेंगे, अगर bank के थ्रू आप payment कर रहे हैं, तो यहां पर आपको एक ledger create करना होगा bank का, और यहां पर आप इससे bank से payment कर सकते हैं, तो मैं bank से payment करूँगा, इसके लिए आपको यहां पर एक ledger create करना होगा, यहां पर आप अपने keyboard स पूरी detail फिल कर सकते हैं, मैं फिलाल इसे blank छोड़ रहा हूँ, आपको इसे पूरा फिल कर लेना है, इसके बाद आप नीचे आजाए, नीचे आने के बाद आप इसे save कर दीजे, तो आपके bank का laser तयार हो गया है, आप यहां से देखेंगे हमारे पास cash, पहले से ही 2 लाक को और इसके बाद यहां से लेंगी cash, इसके बाद bank account में डाल दीजे 50,000, कोई भी amount आप डाल सकते हैं, मैं 50,000 रुपे बैंक पे डालते रहा हूँ, ताकि मैं TTS की payment कर साओ, इसके बाद आप नीचे आजाएगे, नीचे आने के बाद enterprise करिए, और यहां पर आप note डाल दीज और सबसे पहले जो हमारे उपर government की liability है, जो TTS का amount है, पहले हम वो payment कर लेते हैं, तो उसके लिए हम उसको bank से payment करेंगे, तो यहां पर आप ले लिए सबसे पहले TTS on audit fee, TTS on audit fee लेने के बाद यहां पर आपको simple enterprise करना है, यह automatically जितना भी amount होगा वो deduct कर लेगा, और उसके आप इसे enterprise करके save कर दीजिए, save करने के बाद आप नीचे आजाए, यहां भी आप इसे enterprise करके save कर दीजिए, तो आपकी TTS की entry पास हो चुकी है, यानि जो भी हमारे उपर liability थी, वो हमारी clear हो चुकी है, इसके बाद मैं आपको balance sheet दिखा देता हूँ, scrap करके आप पीछे आजा यहां से आप चले जाए, state tree reports के अंदर, और यहां से चले जाए आप TTS reports के अंदर, इसके अंदर अगर आप देखेंगे चला हम reconciliation, तो आप देखेंगे आपके दोनों amounts यहां पर show up हो रहे हैं, जो कि आपका TTS audit fee था और TTS on sales, TTS on salary थी, इसके बाद यहां से scap करेंगे, scap कर तो इस cap करके आप पीछे आजाए, पीछे आने के बाद आप बाकी का जो हमारे उपर liability है, यानि बाकी जो हमें parties को payment करनी है, उस party को हम payment कर लेते हैं, तो उसकी payment हम cash के थ्रू करेंगे, यहां से आप ले लीजे cash, और यहां से ले ले लीजे सबसे पहले दीपक को, दीपक का जो भी amount है, वो यहां पर डाल दीजे, तो दीपक का जो amount है, वो 67,500 था, वो हमने fill कर दिया, इसके बाद आप इस enter करके नेचे आजाए, जो दूसरी party थी, वो हमारी थी पंकाज इंडस्टीज, इसको हमें देना था, 46,250 रूपीज, तो हमें आदे देते हैं, 46,250 तो आपकी total liability थी, वो clear हो चुकी है, अब स्क्राइब करके पीछे जाते हैं, balance sheet को वापस चेक करते हैं, तो आप देखें, आपकी total liability थी, वो clear यहां से हो चुकी है, तो यह थी हमारी TDS entry, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, तो चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए, और अपने TCS भी बताऊंगा और TDS को भी clear करूंगा, तो चलिए start करते हैं, आप देखेंगे, यहां पर लिखा हुआ है हमने, कि TCS tax collected at source होता है, इसका मतलब स्रोत पर एकत्रिट tax, यानि income से एकठा किया गया tax होता है, TCS का भुकतान, seller, dealer, vendor, दुकानदार की तरफ से किया जाता है, हा TCS Act की धारा 206C में इसे control किया जाता है, कुछ खास तरह की वस्तुओं के विक्रेता ही इसे collect कर सकते हैं, इन वस्तुओं में timber, wood, scrap, mineral शामिल है, इस तरह क्या tax तभी काटा जाता है, जब payment की सीमा ज्यादा होती है, तो चलिए हम कुछ example के थूरू इसे समझते हैं, आप दे नियम है, अब एक लाग का एक परतिशत होगा एक हजार रुपए, तो कमल से कुल एक लाग एक हजार रुपए लिये जाएंगे, हजार रुपए के TCS को income tax विभाग के पास जमा करना होगा, खरीदार कमल के नाम, तो चलिए इसको और example के थूरू समझ लेते हैं, इससे पह TDS की अगर हम बात करें, तो TDS में payment देने वाला tax काट कर पैसा देता है, और TCS में payment लेने वाला tax जोड कर पैसा मांगता है, तो चलिए हम कुछ example के थूरू से और समझते हैं, आप देखेंगे यहाँ पर मुहन एक देंदार है, जिसने एक लाग रुपए का goods or service कमल को सेल कि अब कमल इसको payment करेगा एक लाख रुपए का, लेकिन मुहन ने कहा कि इसके उपर एक परसंट का TCS भी आपको देना होगा, यानि मुहन जो total amount receive करेगा कमल से, वो receive करेगा एक लाख एक हजार रुपए, अब अगर हम TDS की बात करें, तो TDS इसका बिलकुल opposite है, यानि कि अग अगर मुहन ने एक लाख रुपए का goods कमल को सेल किया है, और जब कमल इसको payment करने जाएगा, तो कमल कहेगा कि मैं आपको एक हजार रुपए डिटक करके आपको बाकी का पैसा यानि 99,000 रुपए आपको दूँगा, यानि 1000 रुपए जो मैं काटूँगा, वो TDS यही difference है TDS और TCS के अंदर, यहाँ पर मुहन को पैसा receive हो रहा था, यानि collect हो रहा था, और उसके बाद यह जो 1% था, यानि 1000 रुपए जो था, वो मुहन ने कमल के नाम पर गौर्मेंट को पै किया, और यहाँ पर इसका opposite यह है कि कमल ने जो 1000 रुपए TDS डिटक किया था, वो मुहन के नाम पर गौर्मेंट को पै किया, यानि मुहन के ऊपर कमल की जिम्यदारी है और कमल के ऊपर मुहन की जिम्यदारी है, यही है TDS और TCS, तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, मैं इसको practically use आपको करके दिखाता हूँ, टैली के अंदर कि आप किस तरह से T ECS के नाम से, और इसके बाद आपको नीचे आजाना है, यहाँ पर अपना state select कर लेना है, लाइक हमने ले लिया डैली, डैली लेने के बाद अब आपको यहाँ पर अपनी further details फिल करनी है, अगर आप फिल करना चाहिए तो फिल कर दीजे, आम इसको blank छोड रहे हैं, और उसक और इसके बाद enter करके मैं इसको save करते हूँ, save करने के बाद आप नीचे आजाए, यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option है TCS का, तो आपको यहाँ पर TCS को भी applicable कराना है, तो यहाँ TCS को मैं yes कर देता हूँ, yes करने के बाद आपको यहाँ पर 10 registration number डालना होगा, यह मैं fill कर देता हूँ, और same number आप नीचे भी fill कर दीजे, और इसके बाद नीचे आजाए, अब यहाँ पर आप देखेंगे आप से पूछ रहा है कि collector type कौन है, यानि आप कौन है, कोई company है, कोई human है, तो हम यहाँ पर company ले ले लेते हैं, इसके बाद नीचे आजाए, यहाँ यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सांद एक option also होगा, set alter detail of person responsible, यानि यह जो TCS आप collect करेंगे, इसका responsible कौन होगा, तो इसके लिए आप यहाँ पर आपको yes कराना होगा, और यहाँ पर जो भी इसका responsible होगा, उस person की पूरी detail आपको यहाँ पर fill करनी होगी, जैसे मैं दे द देता हूँ, दीपक, कुमार, नीचे आजाएए, नीचे आने के बाद यहाँ पर उसकी designation डा दीजए, यानि आपकी company के अंदर उसकी post क्या है, तो मैंने दे दिया like manager, और उसके बाद यहाँ पर आपको उसका pen number fill करना होगा, तो मैं यहाँ पर pen number fill कर देता हूँ, एंटर करके नीचे आजाएए, यहाँ पर आपको उसका पूरा address fill करना होगा, इसके बाद नीचे आने के बाद आपको उसका mobile number fill करना है, जैसे मैं fill कर दे रहा हूँ, उसका mobile number, इसके बाद यहाँ पर आपको STD code देना है, यापर उसका telephone number देना है, और उसके बाद आपको यहां पर उसकी ML ID देदेगी है नीचे आजाएए यह सारी डिटेल फिल करने के बाद अब आपको यहां पर इसको एंटर करके सिंपल सेफ करा देना है सेफ करने के बाद अब आपको कुछ लेजर्स क्रिएट करने है तो उसके लिए आपको जाना होगा यहां से आपको जाना होगा लेजर्स पर और यहां से आपको क्रिएट करना है एक लेजर्स तो यहां पर हमें एक लेजर्स कर लेते हैं TCS on purchase का और इसको आप डालेंगे current assets के अंदर अब यह current assets हमारा क्यूं होगा current assets हमारा इस वज़े से होगा क्यूंकि जब भी हम साल के end में अपनी ITR फाइल करेंगे यानि अपना tax pay करेंगे तो हमारा यह जो TCS होगा वो हमें return मिल जाएगा तो इसलिए हम इसे डालेंगे current assets के अंदर और यहां पर current assets में आपको जा करके एक बार control interface करना होगा control interface करने के बाद आपको यहां पर एक option yes कराना होगा आप देखेंगे यहां पर आपके सामने एक option है use for calculation for example taxes and discount तो इस वाले option को आपको yes कराना होगा yes कराने के बाद आपको इसके अंदर कुछ भी छेडखानी नहीं करनी simple enter करके आपको इसको save कर दे रहा है save करने के बाद आप आप देखेंगे यहां पर आपके सामने एक option आजागा percentage of calculation तो यहां पर आपको अपनी calculations को on करना होगा यानि कितने percent का calculation आपका यहां पर होना चाहिए तो यहां पर जो इसका TCS का calculation होगा वो होगा माली जेए 0.1% रखना है और इसके बाद यहां पर आपको इसका ध्यान रखना है कि आपको यहां पर जो percentage देनी है वो 0.1% देनी है क्योंकि 31 March तक इसका जो rate था वो 0.75 पैसा था 31 March के बाद का जो rate होगा वो 0.1% होगा इसके बाद आप इसे on total sale रखेंगे और यहां पर आपको इसको रखना है normal rounding का method और इसके बाद यहां पर इसकी rounding limits होगी वो आपको रखनी है 1 और इसके बाद आपको इसको enter press करके यहां पर आप देखेंगे आपका जिस्टी का जो option है इसको आपको not applicable ही रखना है और इसको आप enter enter करके simple save करतेंगे save करने के बाद आपको एक ledger और create करना होगा एक party का ledger तो मैं आपर एक party का ledger create कर लेता हूँ जैसे मालीजे मैंने create कर दिया मोहन industries का और इसको दे दिया मैंने century creditor क्योंकि मैं जब purchase करूँगा तो यह मेरा century creditor होगा इसके बाद यहां पर आपको simple enter press करना है और यहां पर आप देखेंगे आपका TCS applicable का option आ रहा है तो आपको यहां पर कुछ भी छेड़ खानी नहीं करनी simple enter करके नीचे आ जाना है और यहां पर आपको उसका GST number फिल करना पड़ेगा तो फिल करने के बाद आप नीचे आ जाएए नीचे आने के बाद आपको इसको save कर देना है save करने के बाद हमारे पास दो ledgers create हो चुके एक ledger हमें और बनाना होगा purchase का तो यहां पर हमें एक ledger on create कर लेते हैं purchase का purchase को हम purchase account के अंदर रखेंगे और यहां पर इसे not applicable ही रखेंगे यहां पर GST applicable को applicable रहने देंगे यहां पर हम रखेंगे goods और यहां पर हम इसे simple enter करके save कर देंगे तो हमारे जो ledgers है वो completely create हो चुके हैं अब आपको जाना है इस cap करके पीछे और यहां से अब आपको लेना है stock items यानि आप हमें stock items create करना है तो सबसे पहले हम बनाएंगे stock group तो stock group बनाने के लिए अब हमारा stock group है क्या तो stock group जो है हमारा वो है timber तो timber का इम group दियार कर लेते हैं इसको enter करके simple save करेंगे यहां पर आप देखेंगे आपका adjusted detail का एक option है तो इसको आपको yes कराना होगा इसके अंदर यहां पर आपको description देनी होगी तो मैं दे देता हूँ जैसे timber और इसका जो भी आपका hsn number होगा वो आप फिल कर देंगे तो मैंने simply कोई भी randomly number डाल दिया यहां पर उसके बाद आप इसे रखेंगे taxable और यहां पर आप उसकी value देंगे percentage के अंदर तो यहां पर मैं दे देता हूँ उसके उपर माल लीज़े 12% का tax लग रहा है simple आप इसको enter करके save कर देंगे तो हमारा group तयार ह हो गया group के बाद अब हमें units create कर नहीं है तो सबसे पहले units में चले जाते हैं यहां पर हम ले लेते हैं mt यानि metric ton और उसके बाद यहां पर इसकी full form लिख देते हैं और उसके बाद enter pass करके यहां पर ले लिज़े metric ton और उसके बाद हम इसे enter करके simple save कर देते हैं save करने के बाद आपको scap करना होगा फिट से पीछे आना होगा और यहां पर आपको stock item create करना है तो stock item ले लीते हैं जैसे माली चैमने ले लिया timber product या timber item और इसके बाद यहां पर इसको हम under of डाल देंगे timber के यहां से ले लेंगे empty metric ton और यहां पर आपको justy का कोई भी option नहीं entry pass करनी है तो entry pass करने के लिए हमें जाना पड़ेगा vouchers के अंदर vouchers में जाने के बाद आपको अपने keyboard से press करना होगा F9 यानि purchase purchase के अंदर जाने के बाद आपको अपना supply invoice number देना होगा जो भी supplier आपको invoice number देता है वो number आप यहां पर मालीजे fill कर देंगे fill करने के बाद आप यहां पर उसकी date रखेंगे यानि 1st April 2021 को हम इसकी purchasing कर रहे हैं और इसके बाद यहां पर हम ले रहेंगे party का नाम यानि one industries से हम आप लेंगे purchase लेने के बाद यहां पर आपको जो भी item था वो item यहां पर slack करेंगे आप और यहां पर आपको इसकी quantity देनी होगी मालीजा 100 पीस की quantity है और यहां पर हम ले लेते हैं like 400 इसका price है और अब आप देखेंगे 40,000 का आपका total amount यहां पर शो हो गया आपको नीची आ जाना है एक बार और एंटर प्रेस करना है और यहां पर अब हमें taxation यूज करना है तो taxation के लिए हम यूज करेंगे यहां पर alt c यानि एक लेजर क्रेट करना पड़ेगा मुझे cgst का तो cgst का मैं एक लेजर क्रेट कर लेता हूं जिसको अंदर डाल दूँगा duties and taxes के duties and taxes के अंदर डालने के बाद आपको यहां से लेना है gst, gst लेने के बाद आपको यहां से लेना है central tax और यहां पर आपको कुछ भी छिडखानी नहीं करने, simple enter करके save कर देना, आप देखेंगे आपका cgst आपके सामने show हो गया, इसके बाद आपको alt c वापस करना है और एक लेज इसके बाद आपको enter करना है और यहां पर एक tax और include करना है आपको तो यहां पर हम space use करेंगे, space use करने के बाद जिसका laser हमने पहले से ही बना रखा था, tcs on purchase का हम यहां पर tcs on purchase ले रेंगे, तो आप देखेंगे 0.10% का आपका 45 रुपीज यहां पर show up हो गया, आप देखें आपका सब total होगा, उसके ऊपर आपका यह tax include हो जाएगा, लग जाएगा, इसको आप control हे करके save कर दीजे, तो यहां पर यह हमारा tax include हो गया, मैं आपको यहां पर roundup भी बता देता हूँ, कि अगर आप roundup का use करना चाहें, तो वो किस तरह से कर सकते हैं, इसके लिए आपको यहां पर फिर से alt c press करना होगा, यहां पर आपको एक laser बनाना होगा, roundup का, तो roundup का laser create करने के बाद आप इसे डाल दीजे, indirect expense के अंदर, जो हमारा roundup होगा, वो indirect expense होगा, और यहां पर आपको क्या करना है, उससे बताना है, कोई discount है, या कोई invoice rounding है, तो हम यहां पर लेंगे और उसकी जो rounding limits है, वो 1 रखनी है, और simple आपको enter करके save कर देना है, तो आप देखेंगे, आपका rounding method यहां पर कुछ भी show नहीं हो रहा, क्या करेंगे, हम यहां पर price को change कर देते हैं, यहां पर जो price है वो ले लेता हूँ 400.3 पैसा, अब आप देखेंगे, आपका round method था, वो यहां पर काम कर गया, तो 40 पैसे का इसने round up ले लिया, और उसके बाद आपको simple इसे enter, enter करके save कर देना है, तो यह था हमारा TCS on purchase, अगर आप TCS को applicable करना चाते हैं, purchase के अंदर, तो आप इस तरह से purchasing use कर सकते हैं, इस तरह से आप TCS अपने purchase invoice के अंदर लगा सकते हैं, अब म प्रेस करिए, alt plus P, alt P press करने के बाद आप देखेंगे आपका current यहां पर show हो रहा है, आप enter प्रेस करिए, और enter प्रेस करने के बाद आपके सामने तीन option आगए, तो हम यहां पर preview पे click करते हैं, alt Z press करते हैं, इसके बाद आप देखेंगे आपका जो TCS का invoice था, आपके सामने यहां पर represent, पीछे आने के बाद आपको जाना होगा vouchers के अंदर, वाउचर में जाने के बाद आपको यहां पर confess करना होगा F8, F8 cancel करने के बाद यहां पर आपको एक party का नाम लेना है, तो मैं यहां पर alt C कर देता हूँ, मैं ledgers को यहां पर directly create करऊँगा, तो alt C करने के बा आपको अभी इसको applicable करना है और यहां पर applicable करने के बाद आपको इसको बताना होगा कि यह बंदा है कौन यह कोई association of person है कोई company है कोई society है क्या है तो यहां पर हम ले लेते हैं simple company resident और यहां पर आपको simple enter करना है enter करने के बाद अब आपको यहां पर क्या करना है regular रखना है यहां पर आप कुछ भी रख सकते हैं आप अपने हिसाब से और यहां पर आपको party का जेस्टी number डालना है इससे पहले आपको यहां पर उसका state change कर देना है तो मैं यह जो selling करूँगा वो out of state sale करूँगा मालीजे मैं गोवा में sale कर रहा हूँ तो यहां पर जो हम जेस्टी number डालेंगे वो गोवा का जेस्टी number डालेंगे तो यहां पर मैंने गोवा का जेस्टी एक random number ले लिया है जैसे इसके बाद आप enter करके नीचे आ जाईए और इसको save कर दीजे यहां पर भी आपको enter करके save कर देना है औ पर GST को applicable ही रखना है यहां पर इसकी set alter GST detail को नो ही रहने देना है यहां पर रखना है और यहां पर आपको अपने TCS को define करना होगा कि आछ цен आकर में है गया है तो यहां पर आपको space use करना है यहां पर रखना है用這裡 के आपको उसका section देना होगा, तो इसका जो section है हमारा, वो है 206C, और उसके बाद आपको यहाँ पर payment code अगर आपके पास है, तो fill कर सकते हैं, otherwise आप इसे blank छोड़ सकते हैं, अब आप देखेंगे आपके सामने का option है, rate of individual HUF, यानि इसका rate क्या होगा, तो rate इसका जो है, वो 1% है और 1% के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, without pen के लिए क्या percentage होगी, तो इसके लिए भी माल लीज़े, 1% ही rate है, जो भी rate होगा, वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर define करेंगे, और यहाँ पर आपको simple enter करके save कर देंगे, save करने के बाद आप यहाँ पर आपको अपने items create करन और यहाँ पर आपको alt c करना है, और यहाँ पर आपको उसका group बनाना होगा, तो मैं यहाँ पर इसका group बना लेता हूँ, scrap, और उसको primary में डालते हुए, यहाँ पर आप धियार लखेंगे, आपको gst detail yes करानी होगी, और gst detail yes कराने के बाद यहाँ पर आपको उसका description लिखन आना है, और यहाँ से आपको लेना है taxable, और यहाँ पर निचा आने के बाद आपको उसका rate देना है, gst detail जो भी rate होगा, तो मैंने दे दिया 18%, और उसके बाद मैं simple इसको enter करके save करते हूँ, यहाँ पर आपको ले लेना है empty, यानि metric ton, अगर आपका units create ना हो, तो alt c करके यह 100 metric ton, अब आप देखेंगे आपका जो stock था, वो negative stock शो हो रहा है, क्योंकि आपने stock के अंदर कोई भी value नहीं दी थी, अगर आप यह value देना चाहते हैं, तो आपको simple वापस अपने items पर आना होगा, और यहाँ पर आप देखेंगे opening balance के अंदर आपको quantity दे दे नहीं है, त अब मैं इसको यहाँ पर sale करूँगा, तो 100 piece मैं इसको sale कर देदा हूँ, तो मा लेजे 500.21 पैसा, इतने का मैं sale करूँगा, इसके बाद मैं इसे enter करूँगा, enter करने के बाद आप देखेंगे, आपका minus में जो stock दिखा रहा था, वो नहीं दिखा रहा है, अब आपको simple नीच और यहाँ पर आपको TCS को नहीं छेड़ना, आपको simple enter करके save कर देना, आप देखेंगे, आपका IGST यहाँ पर आपके सामने show up हो गया, और यहाँ पर हमें एक ledger और लेना होगा, तो यहाँ पर हमें इसे alt C करेंगे, alt C करने के बाद यहाँ पर एक ledger create कर लेते हैं, मा लिज यहाँ पर आपको simple enter करना है, और आपको इसको round में देना है, तो space दबाईए, यहाँ पर हमने round up का ledger पहले ही बना रखा था, इसे आप enter कर दीजे, तो यहाँ से आप देखेंगे, इसको उसने round up कर दिया, और आपको simple enter करके इसको save करा देना है, इस तरीके से, save करने के बा current पर enter करिए और यहाँ से ले लिजे preview, preview लेने के बाद alt z press करिए और आप देखेंगे आपका जो invoice था, यहाँ पर generate हो चुका है, आपका जो total scrap product था वो, उसका price, उसकी total quantity, उसका total price, round up, TCS, IGST, प्लस उसका यहाँ पर आप देखेंगे, hsn code, उसका hsn code के साथ उसकी value, percentage, कितन कुछ आपके सामने यहाँ पर show up हो गया, तो यह था हमारा TCS, अगर वीडियो आपको पसंद आए, तो हमारे चैनल को like कीजेगा, subscribe कीजेगा, और अपने सभी दोस्तों में share कीजेगा, नमशकार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज मैं आपको बताने वाला हूँ, टेली प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर अपना state slack कर लीजिए, तो हम ले लेते हैं Delhi, और बाकी further detail अगर आप fill करना चाहें, तो fill कर सकते हैं, हम simple इसको control A करके save कर रहे हैं, और इसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक dialogue box और open होगा, इसको भी आपको simple control A करके save कर देना है, save करन प्रेस करने के लिए आप अपने keyboard से प्रेस करेंगे F9, F9 प्रेस करने के बाद यहाँ पर हम raw material को purchase कर लेते हैं, purchase करने के लिए यहाँ पर supplier invoice number डाल दीजे, जो भी आपका invoice number है, तो हम fill कर लेते हैं, और enter प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर date दे सकते हैं, जो भी जिस date पर आप माल को purchase कर रहे हैं, और यहाँ पर आपको party का name देना होगा, तो आप देखेंगे हमारे पास कोई भी ledger create नहीं है, तो हम directly यहाँ पर ledger create करेंगे, तो इसके लिए आप जा सकते हैं, इस create वाले option पे, और यहाँ तो फिर यहाँ पर press कर सकते हैं, alt plus C, तो हम यहाँ पर create क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पाद यहाँ पर एक party का laser बना लेते हैं, जैसे मैं बना लेता हूँ, Mohan Corporation, जिससे मैं goods को purchase करूँगा, इसे अंडर डाल दूँगा, सिंटी क्रेडर के, और इसके बाद आपको simple enter, enter करके इसको save कर देना है, यहाँ पर भी आप इसे enter, enter करके save कर देना है, यहाँ पर आपको एक laser और प्रेट करना है, purchase का, और इसको आप अप अडर डाल दीजे, purchase account के, और यहाँ पर आपको इसे not applicable रखना है, GST detail को आपको आपको अपको अपली रखना है, यहाँ पर आपको ले लेना है goods, और simple आपको इसको भी enter करके save कर देना है, save कर यहाँ पर आप इमें items चाहिए, तो हमें items कौन कौन से purchase करने है, तो इसके लिए चले जाते हैं अपने list के ऊपर, और हमें यह material चाहिए computer को बनाने के लिए, तो यहाँ पर हम सबसे पहले लेते है motherboard को, तो मुझे सबसे पहले motherboard चाहिए, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपने keyboard से press करना है, Alt-C, Alt-C press करने के बाद, यहाँ पर आप motherboard लिख दीजिए, motherboard लिखने के बाद आपको इसे enter press करना है, अब यह हमारा raw material है, इसलिए हम इसको primary के अंदर डालेंगे, और यहाँ पर आपका यह जो motherboard है, वो किस units के अंदर मिलता है, तो यहाँ पर आपको फि pieces या packs के अंदर ले सकते हैं, जो भी लेना चाहें, तो हम ले लेते हैं इसे pieces के अंदर, और उसे simple enter करके save करते हैं, save करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर एक option और हमारा show हो रहा है, additional details के अंदर, set components BOM, यानि की bill of material, यह वाला option आपके सामने अगर show ना हो, तो आप यह कराना है, तो यहाँ पर हमने इसे पहले से yes करा रखा है, अगर आपने yes ना कराया हो, तो इसे yes कराएंगे आप लो, और इसे control A करके हम save कर देंगे, तो अभी फिलाल हमें इसकी जरुरत नहीं है, हम इसे no रखेंगे, और यहाँ पर अगर आप GST detail को apply cable करना चाहें, तो कर स quantity देख लेते हैं, quantity हम 100 pieces purchase कर रहे हैं, तो चले जाते हैं वापस अपनी tally के अंदर, और 100 piece दे देते हैं, और इसके बद यहाँ पर इसका rate क्या है, तो इसका rate है हमारा 3250 रुपे है, तो यहाँ पर हम ले लेंगे 3250 रुपे एंटर पैस करेंगे, तो आप देखेंगे आपका total amount include हो गया, यानि calculate करके आपके सामने show हो गया, आपको simple enter press करना है, और यहाँ पर आपको दूसरा item लेना है, तो हमारा जो दूसरा item है, वो हमारा intel का CPU यानि processor, हम इसको यहाँ से copy करेंगे, आप simple इसे copy भी कर सकते हैं, और चाहें तो यहाँ पर इसे type भी कर सकते हैं तो यहाँ copy करने के बाद हम यहाँ पर अपने keyboard से press करेंगे alt c, और यहाँ पर उसको paste कर देंगे, यहाँ आप चाहें तो यहाँ पर type कर सकते हैं, आपको enter press करना है यहाँ पर और इसको भी enter off डाल देना है primary, क्योंकि आपका raw material है, और यहाँ से हम देंगे इसको pieces के अंदर, और यहाँ पर भी आपको bone को रहने देना है, इसको अभी कुछ भी छेड़ खानी नहीं करने हैं, आपको simple enter करके save करते हैं, इसी तरीके से आप इसकी quantity जो है, वो purchase करेंगे, माल लिज़ 100 pieces हम purchase कर रहे हैं, इसका जो price है, तो price हम देख लेते हैं, इसका price का है, तो इसका price है 1200 तो यहाँ पर हम दे लेते है 1200 रुपे और enter paste करेंगे, enter paste करने के बाद अब हमारा जो तीसरा item है, वो है हमारा cabinet, तो हम यहाँ cabinet को select करते हैं, यहाँ पर पर alt see करेंगे, और यहाँ पर cabinet को paste कर देंगे, enter paste करेंगे, यहाँ पर इसको भी हम primary के इंदर डालेंगे, यहाँ से pieces ले लेंगे और simple enter, enter करके आपको इसको भी save करा देना है, यहाँ पर इसकी quantity डाल दीजिए, तो हमने ले लिया 100 pieces, और इसका जो price था, वो price था 1000 रुपीज, तो यहाँ पर हम ले लेते है 1000 रुपीज, और इसके बाद enter paste करेंगे, और नीचे आ जाहिए, इसके बाद फिर से alt प्रेस करेंगे, और यहाँ पर हमना next item ले लेते हैं, तो next item हमारा RAM है, यानि random access memory है, तो हम इसको भी यहाँ पर type कर लेते हैं, enter press करेंगे, इसको primary में डालेंगे, same उसी तरीके से as it is pieces में डालेंगे, और enter enter करके हम इसको save कर देंगे, save करने के बाद यहाँ पर इसकी quantity डाल 200 थी, यानि एक CPU के अंदर, यह दो pieces लगीगा, तो 200 की quantity हम इसे purchase कर रहे हैं, इसका जो price है, वो price है 1200 रुपे, पर piece का, तो हम यहाँ 1200 रुपे ले लेते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, इसका भी calculation हो गया, नीचे आजाए, नीचे आने की बाद अब हमें लेना है Sata cables, तो इसकी 200 quantity थी, इसका जो पर piece था, वो 50 rupees पर piece था, तो आप देखेंगे, इसका भी calculation हो गया, और आप simple इसे enter करके save कर दीजे, अगर आप यहाँ पर GST का use करना चाहें, तो आप यहाँ पर GST लगा सकते हैं, GST के बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बता रखा है, कि आप GST के स्टरह से यूज कर सकते हैं, आप Central Tax के स्टरह से यूज कर सकते हैं, State Tax के स्टरह से यूज कर सकते हैं, और Interstate के स्टरह से यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ अगर आप Roundup का यूज करना चाहें, तो पिछली वीडियो में मैंने Roundup के बारे में भी आपको बता रखा है यहां पर आप चाहें तो round up का भी use कर सकते हैं, तो हम इसे simply purchase कर रहे हैं, तो हम इसे सिर्फ enter enter करके save कर देंगे, यहां पर आपके सामने evable का option है, तो हम इसकी जूरत नहीं है, हम इसे सिधे enter enter करके save कर देंगे, सेव करने के बाद हम इसे entry को यहां से करा देते हैं, पास, और हमारे stock में इतना item purchase हो जूप है, तो हम एक बार scrap करके पीछे चले जाते हैं, पीछे जाने के बाद balance sheet में आ जाते है, balance sheet के अगर हम देखेंगे, तो हमारे पास current assets है, वो closing stock के अंदर अगर हम देखेंगे, तो यह show up हो गया, अब हम यह जो items हमने purchase किया है, इसी item का हम एक manufacture करेंगे, एक CPU तयार करेंगे, यानि एक तरीके से computer तयार करेंगे, तो उस machine को तयार करने के लिए, अब हमें क्या है, अपने keyboard से scap करके पीछे आना है, इसके बाद आपको जाना है create वाले option पे, create वाले option पे जाने क यहां से आपको जाना है, watcher types के अंदर, watcher types के अंदर जाने के बाद एक नया voucher हम लोग create करेंगे manufacturing के नाम से, तो यहां पर हम manufacturing के नाम से एक नया voucher create कर लेते हैं, और इसके बाद इसको enter करके हम इसे डाल देंगे stock journal के अंदर, और इसके बाद आपको ध्यान रखना है, जो journal voucher था, वो create हो चुका है, अब आपको इस cap करके पीछे आना है, इसके बाद हमें जाना है, वापस create वाले option पे, create वाले option पे जाने के बाद, अब हमें जाना है stock item वाले option पे, फिर से, और यहां पर हम जो भी चीज create कर रहे हैं, उसका नाम देंगे, तो हम जो create कर रहे है वो create कर रहे हैं, computer assemble, यानि हम computer को assemble कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर लिख देंगे computer assemble, computer assemble लिखने के बाद आपको enterprise करना है, और इसको भी under of primary दे देना है, primary देने के बाद यहाँ पर भी आपको pieces लेने लेना है, अब आपको use करना है, bomb वाले option को, यानि इस वाले option को आप क्या कर ना होगा कि आप क्या असेंबल कर रहे हैं तो मैं दे दे रहा हूँ यहाँ पे computer कि मैं एक computer असेंबल कर रहा हूँ यहाँ पर आपको enterprise करना होगा अब यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option है unit of manufacturing तो यहाँ पर आपको रखना है one और one रखने के बाद आपको यह बताना है कि एक piece के अंदर यहाँ एक computer के अंदर कितने कितने raw material से आपर use होंगे तो माल लीजे कि हम cabinet की अगर हम बात करें तो cabinet एक अगर हम piece तयार करते है computer का तो उसके अंदर cabinet जो use होने वाला वो एक piece use होगा उसी तरीके से अगर हम CPU की बात करें तो CPU भी हमारा एक piece होगा उसके बाद अगर हम motherboard की बात करें तो यह भी हमारा एक piece होगा लेकिन RAM जो लगाएंगे हम लोग 2 RAM लगाएंगे और इस तरीके से SATA cable जो लगाएंगे वो भी हम 2 लगाएंगे दो लगाने के बाद यानि जितना भी raw material है आपका एक piece को बनाने में जितना भी raw material आपका खर्च होगा वो आपको यहाँ पर पहले define करना होगा और इसके बाद आपको इसे enter करके save करने के बाद आपको simple यहाँ पर भी enter इंटर करके इसको save करदेना है तो ये काम हमारा complete हो चु तो आपके सामने दो options आजाएंगे, सबसे पहला option आएगा आपका stock journal का और दूसरा option आएगा आपका manufacturing का तो हमने जो manufacturing का voucher प्रयार किया था, हम इसमें चले जाएंगे, हम इसको select करके enterprise करेंगे enterprise करने के बाद आपके सामने manufacturing का जो voucher था, वो यहाँ पर open हो जाएगा अब यहाँ पर आप देखेंगे name of product, यानि आप किस product को manufacture कर रहे हैं, वो यहाँ पर आपको select करना है तो आप अपने keyboard से यहाँ space दबाईए और यहाँ से हम ले लेंगे computer assemble, यानि हम computer को assemble कर रहे हैं यानि 50 pieces का manufacturing कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर 50 pieces ले लूँगा, यानि 50 computer ले लूँगा, enterprise करूँगा इसके enterprise करते ही आप यहाँ पर देखेंगे, यह वहाँ पर automatically उसको calculate कर लेगा, यानि कि cabinet जो use होगा इस 50 pieces के अंदर, यानि 50 computer जब आप बनाएंगे, तो जो cabinet use होगा, वो 50 piece होगा, जिसका price 1000 रुपे है, और यहाँ पर आपका जो खर्चा आएगा, वो 50,000 रुपे का आएगा total, इसी तरीके से अगर हम CPU की बात करें, तो CPU का quantity है, वो 50 pieces होगी, और इसके अंदर अगर आप दे आपका इसकी जो cost आएगी, वो 1,62,500 रुपे आएगी, उसी तरीके से हम बात करें, अगर RAM की, तो RAM हमारा 100 piece use होगा, यहाँ पर 100 piece इस वज़े से use होगा, क्योंकि हमने 1 piece के अंदर, यानि एक अगर हम computer तयार करते हैं, तो उसके अंदर हम 2 piece का use करेंगे, यानि 2 piece हम इस data cable की, तो यहाँ पर यह भी हमारे 2 pieces use होगे, पर piece के अंदर, इसके जो price हो 50 रुपीज है, उसकी जो total costing आएगी, वो 5000 रुपे आएगी, तो इसकी जो total costing आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने show up हो गई, 350 piece हमारा total यहाँ पर आप देखेंगे, quantity use हो रही है, जिसका total amount अगर हम बास करें तो 3,97,500 रुपे आपका total amount यहाँ पर आ रहा है, और अब आपको simple इसे enter करके save कर देना है, यहाँ पर अगर आप अपना scrap दिखाना चाहते हैं, तो यहाँ पर scrap दिखा सकते हैं, जिस भी item का scrap दिखाना चाहें, यहाँ से आप उसे scrap कर सकते हैं, तो हम य enter करके नीचे आजाएंगे, अब यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने option है, type of additional cost यानी इसको item को बनाने के लिए, आपकी जो extra additional cost लगी है, वो क्या-क्या लगी है, वो भी आप यहाँ पर add कर सकते हैं, जैसे माली जै अभी हमने जो इसको manufacture किया है, इसकी per piece अगर हम बा पर piece यहाँ पर पड़ेगा, यानी जो भी हम computer को manufacture कर रहे है, उसका एक piece की अगर हम बात करें, तो यहाँ पर 7950 रुपे का हमें एक item manufacture हो करके पड़ेगा, तो अब यहाँ पर जो हम additional cost को add करेंगे, तो उसके हिसाब से यहाँ पर इसकी cost और जादा बढ़ जाएगी, तो चल expense का, और यहाँ पर labor expense को डाल देंगे, हम लोग indirect expense के अंदर, और simple इसको control ही करके save करा देंगे, यहाँ पर आप इसकी percentage डाल दीजे, यानी कितने percent का आपका labor expense हुआ है, तो माल लिजे 5% का हमारा labor expense हुआ है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर इसकी जो total costing थी, 19,875 रुपे आ गई, यानी 50 पीस को बनाने के लिए जो labor है, उसने 5% का expense लिया है, यानी 5% हमसे extra पैसा लिया है, तो उसका पैसा जो यहाँ पर automatic calculate होकर कि आपके सामने show up हो गया, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपका जो total amount था, यहाँ पर increase हो गया, 8,347 रुपे, इसके लाबा अग कोई और other expense है, जो आपने इस product को बनाते समय, expense किया है, तो वो भी आप यहाँ पर add कर सकते हैं, तो मैं एक expense और add करके आपको दिखा देता हूँ, जैसे मेरा लगा है, electricity bill का expense है, तो यह भी मैं direct expense के अंदर डालूँगा, और इसको अगर आप चाहें, तो percentage के अंदर ना डाल करके आप चाहें, तो यहाँ पर rate की according भी दिखा सकते हैं, यानि, तो यहाँ पर हम सीधे amount लिख करके मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे माल लीजे, मैंने दिखा दिया, कि मेरा 1200 रुपय का total बिजली का bill खर्च हुआ है, इस item को create करने में, तो मैं simple इस enterprise करूँगा, enterprise कर आप देखेंगे, यहाँ पर आपका amount और ज्यादा increase हो गया, 8370.50 पैसे का मेरा यह जो पर piece है, वो पढ़ेगा, तो यहाँ पर अगर आप narration लिखना चाहें, तो अपनी narration को लिख सकते हैं, यहाँ पर हम सीधे इसको enter करके save करा देगे, तो यानि हमारा जो item था, वो manufacture हो चु हमें माल खरीद रखा है, पहले से इतना पैसा हमें अपने syndicator को देना है, और यहाँ पर आप देखेंगे, आपकी जो current assets है, वो इतने की आ गई है, इस पर हम enterprise करेंगे, enterprise करने के बाद इस पर वापस enterprise करिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपका जो हमने computer assemble किया था, 50 piece जिसकी cost है, आट हजार तीन सो एकतर रुपे पचास पैसे, यानि आट हजार तीन सो एकतर रुपे पचास पैसे का हमारा जो cost है, वो computer का cost पढ़ रहा है, और यह total amount calculate हुआ हमारा 50 piece का, वो 4,18,575 रुपे यहाँ पर show हो गया, तो हम इसको 10,000 रुपे के हिसाप से sale करेंगे ताकि हमें भी profit होना चाहिए, और उसके बाद अब क्या करेंगे, इस cap करेंगे, पीछे आने के बाद अब चले जाएंगे सीधे अपने vouchers के इंदर और यहाँ पर press करेंगे F8, F8 टेस्स करने के बाद मैं इस item को sale करके आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको लेना ह यहाँ पर आपको ले लेना है, create option और यहाँ पर आपको फिर से create करना है एक नया laser यानि sales account का और उसके बाद यहाँ पर ले लिजे sales account, sales account लेने के बाद यहाँ पर आपको इसे not applicable रखना है, control A करना है, control A करने के बाद space दबाई है, यहाँ से ले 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 लेंगे, यहाँ से ताकि मुझे profit हो, इसके बाद मैं इसको enterprise करूँगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे, 5 लाग का हमारा item total sale हो रहा है, इसको हम enterprise करेंगे, enterprise करने के बाद यहाँ नीचे आजाएगे, नीचे आने के बाद अगर यहाँ पर आप GST यूज़ करना चाहें, GST के बारे में मैंने पिछली वीडियो में आपको बता रखा है, आप वहाँ से इसे देख करके, अगर आप यहाँ GST एड़ करना चाहें, तो आप अपने हिसाब से add कर सकते हैं, मैं इसको simple enter करके save करूँगा, और enter करके save करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, कि हमारे जो closing stock आपके सामने show हो रहा है, 3,97,500 रुपए का, यानि इतने का item अभी हमाने पास और भी बचा हुआ है, हमने जो item create किया था, वो आधा item create किया था, इसमें हम enter press करेंगे, enter press करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर इतने item अभी आपके पास बचे हुए है, इनको और आप manufacture कर सकते हो, scrap करके पीछे आजाईए, बाकी जो था हमारा item, वो हमने sale कर दिया है, 5,00,000 रुपए का, आप इसके बाद स्क्राइब करके पीछे आजाईए, यहाँ पर आजाईए, आपने profit and loss के अंदर, profit and loss के अंदर आने के बाद यहाँ पर अपने keyboard से press करें, alt F1, alt F1 press करन है, इसके बाद आप देखेंगे, इसके अंदर आपने जो भी item purchase किया था, और उसके अंदर sale करने के बाद जो net profit आपको हुआ है, वो 1,25,00 रुपए का net profit हुआ है, तो यह था हमारा manufacturing voucher की entry, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो चैनल को like कीजेगा, subscribe कीजेगा है, यानि कि grocery का कुछ item लिया हुआ है, जब भी आप किसी store या shop से कोई भी goods purchase करते हैं, तो आपको तरह तरह के discount दिये जाते हैं, उसे हम किस तरह से अपने invoice के अंदर दिखाएंगे, उसी को pose invoice का आ जाता है, जैसे आप देखेंगे, यहाँ हमारे पास कुछ grocery के items हैं, और उ हाँ पर 500 रुपे का अलग से discount दिया जाएगा, यानि यह जो आपको discount पर items पर दिया जा रहा है, उसे छोड़कर उसके अलावा आपको 500 रुपे का अलग से discount और दिया जाएगा, तो इस तरीके का जो भी invoice हमारा तयार किया जाता है, उसे कहा जाता है point of sale, यानि pose invoice, तो चलि ले जाते हैं, हम लोग अपनी tally prime के अंदर, और यहाँ पर हम एक नई company create कर लेते हैं, pose के नाम से, यानि point of sale के नाम से, आप enter करके यहाँ पर अपना state select कर लीजे, और यहाँ पर अगर आपको further detail fill करनी है, तो आप अपनी further detail fill कर लीजेगा, मैं इसको simple control A करके save कर दे रहा यहाँ करने के बाद आपको simple control A कर देना है, यानि इसको save कर देना है, save करने के बाद आप देखेंगे, हमारी company create हो चुकी है, यानि gateway of tally पर हम लोग आ चुके हैं, अब हमें सबसे पहला जो काम करना है, वो क्या करना है, आपको जाना है, create वाले option पे, और यहाँ से आपको एक नया voucher create करना होगा, post invoice के नाम से, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, POS post invoice और उसके बाद enter press करिए, enter press करने के बाद अब यह post invoice होता गया है, तो यह basically हमारा एक तरीके का sale होता है, तो इसे enter of darling हम लोग sales account के, और इसके बाद आपको simple enter, enter करके यहाँ से नीचे आ जाना है, अब आपको आना है इस वाले printing वाले option पे, इस printing वाले option में सबसे पहले आप देखेंगे लिखा हुआ है, print voucher after saving, यानि जब भी किसी shop पे आप कोई भी बिल बनाओगे, बिल बनाने के बाद जैसी आप उसे save करने जाओगे, तो सबसे पहले आपका जो बिल होगा, वो print करने के लिए आप से notification मांगेगा, तो इसे हम यहाँ पर करा लेते हैं yes, क्योंकि इसकी जरुरत हमें shop पर होती है, इसके बाद जाते हैं यहाँ पर use for post invoicing, क्या आप post invoicing का use करना चाहते हैं, तो हमें यहाँ पर इसको yes कराना होगा, yes करने के बाद आप आप देखेंगे, आपक पर लिख सकते हैं, अपने bill के ओपर, अपने invoice के ओपर उसे print कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, thanks for purchase, और दूसरा message मैं लिखूँगा, visit again, तो यहाँ पर आप अपने इसाब से जो भी message देना चाहें, अपने customer को यहाँ पर दे सकते हैं, इसके बाद हम यहाँ पर enter press करेंगे, अब आप देखेंगे, यहाँ पर एक option है, आपके पास default title to print, यानि आप यहाँ पर एक ऐसा title दे सकते हैं, जो आपके हर एक invoice के अंदर print होगा, तो यहाँ पर दे देते हम, excel, store, तो यह मैं चाहता हूँ, हर एक invoice के ओपर यह print हो, इसके बाद नीचे आ जाए आप यहाँ पर आप देखेंगे, set alter declaration, यानि कि यह declaration होती क्या है, तो यह declaration होती है, आपने देखा होगा, हर एक invoice के ओपर एक declaration होती है, कि जैसे आप example के तौर पर माल लीजे, कि अगर आपने कोई goods महाँ से purchase किया, और उसका change करने का time period, इतने दिन से इतने दिन तक है, या इस time से इस time तक आप उसे exchange कर सकते हैं, उसे change कर सकते हैं, तो जो भी time and condition आप अपने bill के ओपर लगाना चाहते हैं, तो वो यहाँ पर आप declaration में आदे देंगे, यहाँ पर पहले से ही एक declaration लिखी हुई है, आप इसे change करना चाहें, तो यहाँ से change कर सकते हैं, हम इसे यही रह प्रियार करने हैं, टो यह सारी की सारी चीज़ें, मैं आपको on the sport, डिरेकली बताऊंगा, कि आप डिरेक्ट किस तरीके से, इस तरीके से, प्रियेट कर सकते हैं, तो यह ज़्यादा इजी होता है, अगर कोई भी अगर आप entry पास करने हैं, तो उस entry के अंदर अगर डिरेक्ट वहाँ पर ledger create करेंगे, तो वह ज़्यादा आपके लिए easy रहेगा, तो मैं मुझे यह option ज़्यादा बेटर लगता है, तो इसलिए मैं आपको इसी तरीके से बताऊंगा, तो यहाँ पर हम चले जाते हैं, सीधे vouchers के अंदर, vouchers के अंदर जाने की बाद अब यहाँ पर हमें इसके बाद आपको simple enter, enter करके save कर देना है, इसमें कोई भी detail आपको अभी fill नहीं करनी है, अगर आप fill करना चाहें उसकी further details तो आप fill कर सकते हैं, यहाँ पर भी आपको simple control A करके save कर देना है, save करने के बाद आप यहाँ पर create वाले option पर जाएंगे, create वाले option पर जाने के बाद यहाँ पर आपको enter press करना होगा, यहाँ पर आपको एक ledger create करना है, sales account का, और यहाँ पर आप इसे डाल देंगे, sales account के अंदर, और यहाँ पर आपको कुछ भी share खानी नहीं करनी, simple enter करके आपको इसको save कर देना है, यहाँ पर type of supply के अंदर आप goods रखेंगे, और control A करके इसक हमारे पास तब से पहला item है, वह है oil, तो हम यहाँ पर oil को copy करते हैं, आप चाहे तो यहाँ पर directly इसको type भी कर सकते हैं, हमने oil को copy कर लिया, oil को copy करने के बाद आप नीचे आजाएगे, अगर आप इसकी description को add करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप अपनी description को add कर सकते हैं, हम symbol इसे enter करके save करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे आपका under of यानि एक oil आखिर है क्या चीज़ तो हम यहाँ पर इसे all c करेंगे यहाँ पर आपको एक और under of group तयार करना होगा तो यहाँ पर हम ले लेते हैं grocery और grocery लेने के बाद आपको simple इसे under of primary दे देना है यहाँ पर आपको अभी GST अगर आपली केबल नहीं करनी simple आपको enter करके save कर देना है जो भी लगा होता है वो grocery items पर पहले सही लगा होता है तो यहाँ पर आपको simple इसे enter करके save कर देना है save करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने units का एक option है यानि आपका यहाँ पर आप इसकी फुल फॉर्म लिख सकते हैं और उसके बाद आपको enter कर देना है और यहाँ पर आपको ले लेना है kilo liter और उसके बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option है number of decimal places यानि आप decimal place में कितने numbers रखना चाहते हैं तो यहाँ पर हम number of रखेंगे 3 इस वज़े से यहाँ पर रखेंगे कि जब भी हम कोई item purchase करते हैं जैसे माल लिजे आपने कोई भी goods purchase किया तो वो माल लिजे आपने 1 liter 500 grams something purchase किया तो जो 500 होता है वो decimal place के बाद की value होती है तो यहाँ पर अगर आप 3 digit रखेंगे तो आपका व यानि 2 liter शो करेगा तो इसलिए हम यहाँ पर round of figure जो रखेंगे decimal place रखेंगे वो 3 रखेंगे कि हमारा अगर माल लिजे हमारे पास कोई ऐसा item है जो 5 kilo 500 gram है 5 kilo 250 gram है तो यहाँ पर 5 kilo 250 gram आपका item शो होना चाहिए तो इसके लिए हम यहाँ पर decimal place 3 रखेंगे और enter करके इसे save कर और इसके बाद यहाँ पर आपको simple enter करना है और enter करके आपको बाहर आ जाना है यहाँ पर भी आपको कुछ भी शेडखानी नहीं करने simple enter करके इसको save कर देना है यहाँ पर आप description add करना चाहिए उसकी for the details अगर add करना चाहिए items की तो add कर सकते हैं simple इसको enter करके save कर देंगे quantity देख लेते हैं quantity कितनी purchase कर रहे हैं यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो oil है वह 5KLR है तो यहाँ पर हम वापस अपनी टेली प्राइम में जाएंगे और यहाँ पर देदेते हैं 5 enter press करेंगे तो 5KLR वो automatic ले लेगा अब इसका rate क्या है तो यहाँ पर rate देख लेते हैं तो इसका rate है वो 10 रुपे पर KLR है यानि किलो लिटर है तो यहाँ पर 70 रुपे देदेते हैं इसका price enter press करेंगे enter press करने के बाद आप देखेंगे यह directly हमारा नीचे की तरफ आ गया तो आपको एक बार backspace फिर से यूज करना है discount के लिए और discount हम देख लेते हैं इसके वापर discount कितना है तो discount 1% है तो यहाँ पर हम जाकर गे 1 type कर देते हैं और enter press कर देते हैं और इसके बाद आप हमारा एक item त्यार हो चुका है अब हमें दूसरा item त्यार करना है तो इसके लिए आप create वाले option पर click कर सकते हैं या फर यहाँ पर भी alt c कर सकते हैं तो यहाँ पर create पर click करने के बाद दूसरा item हम लोग देख लेते हैं तो दूसरा item जो हमारा wheat है तो इसको हम यहाँ से copy कर ले या paste कर लेते हैं इसके बद आप इसको under of किसके रखेंगे तो यह भी हमारा grocery item है तो इसके अंदर रखेंगे इसका जो unit है वो हमें मिलता है kilo के अंदर तो हम यहाँ पर चले जाएंगे create वाले option पर एक नया unit create करेंगे और यहाँ पर हम ले लेते हैं KGS यानि kilogram और यहाँ पर जो decimal place है इसको भी आप 3 रखेंगे और enter करके इसको भी save कर देंगे तो हमारा यहाँ पर weed का भी बन चुका है और इसको भी हम control ले करके save कर देते हैं यहाँ पर इसकी description देनी है कि इसकी क्या-क्या specifications है वो अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं बाकि हम इसको simple enter करके save कर र कर देंगे इसका जो price है वो कितना है तो इसको प्राइस है हमारा 20 rupees per kg है तो यहाँ पर हम वापस ट amendment चले जाते है और यहाँ पर price देaci है 20uche KGS, और discount कितना है, तो backspace दबा करके, वापस इसके दर discount हम लोग fill कर देते हैं, तो इसको बाद discount 3% का है, तो यहाँ पर हम दे देते हैं, 3% और इसके बाद जो नया item है, वो भी हम create कर लेते हैं, उसके बाद जो हमारा item है, वो है sugar, तो यहाँ पर हम sugar को यहां से copy कर लेते हैं, आप चाहे तो directly type भी कर सकते हैं, और sugar को यहाँ पर हम क्या करेंगे, और यहाँ पर paste कर देंगे, और enter press करने के बाद अब sugar क्या है, तो grocery item है, यह मिलता किसमें है, तो यह हमें मिलता है kgs के अंदर, और इसके बाद भी आपको simple enter enter करके, यहाँ पर save कर देना है, अब यहाँ पर description पर enter press करने के बाद, यहाँ पर आपको इसकी quantity डालने है, तो इसकी quantity है कितनी, तो 4.550 gram है, यहाँ टाल दीजे 4.550, यानि 4 kilo 550 gram हो गया हमारा, तो आप देखेंगे, यहाँ पर यह जो हमारा three number decimal place है, वो show up हो रहा है हमारा, तो यह importance है, यह आपको रखना पड़ेगा, इसके बाद आपको यहाँ पर enter press करना है, और यहाँ पर आपको अपना rate देना है, इसका rate actual में है क्या, तो rate देने के लिए आप चले जाएए, यहाँ पर हम देते हैं 32 रुपे पर केजी, और यहाँ पर देते हैं उसका discount, जो discount का हमारा वो 2% था, तो यहाँ पर हम 2% ले लेते हैं, और enter press करने के बाद एक नया item फिर से create कर लेते हैं, और नया item हमारा क्या है, तो नया item हमारा rice, तो rice को हम यहाँ से coffee करेंगे, वापस अपनी tally के अंदर जाएंगे, यहाँ पर राइस को paste करेंगे, enter press करेंगे, इसको भी हम primary के अंदर डालेंगे, यहाँ से grocery के अंदर डालेंगे, और यहाँ से हम ले लेंगे KGS, और यहाँ पर भी आपको simple enter, enter करके save करा देना है, description पर enter press करना है, तो यहाँ पर हमें इसकी quantity दे दे नहीं है, तो quantity देने के लिए वापस backspace दबाएंगे, और quantity देख लेते हैं, कितनी quantity है, तो quantity है हमारी 50 kilo 500 gram है, तो यहाँ पर हम ले ले लेते हैं, 50.500 grams, और उसके बाद इसका जो price है, वो कितना था, तो इसके price था 100 rupees per kg, इसपर enter press करेंगे, और backspace करके यहाँ पर इसका discount हम लोग दे देते हैं, तो इसका discount है 3%, तो यहाँ पर हम 3 दाल देते हैं, enter press करेंगे, enter press करने के बाद, हमारे items यहाँ पर add हो चुके हैं, items के add होने के बाद, आप देखेंगे, यहाँ पर quantity आ गई हमारी, यहाँ पर हमारा price आ गया, यहाँ पर इसके उपर कितना कितना discount है, वो आ गया, उसके हिसाब से यहाँ पर value को calculate करके, उसने यहाँ पर represent कर दिया, total amount हमारा जो आया है, वो 6,357.69 रुपीज आया हुए, तो यहाँ पर हमें एक round up का भी use करेंगे, तो round up, actual में काम क्या करेगा, round up करेगा, यह जो हमारी जो value है, याई 6,357.69 रुपीज है, तो यह जो point के बाद 69 है, याई पॉइंट के बाद 50 पैसे से उपर अगर या 50 पैसे के बराबर कोई भी value होती है, तो हम उसको 1 रुपा काउंट करते है, तो उसी को यहाँ पर यह क्या करेगा, round up करतेगा, तो यहाँ पर आपको alt c press करना है, यहाँ एक leisure पर clear करना है round up का, इसको डाल देना है आपको indirect expense के अंदर, और इसके बाद आपको यहाँ पर लेना है invoice rounding, और यहाँ पर आपका जो rounding method होगा, वो normal rounding होगा, और यहाँ पर rounding limit जो होगी, वो 1 होगी, और आपको यहाँ पर simple enter करके save करते हैं, अब आप देखेंगे, इस invoice के हिसाब से जो हमने यह goods purchase किया है, यहाँ पर जो हमारे पास एक condition थी, कि अगर आप 5000 का goods purchase करते हैं, तो 500 रुपए का अलग से आपको discount पूरे item के उपर दिया जाएगा, पूरे price के उपर दिया जाएगा, तो चलिए हम इसको भी यहाँ पर use करके देख लेते हैं, अगर आपको extra कोई discount और मिल रहा है, तो यहाँ पर enter pass करेंगे, आप एक laser और create करेंगे, अब Alt C करके किस चीज़ का discount का, तो यहाँ पर हम discount का एक laser create कर लेते हैं, और इसको डाल देंगे indirect expense के अंदर, और इसको आपको simple enter करके save करा देना है, save करने के बाद आप देखेंगे, यह by default आपका rate के उपर पहुँच जाएगा, आपको यहाँ पर rate के अंदर कुछ भी छेडगानी नहीं करने, आपको simple enter करना है, और यहाँ amount के उपर, यह जो total amount है, इसके उपर हमें 500 रुपए का discount देना, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले use करना होगा minus 500, और enter press करेंगे, तो आप देखेंगे, आपका 500 रुपए यहाँ पर less हो गया, यहाँ आपका जो amount बना वो 5,850 रुपए बन गया, 500 रुपए आपका यहाँ पर less हो गया, इसके बाद आपको enter press करना है, enter press करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे पास जो methods है, वो काफि सारे methods है, बिल को pay करने का, तो सबसे पहला method है आप देखेंगे, कि gift voucher है, अगर यह चीज़े आपके सामने show up ना हो, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने का option आता है, single mode payment का और multi mode payment का, जब हमें single mode payment पे click करेंगे, तो यहाँ पर आपके सामने सिर्फ एक mode payment आएगा, cash का, और अगर आप multi mode payment पे click करेंगे, तो आपके सामने काफी सारे option देदेगा payment करने का, तो हम multi mode का payment यूज़ करके इसकी payment करेंगे, तो सबसे पहले gift voucher है, gift voucher जैसे कि आप Amazon या Flipkart से हमें कोई vouchers मिलता है, जिसमें हमें कुछ percentage की छूट होती है, तो हम यहाँ पर उस gift voucher का मैं आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ, कि आप gift voucher का कैसे इस बिल के अंदर यूज़ कर पाएंगे, तो इसके अंदर आपको Alt C press करना है, एक लेजर T8 करना है, मालो हम Amazon का लेजर T8 कर रहे हैं, और इसको अंदर डाल दे रहे हैं, Cindy Debitter के, कि यह मिला किसको है, Cindy Debitter को मिला हुआ है, और control यह करके आप इसे save कर दीजे, आप देखेंगे, यहाँ पर जो gift voucher है, वो आपको कितना मिला है, तो हम दे देते हैं, यहाँ पर माली जाय में 300 का gift voucher मिला है, एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे, नेक्स्ट जो आपका mode of payment है, वो आपसे बोल रहा है, credit debit card से अगर आप payment करना चाहें, बाकी का amount तो यहाँ से आप pay कर सकते हैं, तो हम यहाँ आपर all-c press करेंगे, यहाँ आप एक लेजर create कर लेते हैं, SPI bank का, या जिस भी bank का आपका card हो, उसका लेजर create कर लीजे, एंटर प्रेस करिए और इससे डाल दीजे आप bank account के अंदर, bank account के अंदर डालने के बाद आपको पुरी bank की further details फिल करनी होगी, तो आप अपने card से कितनी payment कर रहे हैं, तो माल लीजे, मैं card से 5000 की payment कर रहा हूँ, बाकि जो amount है, वो मैं cash pay करूँगा, तो यहाँ पर दे देते हो, मैं 5000, और एंटर प्रेस करूँगा, यहाँ पर आपको अपने card का number देना होगा, तो जब भी आप card को swipe करेंगे, तो by default यह अपने आप number ले लेगा, तो हम यहाँ पर number टाइप कर लेते हैं, तो हमने यहाँ पर number टाइप कर लिया, randomly कोई भी number टाइप कर दिया, इसके बदद हम enterprise करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, अगर आप check से payment करना चाहते हैं, तो यहाँ पर check ले सकते हैं, तो बाकी जो amount है, वो हम cash के through payment कर रहे हैं, तो आपका method क्या है payment का, तो यहाँ पर आप रखेंगे cash, cash रखने के बाद interface करेंगे, enterprise करने के बाद, बाकी amount यहाँ देखिए, आपका show हो गया, पांसो औठावन रुपे आपको cash देना है, तो हमारे पास माल लीजिए, पांसो औठावन रुपे, पांसो रुपे तो हैं, मगर अठावन रुपे चेंज नहीं है, तो हम इसको दे देते हैं, 600 रुपे total 600 की payment करते हैं उसको, बाकी जो 42 रुपे होंगे, वो shopkeeper हमें return कर देटा, यानि कि जो 42 रुपे होंगे, वो हमें वापस मिल जाएंगे, अब इसको आपको narration अगर देनी है, तो यहाँ पर आप narration लेख सकते हैं, और आपको simple enter करके इसको save करते हैं, जब आप इसे enter करेंगे, save करने के लिए, तो आप देखेंगे, तो हमने वहाँ पर print वाले option को enable किया था, yes करा था, आपके सामने by default यहाँ पर, यह save होने से पहले, आपके सामने print का एक option देदेगा, directly अगर आप print करेंगे, तो आपका bill जो भी होगा, वो print in noise पे print हो जाएगा, हम पहले इसका preview देख लेते हैं, preview देखने के बाद, आप देखेंगे आपका यहाँ पर preview आगया, आपको अपने keyboard से press करना है, alt-z, alt-z press करने के बाद, आप देखेंगे आपके जितने भी items थे, वो यहाँ पर show up हो गए, आपकी quantity यहाँ पर show हो गई, आपका rate यहाँ पर show हो गया, discount के साथ यहाँ पर आप देखेंगे, किस item पे कितना कितना discount मिल है, आपको वो भी यहाँ पर show हो गया, total amount यहाँ पर by default calculate हो गया, round up भी आपके सामने यहाँ पर calculate हो गया, और इसके बाद जो हमने discount दिया था, 500 का वो भी यहाँ पर देखें, minus हो गया, और आपने किस-किस method से payment करिये, वो भी आपके सामने show हो रहा है, gift watch और हमने 300 का use किया था, 5000 हमने credit debit card से use किया था, credit debit card का यहाँ पर number भी देखें, show up हो रहा है, और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे, आपका बागी जो amount था, वो आपने cash के थूँ 600 पे किया है, जिसमें ब्यालेस रपर उसने आपको return कर दिया है, तो total amount यहाँ पर show up हो गया हमारा, और यहाँ पर आप देखेंगे, आपकी declaration जो यहाँ पर थी, वो आपके सामने show हो रही है, message के अंदर show किया था, thanks for purchase and visit again, और यहाँ पर आप देखेंगे, excel store, यानि यह जो आपका excel store है, यह हमने लिखा था, call titles के अंदर, तो आप देखेंगे, यहाँ पर यह भी show हो गया हमारा, तो यह थी हमारी post invoicing, यानि point of sale की invoice, आप point of sale को किस तरह से use कर सकते हैं, तो अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया, तो चैनल को like कीजेगा, subscribe कीजेगा, और अपने सभी दोस्तों में share कीजेगा, नमशकार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज मैं आपको बताने वाला हूँ, bill wise detail के बारे में, जिसमें आप देखेंगे, हमारे पास 4 method होते हैं, payment of adjustment के, जिसमें सबसे पहला हमारा method है, new reference, दूसरा है हमारा against reference, तीसरा है हमारा advance, और चौता है on account, तो अगर हम बात करें new reference की, तो new reference का use किया जाता है, आपका purchase entry और sale entry के अंदर, यहाँ पर आप देखेंगे, when you buy और sell goods from a party, अगर आप किसी party से, किसी goods को purchase या sale करते हैं, तो उस situation के अंदर हम use करते हैं new reference का, और इसके बाद अगर हम बात करें against reference की, तो यहाँ पर आप देखेंगे, when you transact against a party, यानि कि जिस party से आपने goods को purchase या sale कर रखा है, उस party को अगर आप payment करते हैं, या उससे पैसा receive करते हैं, तो उस situation में आपका use किया जाता है against reference, जिसका use आप purchase return और sale return के अंदर भी कर सकते हैं, इसके बाद अगर हम बात करें advance की, तो advance का use किया जाता है, अगर आप किसी party से advance पैसा ले लेते हैं, किसी goods के लिए, तो वो आपका use किया जाता है receive entry के अंदर, यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है when you receive money in advance from a party, इसके बाद अगर हम बात करें on accounts की, तो on accounts के अंदर payment entry होती है, when your payment is dishonored against, you impose extra penalty और charges, इसका कहने का सीधा मतलब यह है कि, मान लीजिए कि कोई party आपको payment करती है, by check के माध्यम से, तो आपको दो दिन बाद पता चलता है, कि वो आपका जो check था, वो dishonored हो गया, तो उस situation में आप उसके ओपर penalty लगा सकते हैं, चार्जिस लगा सकते हैं, उसकी entry हम पास करते हैं, payment entry के अंदर, जिसको हमें on accounts के अंदर रखना होता है, तो चलिए हम इसको practically use करके देखते हैं, टैली प्राइम के अंदर, वीडियो स्टार्ट करने से पहले, आप से निवेदन है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है, तो इसे सब्स्राइब कर ले, हम इसी तरह से आपके लिए bathroom वीडियो लाते रहेंगे, अब सबसे पहले हमें एक नई company create कर लेते हैं, bill, wise, details की नाम से, इसके बाद आप enter press करिए, enter press करने के बाद यहाँ पर आप state select कर लीजे, state select करने के बाद बाद बाकी further details आप feel कर लीजेगा, मैं से इसको simple enter करके save कर दे रहा हूँ, save करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक option आएगा, आपका enable bill wise entry, यह automatically by default tally prime इसको yes रखता है, तो हमें इसे yes रहने देना है, और उसके बाद हम इसे control A करके save करा देंगे, save करने के बाद, अब हम जाएंगे सीधे vouchers के अंदर, vouchers के अंदर जाने के बाद, अब इसके अंदर हम सबसे पहले new reference का use करके देखते हैं, इसके लिए आपको जाना होगा F9 यानि purchase voucher के अंदर, यहाँ पर हम किसी goods को purchase करेंगे, तो यहाँ पर अपने supply invoice number जो भी आप देना चाहें, वो दे सकते हैं, तो मैंने ले लिया 01, और enter press करने के बाद, यहाँ पर आपको जो भी date देनी है, वो date दे दीजिए, और यहाँ पर हम party का नाम ले लेते हैं, आपको alt C करना है, आपको इसे simple enter करके save करा देना है, और control A कर देना है, quick creation, इसके बाद यहाँ पर भी हम control A कर देंगे, और यहाँ पर भी control A कर देंगे, यहाँ पर आपको एक laser create करना होगा, purchase का, तो यहाँ पर हम purchase का एक laser create कर लेते हैं, purchase का laser create करने के बाद, आप इसे भी अंडर आफ डाल देंगे purchase account के अंदर और यहां पर आपको simple enter enter करके save करा देना है यहां पर आपको item का name देना होगा तो item के लिए भी आप यहां पर press करेंगे alt c और यहां पर कोई item create कर लिए जैसे माल लिजे मैंने create किया j7 और j7 का अगर आप description यहां पर देना चाहिए तो दे सकते हैं मैं simple इसको enter करके save कर रहा हूँ यहां पर आप इसको अंडरॉप डाल देंगे जिसका यह product है तो यहां पर जो product है यह samsung का product है तो हम इसको samsung के enter रखते हैं और इसके बाद इसको हम enter करके save कर देते हैं save करने के बाद यहां पर आप units ले लिजिए तो units हमारा यह PCS है हम यहां पर units PCS रखते हैं और यहां पर आप इसको PCS में डाल दीजिए और इसको simple enter करके save कर दीजिए और यहां पर आपको इसे भी simple enter करके save कर देना है यहाँ पर आप description देना चाहें तो दे सकते हैं हम इसे simple enter करके save कर रहे हैं और यहाँ पर आप quantity देजिए कि कितना piece आप purchase कर रहे हैं तो मा लीजे मैंने दे दिया 10 piece मैं 10 piece purchase कर रहा हूँ इसका rate है वो 12,000 है तो 12,000 के इसाब से 1,20,000 रुपे का जो goods है वो मैं purchase कर रहा हूँ purchase करने के बाद जब मैं enterprise करके यहाँ पर नीचे आऊँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option आप प्रोएड जस्टी ईवे बिल का option तो इसको हमें no रखना है नो रखने के बाद जब आप enterprise करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो method है आपके सामने show up हो गया यह by default आपका new reference ले लेगा तो हम इसे new reference के अंदर ही रखेंगे क्योंकि हम इसे अभी purchase कर रहे हैं simply यहाँ पर आपको इसको enter करके save कर देना है अब आपको जाना है F5 payment voucher के अंदर और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे यहाँ पर हम मैं आपको दिखाता हूँ against reference का किस तरीके से use किया जाता है इससे पहले हम balance sheet देख लेते हैं आप चले जाएए अपनी balance sheet के अंदर और balance sheet के अंदर अगर आप अपनी current assets देखेंगे तो आप देखेंगे 1,20,000 रुपे का आपके पास stock आ चुका है और इसके बाद अगर हम जाते है current liabilities के अंदर तो यहाँ पर आप देखेंगे current liability आपक corporation को पे कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर देना होगा तो यहाँ पर हम देदेते हैं जैसे 20,000 मैं भी इसको पे कर रहा हूं तो यहाँ पर मैं 20,000 देदेता हूँ 20,000 दे नहीं है बाद एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने शिवाप हो गया against your आँब रखेंगे करेंगे कैश को लिटा को वह अच्वानी है कर दिए और ऑनने के स्टेरING 7 वह इसके को क्रण ध़िए हैं यहांपर अब यांप जा करidas के कैश के के माद्याम से दे रहे हैं तो Cash के माद्याम से हम लोग दे रहे हैं या पर इससे Simple एंटर करके Save कर दीजें और इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके अगेंट्स आप किस तरीके से रिसीव कर सकते हैं payment को तो इसके लिए आप चले जाएंगे F8, Sale voucher के अंदर और यहाँ पर एक body का लेजर create करेंगे जैसे मैं create कर ले तो आप दीपक के नाम से इसको अंडर आफ डाल दूँआ sendi debitor के क्योंकि है मेरा customer है यहाँ पर आप देखेंगे maintain balance bill by bill इसको आपको yes रहने देना है control लेकर के आपको save कराना है save करने के बाद यहाँ पर भी आपको लेना है goods लेना है जो भी आप goods चासर भी sale करने है तो हम ले लेते हैं यहाँ पर goods और इसको simple enter करके हम लोग save करने के बाद यहाँ पर जो भी item आप sale कर रहे है उस item को आप यहाँ से select कर लेंगे और यहाँ पर एक option आप देखेंगे justy detail का set अर्टा justy detail आपको इसको yes कराना होगा yes कराने के बाद आपको यहाँ पर उसका description दे देना है याँ यह item क्या है तो हम दे देते हैं यह एक mobile है और इसके बाद enter करके आप इसको जो भी accession number है वो यहाँ पर fill कर दीजिए यहाँ पर enter करके आप नीचे आ जाईए मालीजे 5 piece में sale करना हूँ rate क्या है मेरा तो rate है 15,000 मालीजे और इसके बाद मैं इसको enter करके save करूँगा save करने के बाद आप यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर आने के बाद आपको एक leisure create करना है इसे डाल दूँगा मैं duties and taxes के अंदर duties and taxes के अंदर जाने के बाद यहाँ से आप जेस्टी ले लेंगे central tax लेंगे और आपको simple enter करके save करा देना है save करने के बाद आप देखेंगे आपका sgst text यहाँ पर show हो गया फिर से आप out see करेंगे यहाँ और आप लेंगे cgst cgst लेने के बाद इसको भी से इसी तरीके से duties and taxes में डालेंगे जेस्टी लेंगे और यहाँ से लेंगे central tax और उसको भी आप simple enter करके save करा देंगे तो हमारा यह taxation यहाँ पर show up हो गया हम इसको simple यहाँ पर no रखते हुए रेंटर करके save कर देंगे अब आप देखेंगे new reference आगे हमारा क्यूंकि हमारी एक नई fresh entry है तो इसको हम new reference में रखेंगे और किसके against है बिल 1 के against है तो हम इसको simply enter करके save कर देंगे यहाँ पर देखेंगे हमारा जो bill number था वो 1 है तो हम इसे 1 रहने देंगे इसको simple enter करके सेटेंगे सेट करने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूं कि आप इसके अगेंस प्यामिंट डिसीव कैसे कर सकते हैं तो आम चले जाते हैं F6 के अंदर, F6 में जाने के बाद, यहां पर आपको लेना है party का नाम जिससे आप पैसा receive कर रहे हैं, तो यहां पर हमारे पर D-Pak है जिससे हम पैसा receive कर रहे हैं, यहां पर आपको D-Pak को select करना है, दीपक को select करने के बाद आप देखेंगे, यहां पर उसका जो भी current balance था वो यहां पर show up हो गया, तो यहां हमें कितना पैसा दे रहा है, वो amount यहां पर type कर लीजे, तो मैं दे देता हूँ, यहां पर 50,000, यह मुझे 50,000 amount दे रहा है, यहां पर आप देखेंगे, हमारा against reference यहां पर show up हो गया, against reference किसके against यहां हमें payment कर रहा है, तो payment कर रहा है हमारे, हमा यहां पर आपको रखना है debit में क्या रखना है cash रखना है cash रखने के बाद आप इसको simple enter करके save कर दीजिए यह था हमारा new reference और against payment इन दोनों चीजों को मैंने आपको clear कर दिया कि इन दोनों का use किस तरीके से किया जाता है इसके बाद अगर आप against reference का use purchase return और sale return के अंदर करना च अगर advance payment ले लेते हैं goods के लिए तो उसको हम use करते है advance में तो उसको किस तरीके से use किया जाएगा मैं वह भी आपको बता देता हूं तो यहां पर मैं एक party create कर लेता हूं और सी करके एक new party जैसे मैं ले लेता हूं नाम अमन और इसको अंटरफ डाल दूँगा मैं sendi debitter के sendi debitter में डालने के बाद यहां पर आपको simple enter एंटर करके सको save कर देना है save करने के बाद आप अमन से कितना पैसा receive कर रहे है वो पैसा यहां पर डाल दीजिए तो मैंने दे दिया 50,000 50,000 देने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे उसका option यहाँ पर show हो गया on account यहाँ पर आपका on account show हो रहा है यहाँ पर आपको इन दोनों options को select करना पड़ेगा यानि यह by default यहाँ पर अपने आप नहीं आएगा तो यहाँ पर आपको advance को select करना होगा method of adjustment को और उसके बाद यहाँ पर enter pass करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे उसका advance जो bill number था वो 2 यहाँ पर show up हो गया यहनी second entry यहाँ पर pass हो रही है आप इसे enter करके यहाँ पर save करतेंगे save करने के बाद debit कौन हो रहा है तो debit हो रहा है माल लीजे हमारा cash debit हो रहा है तो यह था advance का use अब माल लीजे जो हमने advance पैसा receive किया था उसका हम goods उसको sale कर देते हैं तो हम चले जाते हैं F8 के अंदर यहाँ पर हम Amun को sale करके देखते हैं sale करने के लिए आपको यहाँ पर Amun को select करना होगा select करने के बाद आपको नीचे आना है नीचे आने के बाद यहाँ पर भी आपको enter करके नीचे आ जाना है यहाँ आपको sales select करना है और यहाँ पर आप जाकर के item select कर लीजे item select करने के बाद यहाँ पर माल लीजे हम 3 piece sale करने हैं 15,000 रुपे के एसाब से और उसके बाद यहाँ पर आकरके हम लोग CGST लगा देते हैं अपना taxation लगा देते हैं और यहाँ पर ले लेते हैं हम लोग SGST तो जो amount था हमारा वो 53,100 का हमारा total sale हुआ है और जिसमें की 50,000 रुपे अमन हमें पहले ही दे चुका है और इसके बाद हम इसे enter करके save कर देंगे अब यहाँ पर आप देखेंगे new reference तो यहाँ पर हम reference number 2 के again sale कर रहे हैं तो हम इसे enter करके save कर देंगे save करने के बाद यहाँ पर भी आपको enter pass करना है और इसको भी enter करके save कर देना है अब देखेंगे 3,100 रुपए हमें उससे receive करने है बाकी का जो 50,000 रुपए उसने हमें दिया था वो और जस्ट यहाँ पर हो चुका है तो इसके लिए स्क्याप करके पीछे आजाएए अब हमारा जो last reference बचता है वो बचता है on account अब हम on account reference का use करके देखते हैं तो यहाँ से हम ले लेते हैं एक दीपक पार्टी जो कि हमारा संडी डेबिटर है और इससे मालीजे मुझे 38,500 रुपए लेने हैं और इसने मुझे जो पैसा दिया है वो चेक के थूद दिया है तो bill number one के against मैं इसका payment receive कर रहा हूँ एंटरपैस करूँगा एंटरपैस करने के बाद नीचे आ जाओँगा यहाँ पर आपको alt c करना है और यहाँ पर bank का laser बना लेना है जैसे मैं बना लेता हूँ HDFC bank और उसके बाद आप इसे एंटर करके अंटरप डाल दीजे bank account के और यहाँ पर आपको इसकी पूरी bank detail फिल कर लेनी है मैं इसको simple अभी control A करके save कर दे रहा हूँ save करने के बाद आप देखेंगे यह payment हमें receive हो चुकी है यहाँ पर भी आप enter enter करके save कर दीजे दीपक ने मुझे पैसा दिया था चेक के मात्यम से वो हमारा dishonored हो गया और अब हम उसकी entry किस तरह से pass करेंगे तो इसके लिए हम चले जाएंगे F5 payment voucher के अंदर और यहाँ पर जाने के बाद हम select करना है अपनी party का नाम यानि दीपक को select करना है दीपक को select करने के बाद यहाँ पर amount डाल देना है 38,500 रुपे और इसके बाद enter pass करना है और यहाँ पर आप रखेंगे इसे on account on account रखने के बाद यहाँ पर आप credit किसको करेंगे तो credit करेंगे आप bank को यहाँ पर bank का नाम ले लिजिए और bank कराम लेने के बाद आप देखेंगे आपके SGFC bank account से amount जो था वो वापस zero हो गया और दीपक के पास वापस amount debit हो गया हम इसे enter करके save करनेगे तो यह था हमारा bill wise bill detail अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को like कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों में share कीजिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप टेली प्राइम के अंदर किस तरह से credit note और debit note की entry पास कर सकते हैं जैसे आप देखेंगे आदित्या कॉर्परेशन से हमने कुछ items पहले से ही purchase किया हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे J5 का हमने आइटम purchase किया है 10 पीस जिसकी cost थी 12,000 रुपे total 1,20,000 रुपे का हमने यह item purchase किया है उसकी बाद S510 जो की 10 पीस हमने purchase किया है 15,000 रुपे के हिसाब से तो 1,500,000 रुपे का हमने यह purchase किया है total इनको include करेंगे तो 2,70,000 रुपे का हमने item purchase किया है जिसके ओपर आपका CGST और SGST लगा है total जो amount बनता है वो 3,18,600 रुपे का हमने goods को purchase किया है purchase करने के बाद अब हमने किया क्या उसी item में से हमने कुछ items यानि 5-5 piece Camel Industries को sale कर दिया तो आप देखेंगे Camel Industries को हमने जो item sale किया है वो 12,500 रुपे के हिसाब से sale किया है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे हमने जो S510 purchase किया था उसको हमने 15,500 रुपे साब से sale किया है तो total जो हमारी sale है वो 1,65,200 रुपे की हमने total sale किया है IGST में अब माल दीजे कि Camel Industries ने हमारे जो items हमसे purchase किया था उसने उसमें से 1-1 piece उसने return कर दिया यह हो सकता उस item के अंदर कोई खराबी हो तो अब इसकी return की entry हम कैसे pass करेंगे इसका मैं पहले आपको invoice दिखा देता हूँ आप देखेंगे आपर इसका जो invoice है वो हम sale कर चुके है यहापर आप देखेंगे हमने यह item sale कर दिया है 5-5 piece किसको sale किया है Camel Industries को sale किया है तो अब हम इस item को return लेंगे तो return की entry हम किस तरह से pass करते है मैं आपको वो बता देता हूँ उसके लिए आप skip करेंगे पीछे आजाएए पीछे आने के बाद आपको जाना होगा सीधे vouchers के अंदर vouchers के अंदर जाने के बाद आप अपने keyboard से press कर सकते है F10 F10 test करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा credit note का तो credit note की shortcut की आप alt f6 भी use कर सकते हैं आप यहाँ पर सीधे click करिए click करने के बाद आप देखेंगे credit note का voucher आपके सामने open हो गया और यहाँ पर आप अपनी party का name लेंगे जिससे आप goods को return ले रहे हैं तो हमने ले लिया comment industries को और यहाँ पर आपको simple enter enter करके strange करते है save करने के बाद आपको यहाँ पर आपको toyle लेना है और इस item को आप return ले रहे हैं आपको उस item को supreme यहाँ पर select करना है तो माल लिविए में आपका एक item है J5 वो return ले रहा हूं, कितनेएवरा इंटर ले रहा हूं कितने का rate था, 12,500 का rate था हमने इसको return ले लिया, इसके बाद हम दूसरा item ले ले लेते हैं, कि दूसरा item हमारा कौनसर return आ रहा है, तो S510 है जिसका quantity कितनी है तो एक पीस रिटन आ रही है, इसकी cost कितनी थी, 15,500 हो थी, तो ये भी हमने return ले लिया, return लेने के बाद इसके ओपर जो taxation लगा था, वो भी return हो जाएगा, तो यहाँ पर जाएंगे हम सीधे IGST select करेंगे, IGST select करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर इसकी IGST cost आ गई, यहाँ प करने के बाद मैं आपको stock item दिखा देता हूँ, scrap करके आप पीछे आ जाएगे, यहाँ से चले जाएगे stock summary के अंदर, और यहाँ पर आपने keyboard से प्रेस करेंगे, alt-f1, alt-f1 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे, आपके पास 6 piece J5 आ गया, और 6 piece आपके पास S510 शो हो गया, अब माल लीजए यह जो एक-एक piece हमारे पास return आया है, अब इस return को हम आगे forward कर देंगे, यानि कि जो हमारे पास return आया है, उस item के अंदर कोई problem है, कोई खराबी है, तो हमने जिससे यह goods को purchase किया था, हम उसको यह goods return कर देंगे, तो हम उसको कैसे return करेंगे, यह मैं आपको कर किया है, वो है alt plus f5, यहां से आप debit note को select कर सकते हैं, या फिर alt f5 का use कर सकते हैं, हमने जिस party से goods को purchase किया था, हम उस party को यहाँ पर select कर लेंगे, तो हमारा अधित्या corporation था, जिससे हमने goods को purchase किया था, इसके बद यहाँ पर आप control एकरके save कर देंगे, यहाँ पर purchase लेंगे, प हमारे पास जो हमने उससे purchase किया था, वो बारा हजार रुपे का purchase किया था, तो यहाँ पर automatically उसका amount show हो गया, इस पर आप enter press करेंगे, इसके बाद आप नीचे आजाएंगे, आप दूसरा item ले लेंगे, दूसरा item लेने के बाद यहाँ पर भी आपको enter press करना है, और यहाँ प तो यहाँ पर आप देखेंगे, 31,860 रुटे का goods हमारा return हो रहा है, तो यहाँ पर हम इसको no रखेंगे, और no रखने के बाद हम इसकी entry को यहाँ पर pass करा देंगे, बास कराने के बाद हम इसको save कर देते हैं, और वापस चले जाते हैं अपने stock summary पर यहाँ से stock summary पर click करेंग और alt F1 दबा करके हम लोग चेक करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, आपके पास जो J5 का item है, वो पाँच पीस बचा है, और जो S510 है वो आपके पास पाँच पीस बचा है, यानि कि हमारे पास goods return आया था, वो हमने आगे भी forward कर दिया, यानि आगे उसको return कर दिया, तो मेरा मालना है कि यह Teleprime का सबसे बहतरी topic है, इसलिए आप वीडियो को पूरा जरूर देखें, बिना skip करें, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है, आप इस वीडियो को तभी देखें, जब आपके पास समय हो, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, आप सबसे पहले देखेंगे हमने यहाँ पर जो serial number लिया हुआ है, वो आप देखेंगे by default यहाँ पर दो लिखा हुआ है, यानि कि हमने एक serial number पहले से ही use कर रखा है, अब आप जब भी company का कोई invoice देखते हैं, तो वहाँ पर जो उसका serial number होता है, वो different type का होता है, वो कुछ इस जो आपको हमारी screen पर दिखाई दे रहा है, अब इस तरीके का अगर आप serial number generate करना चाहते हैं, तो वो आप किस तरह से sales voucher के अंदर कर सकते हैं, मैं सबसे पहले आपको उसके बारे में बता देता हूँ, आपको स्कैप करके पीछे आना है, स्कैप करके पीछे आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है, chart of accounts के अंदर, यहाँ से जाने के बाद आपको लेना होगा voucher type, voucher type में जाने के बाद आप यहाँ से select करेंगे sales voucher को, sales voucher को select करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे, आपके सामने एक option लिखा हुआ है, method of voucher numbering automatic, तो इसके उपर आ करके आपक voucher के अंदर, आप कोई भी entry pass करेंगे, तो tally prime automatic आपको नंबर देता चला जाएगा, यानि आप इसके अंदर duplicate entry pass नहीं कर सकते हैं, अगर आप यहाँ पर manually का use करेंगे, तो manual में क्या problem होती है, कि आप यहाँ पर जो भी serial number डालना चाहें, मैं आपको दिखा देता हूँ, इक duplicate serial number को भी accept कर लेगा, क्योंकि हमने इसकी entry पहले से ही pass कर रखी है, तो यहाँ पर जो serial number आना चाहिए, वो 2 आना चाहिए, और यहाँ पर देखें, हमने one type कर दिया, इसने one को accept कर लिया, यानि आप manually में कुछ भी type कर सकते हैं, तो हमें इसे manual नहीं रखना है, हम इसे scap करके अब आपकिया पीछे चले जाते है, यहाँ से आप चले जाएए, चार्ट of accounts के अदर, यहां से चले जाएए vouchers के अंदर, यहाँ से चले जाएए आप sales voucher के अि ए , sales voucher में जाने के बा acordo आपको क्या करना है, यहाँपर manual की जगा इसको रखना है IT, ope करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक option आजाएगा use advanced configuration का तो आपको इस वाले option को yes कराना है yes करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने सबसे पहला option है starting number यानि आपका जो invoice है उसका starting number कितने number से होना चाहिए तो first invoice number हम यहाँ पर already use कर चुके हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे 2 यानि दूसरे number से हमारा invoice number start होना चाहिए तो यहाँ पर हम इसे enterprise करेंगे enterprise करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option लिखा हुआ width of numerical part यानि आपका यह जो serial number है वो कितने numerical parts के अंदर होना चाहिए तो हम यहाँ पर रखेंगे 4 यानि 4 का मतलब जिस तरह से आप screen पर देख रहे हैं विर्कुल इसी तरीके से आपका serial number generate हो जाएगा अब यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option है profile with 0 इस वाले option को आपको yes करा के रखना है yes रखने के बाद अब आप नीचे आजाएए नीचे आने के बाद आप जो भी applicable date रखना चाहें यानि इस serial number की जो भी applicable date रखना चाहें वो यहाँ पर रख सकते हैं कि इस date से आप इसे applicable कर रहे हैं और यहाँ पर enter press करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने option है कि आप इसे daily use करना चाहते हैं monthly use करना चाहें इसे कभी use नहीं करना चाहते हैं आप इसे weekly use करना चाहते हैं या फिर आप इसे yearly use करना चाहते हैं तो हम इसे पूरे साल के लिए set कर देते हैं, कि हम पूरे साल ही इसी तरीके का invoice चाहते हैं, इसके बाद हम enter press करके आगे बढ़ जाएंगे, आगे बढ़ने के बाद आप देखेंगे आप पर prefix detail के अंदर आपको क्या करना है, और यहाँ पर आपको जो भी अपना alphabet part देना है, यहाँ पर लिख देना है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, XL और इसके बाद slash, इसके बाद आपको enter press करके आगे बढ़ जाना है, आगे बढ़ने के बाद यहाँ पर भी आपको अपनी applicable date जो रखनी है, वो यही सेम रखनी है, आप आगे बढ़ जाएंगे, और यहाँ करने के बाद आपको simple enter करके, यहाँ पर नीचे आ करके इसको save कर देना है, save करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, आपका invoice किस तरह से show होगा, तो इसके आप करके पीछे आ जाईए, आप देखेंगे आपका जो serial number था, वो XL 002 2021 से लेके 2022, यहाँ पर आपके सामने आपक किसी party का नाम ले लिजे, मैं sales कर देता हूँ किसी party को, और इस तवाले invoice number को मैं यहाँ पर use करके आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हम ले लेंगे sales और किसी भी item को हम यहाँ उठा करके sale कर देते हैं, यहाँ पर one key quantity ले ले लेते हैं, price यह आटमाटिक ले लेगा, enter करके हम इसको इसके उपर IGST use कर लेते हैं और इसके बाद इसको save कर देते हैं, यहाँ पर आप new reference रखेंगे, आप देखेंगे new reference के अंदर आपका यहाँ पर automatically by default serial number उसने ले लिया, 0002 का तो यहाँ पर आप इसे enter करके save करा देते हैं, save करने के बाद आप आप देखेंगे आपका next invoice इस number है, वो यहाँ पर देखे, 0003 show हो गया, इसके बाद आप देखेंगे आपका serial number या और by default अपने आप sequence wise लेता चला जाएगा, इसके बाद skip करके आप एक बार पीछे चले जाएए, पीछे आने के बाद हम वापस चले जाते हैं, chart of accounts के अंदर और यहाँ से चले जाते है voucher tax के अंदर, यहाँ से आप चले जाएंगे sales के अंदर, और sales में आने के बाद हम नीचे आ जाते हैं, नीचे आने के बाद अब आप देखेंगे यहाँ पर एक option आपके सामने शो हो रहा है, use effective dates का, यानि यहाँ पर यह जो effective date है, इसको हम yes कराएंगे, अब इसका use क्या आपका जो sales का effect है, वो किसी और date पर show हो, तो उस चीज के लिए आप यहाँ पर effective date को yes करेंगे, मान लिजिए कि आपका जो sale हो रहा है, वो same date पर sale हो रहा है, यानि जिस date पर आपने sale किया है, जिस date पर आपने bill काता है, उस date पर अगर आपको payment receive हो जाती है, तो आप यही चा और sales की date अलग होती है, यानि कि वो जो sale होती है हमारी, वो हमारी transaction किसी और date पर की जाती है, और उसका effect में उसको हम किसी और date पर लाते है, तो इस वज़े से हम यहाँ effective date का use करते है, वैं आपको यह भी करके दिखा देता हूँ, आप इसे save करके बाहर आजाए, बाहर आने क देगे यहाँ पर आप अपने date of voucher की date पर रखना चाहें और यहाँ पर effective date तो आप सकते है यहाँ पर आप जो वापस चले जाते हैं अपने chart of accounts के अंदर और यहाँ पर चले जाते हैं vouchers के अंदर अब यहाँ पर जो हमारा next topic है वो next topic क्या है आप नीचे देखेंगे यहाँ पर एक option है allow zero value transaction यहाँ आपके जो transaction हो रहा है transaction के अंदर आपकी जो goods है उनकी quantity तो है मगर उसका rate नहीं है जैसे म यहाँ पर zero value transaction का use करेंगे तो यहाँ पर मैं इसको applicable कराके इसको transact करके एक बात दिखा देता हूँ आपको आप चले जाएए वापस cap करके पीछे और यहाँ पर आ जाएए vouchers के अंदर यहाँ पर हम फिर से कोई party ले लेते हैं मालीजे इस party को मैं वापस example के तोर पे किसी goods क बेज रहा हूँ जिसका मैं price यहाँ पर नहीं डालूँगा तो यहाँ पर मैं इसको sale कर रहा हूँ मालीजे मैं S510 को sale कर रहा हूँ इसके पास यहाँ पर मैं one ले लेता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे इसका price तो यह by default automatic ले ले लेगा हम क्या करेंगे इसको हटा देंग और अटाने के बाद हम एंटर करके इसको entry को pass कर देंगे तो pass करने के बाद आप देखेंगे हमारे पास एक quantity तो decrease हो रही है निए हमारे पास जो quantity है उसकी sale तो हो रही है लेकिन amount नहीं है क्योंकि यह जो हमारा goods है यह basically sample के तोर पे उस party को जा रहा है तो इस तरह कि अगर आ entry pass होगी otherwise entry pass नहीं कर सकते हैं तो इस चीज़ के लिए अगर आपको sample के तौर पर किसी goods को किसी party को बेज रहे हैं दे रहे हैं और वहाँ पर आप quantity दिखाना चाहते हैं अगर price नहीं दिखाना चाहते हैं तो उस तरह की transaction के लिए आपको यहाँ पर zero value transaction का use करना पड़ेगा त provide narration to each laser in voucher यानि इस वाले option को अगर आप yes करा देते हैं तो yes करने के बाद यहाँ पर आप skip करके पीछे आजाईए यहाँ से चले जाईए vouchers के अंदर तो यहाँ पर आपके सामने जब भी आप कोई transaction करेंगे माल दिखाना देता हूं कमल इंडस्टी का और यहाँ पर कोई भ आप एंटर एंटर करके नीचे आजाईए नीचे आने के बाद जब भी आप आगे बढ़ेंगे यानि इसको save करेंगे इस entry को तो आपने देखा हमारे पास यहाँ पर narration का कोई भी option शो नहीं हुआ तो यह किस वज़े से हुआ जब भी हम यहाँ तक पहुंचते हैं तो यहा आप इसे नोही रहने दें आप इसे applicable ना करें क्योंकि इसका जो use होता है यानि narration का जो use होता है वो vouchers के अंदर बहुत ही ज़्यादा valuable होता है तो यहाँ पर यह जो आपके सामने option है provide narration for each ledger in voucher इसको आप नोही रहने दें इसके बाद मैं आपको एक बार invoice दिखा देता हू इसके बाद हमने जो भी sales की है आप देखेंगे उसकी invoice number serial wise sequence wise अपने आप show हो रहे हैं और इसके बाद मैं इसमें से कोई भी invoice ले लेता हूं और invoice पे enter press करता हूं enter press करने के बाद आप यहाँ पर alt P press करिए यानि print निकालने के लिए यहाँ पर current पे click करिए और हमें फिलाल इस इसके बाद इसके बाद आपको इन जब भी आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जब भी आप किसी invoice को देखते हैं किसी भी company का invoice आपके सामने print होता है तो उसके अंदर आप देखने हैं यह सभी चीज़े आपके applicable होती है तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और अपने सभी दोस्तों में share कीजिए नमशकार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज मैं आपको बताने वाला हूँ TDL के बारे में यह सभी फीचर टैली आपको by default देता है लेकिन इसके अलावा अगर आप कोई extra फीचर अपनी टैली के अंदर add करना चाहते हैं तो उस situation के अंदर आपको TDL का यूज करना पड़ेगा TDL बेसिकली एक तरह की कोडिंग होती है जिसको आप अपनी टैली के अंदर add करते हैं और आपकी टैली प्राइं के अंदर या आपकी टैली के अंदर वो यहां पर आप चले जाएं डिस्प्ले मोड रिपोर्ट के अंदर और यहां पर आप देखेंगे आपके सामने एक फीचर है रिसाइकल बीन का तो यह रिसाइकल बीन का जो फीचर है वो टैली के अंदर हमने extra add किया है अगर आप simple टैली को install करते हैं तो उसके अंदर आपको यह फीचर देखने को नहीं मिलता अब यह basically क्या काम करता है मैं इसका practical भी आपको दिखाऊंगा इसके अलावा एक TDL मैं आपको और दिखा देता हूं आप vouchers में चले जाए और यहां पर आप प्रेस करिए F8 यह नहीं sale voucher open करिए sale voucher जब आप open करेंगे तो open करने के बाद आप देखें इसका जो look है बिल्कुर different है यहाँ पर आप देखेंगे आपका MRP quantity rate per piece के हिसाब से और amount यह सब कुछ शो कर रहा है यह basically एक pharma sale voucher है जिसका आप use कर सकते हैं और इसके साथ यह आप देखेंगे यहाँ पर एक option है invoice CFG का इस TDL को हमने add किया है जिसके साथ हमें invoice CFG भी मिलता है और साथ के साथ यह पूरा का पूरा sale voucher भी हमें मिलता है तो मैं दोनों को आपको पहले use करके दिखा देता हूँ उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप इसे किस तरह से download कर सकते हैं आप इसे किस तरह से अपने teleprime के अंदर add कर सकते हैं और किस तरह से आ आप यहां पर उसकी entry किस तरह से pass करेंगे यहां पर देखे sale account है यहां पर आपके सामने doctors नजर आ रहा है तो यहां पर हमने पहले से doctor बना रखा है इसको आप यहां से ले लेते हैं और यहां से हम जिसको sale कर रहे है उस party का name select कर लेते हैं यहां पर आप enter करके इसे बास करा पास करने के बाद यहां पर sale ले लिजे और यहां पर आपका जो भी item है मालीजे हमने बना रखा septron, septron की quantity कितनी है मालीजे 10 piece ले लिया हमने और उसका total amount हमारे सामने यहां पर show हो गया यहां पर negative stock आ रहे है क्योंकि हमारे पास यह item है नहीं हम इसको enter करके save करा देते हैं, save कराने के बाद यहां पर आप चाहें तो अपना taxation भी use कर सकते हैं, तो taxation भी हमारा use हो गया, इसकी बाद हम इसे enter करके save करा देते हैं, यहां पर new reference में डाल करके आप इसे save कर देजे, सेव करने के बाद अगर आप इसकी एंट्री देखना चाहें तो इसके आप करके एक बार आप बीछे चले जाएए दो बार डी दबा दीजी अपनी डे बुक में आ चाहिए और यहां से आने के बाद हम सेल की जो भी एंट्री है उसको हम उपन कर लेते हैं तो यहां पर हम अगर के एंट्रपेस करिए एंट्रपेस करने के बाद आप देखेंगे यहां पर इसका जो इन्वोईस है बिल्कुल डिफरेंट है एक फार्मा कंपनी की तरीके से आपको यह इन्वोईस जनरेट करके दे रहा है इसके अलावा अगर आप इसमें एक्स्टा चीज़ों को और आप देखेंगे, यह जो कॉलम है, हसलन नंबर का, प्रैमरी बैच का या इसमें और भी कॉलम अगर आप एड़ करना चाते अपने हिसाप से तो यह चीज़ आप कहां से एड़ करेंगे इसके लिए आप देखेंगे, यहां पर इन्वोईस चीज़ों करना चाहेंगे उ इस TDL को यहां से remove करूँगा, तो यह बिल्कुल पिछले जैसा हो जाएगा, जैसे हमें normal tally देती है, तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ, recycle bean वाला हमारा जो TDL है, वो क्या काम करता है, तो यहां पर चले जाते हैं, सबसे पहले हम debut को open कर लेते हैं, अपनी, debut के अंदर से म recycle bean में move करना चाहते हो, basically अगर हम alld करते हैं यहां पर, तो यहां पर होता क्या है, हमारी entry सीधे delete हो जाती है, और उसे हम वापस recover नहीं कर सकते, लेकिन recycle bean एक ऐसा feature है, जो आमने extra TDL यहां पर add किया है, जो क्या काम करेगा हमारी इस entry को वापस दे देगा, कैसे, मैं पहले ए enterprise किया, अब यह entry हमारी यहां से delete हो चुकी है, अब skip करके आप पीछे आजाएए, पीछे आने के बाद desk display, more reports के अंदर चले जाएए, यहां से आपको लेना होगा recycle bean, recycle bean लेने के बाद आप यहां पर देखेंगे, आपका यह जो delete item था वो यहां पर show हो गया, यहां पर deleted entry जो voucher इसका status का है, यह delete है, अब यहां पर आप देखेंगे एक notification आपके पास आ रही है, press enter to restore this voucher from recycle bean, यानि अगर आप यहां पर एक बार enter press कर देते हैं, तो आपका यह जो voucher हो वापस restore हो जाएगा आपके day book के अंदर, तो हम यहां पर एक बार enter press करके देख लेते हैं, हमने enter press कर दिया, अब हमारा यह जो यहां पर entry थी, वो यहां से move हो चुकी है, वो कहां चली गई है, skip करके पीछे आ जाईए, day book में चली जाईए, day book में जाने की बाद आप देखेंगे, यहां पर आपकी बार entry शो हो गई है, लेकिन आप यहां पर एक चीज और देखेंगे, यहा हमारी यह जो entry है, वो अभी यहां पर add नहीं हुई है, तो इसको पूरी तरीके से add करने के लिए, यहां पर आप देखेंगे, एक option आपका regular, यानि इसका जो अभी status है, वो optional है, अगर आप इसे regular रखना चाहते हैं, तो यहां पर आ करके click कर दीजिए, click करने के बाद आपकी जो entry थी, वो optional से add गई है, अब यह regular हो चुकी है, और इसके बाद इसे control A कर दीजिए, यानि save कर दीजिए, save करने के बाद आप आप देखेंगे, आपकी entry यहां पर वापस आ चुकी है, तो यह थी हमारी TDL फाइल, जिसकी मदद से हम recycle bean को add कर सकते हैं, इसके अलावा इसके पहले जो हमने 2 TDLs add की हैं, मैं इसको आपको हटा करके दिखा देता हूँ, आप जाएंगे यहां पर F1 option पर help के उपर, और यहां से आप जाएंगे TDL and add-ons के उपर, add-ons के उपर आने के बाद आप आप देखेंगे, यहां पर हमने 3 TDLs add किये हुए, तो अगर मैं इनको यह यहां से remove करना चाहता हूँ, तो मैं इसको remove भी कर सकता हूँ, और अगर आप इसको remove नहीं करना चाहते हैं, और यह भी नहीं चाहते हैं, कि आप इसका use भी नहीं करना चाहते हैं, अभी कुछ समय के लिए, तो यहां पर हमें Tally Prime एक बहुत बहुत बहुतरीन feature देता है, कि ह यहां इसे यहां पर enable भी कर सकते हैं और इसे disable भी कर सकते हैं लेकिन tally erp9 के अंदर यह feature नहीं था उसमें basically आपको उसका path change करना पड़ता था या तो उसके path को यहां से delete करना पड़ता था तो यहां पर अगर आप जाके add-ons के अंदर जाएंगे और यहां पर अगर आप किसी चीज को यानि recycle bean को अगर हम यहां पर no कर देते हैं तो यह option हमारा काम नहीं करेगा जैसे मैं activation invoice to chemist वाले को भी no कर देता हूँ को वापस select करेंगे और यहां से जाने के बाद आप देखेंगे यहां पर एक option है आपका manage local TDL इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद आप यहां से enterprise करेंगे और यहां पर कर देंगे इसे end of list इस तरीके से आप इसको भी अटा सकते हैं इसी तरीके से हम recycle bean को भी करेंगे और अब आप देखेंगे यहां से आपका recycle bean गया हो चुका है इसी तरीके से vouchers में जाके चेक करिए F8 प्रेस करिए F8 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे आपका simple sale voucher आ गया जो Tally आपे normally provide करता है और अब मैं आपको बताता हूं कि आप TDL को किस तरीके से अपनी जो आपके system में net connect होना चाहिए net on होना चाहिए net connect होने के बाद आपको जाना है अपने help quality options पे और यहां पर आप देखेंगे आपके सामने का option आएगा Tally Shop का जब आप Tally Shop पे click करेंगे तो आपके सामने इसका एक browser open हो जाएगा और उसी browser के अंदर हमें TDLs दिखाई देंग तो चलिए यहां पर आप देखेंगे थोड़ा सा समय लग रहा है हम इसे open दे होने देते हैं यहां पर आप देखेंगे आपके सामने बहुत सारी TDL file शो हो रही है अब जैसे मालेजी आपको जो भी TDL file चाहिए और यहां से इसे download कर सकते हैं यहां पर मैं आपको बता यहां पर आपको परचेज करना ही पड़ेगा तब ही वो वर्क करते हैं तो सबसे पहले हम यहां पर मैं आपको रिसाइकल बीन वाला TDL वापस ढूंद के दिखा देता हूं यहां पर सर्च में चले जाए और यहां टाइप कर दीजे रिसाइकल बीन और एंटरपेस करने के जैसि आप एंटरपेस करेंगे आप देखेंगे यहां पर रिसांकल बीन का हमारे TDL शोग है अभला दिखा हरा है आपके सामने एक file download हो जाएगी तो उस File को download होने देते हैं इस File को download होने के बाद आप इस File को open करके देखिए कि इस TDR का आप use किस तरीके से कर सकते हैं इसमें आपको step by step सब कुछ बताया हुआ होगा और उसके बाद आप इसको education mode पे download करके उसकी practice कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको इसको दिखा देता हूँ कि आप इस TDRL फाइल का किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, इसका manual क्या है और इसको किस तरीके से यूज़ करना चाहिए, तो चलिए इसको open होने देते हैं, इसमें भी थोड़ा सा समय लग सकता है, अब आप देखेंगे ह इसको पूरा step आपके सामने लिखा हुआ है, और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे TDRL का use किस तरीके से किया जाता है, वो भी उसका भी manual आपको यहाँ पर मिल जाएगा, और इसके बारे में आपकी इस पूरी detail आपको TDRL के बारे में यहाँ पर दे दी जाएगी कि इसको आप किस तरीके से use कर सकते हैं, तो यह हमारी TDRL की file आपको एक तरीके से मदद करेगी इस TDRL को use करने के लिए, तो हम इसको फिलाल cancel करते हैं, cancel करने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि इस TDRL को आप educational mode के लिए किस तरीके से download कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप द आप देखेंगे आपके सामने एक option आ गया डाउनलोड का इस डाउनलोड पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपकी वो TDL फाइल यहां से डाउनलोड हो जाएगी मैं आपको एक बात और बता दूँ कि यह जो TDL फाइल है यहां पर हमारे सामने बेसिकली डाउनलोड हो चुकी है लेकिन इसके लिए आपको यहां पर सबसे पहले sign in करना पड़ेगा यानि अपनी Gmail ID से इसको एक बार login करना पड़ेगा यहां पर मैंने पहले से इसे login किया हु लोग इन करने के बाद ही आप जो files होती हैं, उनको download करके रखा हुआ है, और यहाँ पर इसका manual भी आप देखेंगे, manual भी download है, इसी तरीके से आप जो भी TDL download करना चाहें, उसको download कर सकते हैं, अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इस TDL को किस तरीके से अपनी Teleprime के अंदर add कर सकते हैं, तो इसके लिए इस TDL file के ओपर right click करना होगा, right click करने के बाद आपको जाना है इसकी properties के ओपर, properties में जाने के बाद आपको यहाँ से जाना होगा, security के ओपर, security में जाने के बाद आप आप देखेंगे, आपके पास यहाँ पर file का path show हो जाएगा, आपको simple यहाँ पर click करना है, और इस पूरे जाना होगा help quality option पे और यहां से आपको जाना होगा TDL and add-ons के अंदर, add-ons के अंदर जाने के बाद अब आपको क्या करना होगा, यहां पर एक option आपके सामने show होगा, manage local TDL, आपको इसको click करना होगा, click करने के बाद आप देखेंगे, यहां पर एक option होगा, load selected TDL file on startup, इसको आप आपको yes करना होगा, अगर आपके system में यह no होगा, तो आपको इसे yes करना होगा, yes करने के बाद आपको यहां पर जो हमने path copy किया था, इसको हम यहां पर specify path क्लिक करके, इसको यहां पर add कर सकते हैं, तो मैंने इसको यहां पर add कर दिया, add करने के बाद जैसे मैं इसको enterprise चाहते हैं, तो आप यहां से भी अपनी फाइल को ढूंड करके उसको add कर सकते हैं, तो मैं यहां पर इस TDL को add कर देता हूँ, add करने के बाद simply end of list पे click करता हूँ, और enter press करता हूँ, enter press करने के बाद आप देखेंगे, यहां पर हमारा यह जो TDL फाइल थी वो load हो चुकी है, य यहां पर आपको जाना होगा add on features के अंदर, add on features के अंदर आप देखेंगे recycle bean अभी आपका no है, यानि की enable नहीं है, इसको आपको यहां पर enable करना होगा, इसे आप yes करेंगे, yes करने के बाद हमारा recycle bean था, वो यहां पर working में आ चुका है, मैं आपको एक बार check करा देता हूँ, आप skip करके एक बार पीछे चले जाएए, पीछे जाने के बाद आप यहां पर देखेंगे, display के अंदर, display के अंदर जाने के बाद यहां पर recycle bean का एक option है, इस पर click करेंगे, तो यह आपका जो file थी, वो आपकी यहां पर show up हो चुकी है, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ तो राज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप टैली प्राइम के अंदर किस तरह से multi currency का use कर सकते हैं, इसके लिए आपको जाना होगा ultra वाले option पे, ultra में जाने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने एक option आएगा currency का, आपको इस currency वाले option पे आना है औ new पर click करना है, create new पर click करने के बाद आपके सामने एक dialogue box open होगा, इसमें आपको symbol देना है, जिस भी currency का आप symbol add करना चाहते हैं, तो माली जी हमने add कर दिया यहाँ पे dollar, और यहाँ पर इसका formal name जो हम वो type कर देते हैं, जैसे हमने लिख दिया US dollar, और उसके बाद आप enter press enter press करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर एक option है, जिसमें लिखा हुआ है number of decimal place, यहाँ पर लिखा हुआ है 2, इसका मतलब यह है कि जो भी dollar की value आएगी, उसकी decimal value होगी, वो 2 होनी चाहिए, उससे जादा नहीं होनी चाहिए, तो यहाँ पर हम 2 ही रखेंगे, यहाँ पर पर एक और option है, suffix symbol to amount, यानि आप चाहते हैं, कि आपका यह जो dollar का symbol है, वो आपके amount के साथ represent ना हो, तो यहाँ पर आप इसे yes रखेंगे, हम इसको चाहते हैं कि हमारा यह जो dollar का symbol है, वो हमारे amount के साथ show हो, तो हम इसको no ही रखेंगे, इसके मत आप आप देखेंगे, यहा यहाँ पर आपके सामने एक और option आगया, word representing amount after decimal, यानि decimal के बाद की जो value होती है, उसको क्या कहते हैं, यहाँ पर आपको वो type करना होगा, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, cents, और इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है, number of decimal place for amount in words, यानि जो भी आपका decimal place होगा, उसमें जो भी amount आएगा, उसके कितने words होगे, तो यहाँ पर हम ने ले लिया, do words, और यहाँ पर हम इसको enter करके save करादेंगे, save करने के बाद, scap करके आप पीछे आजाएए, पीछे आने के बाद हमारी currency create हो चुकी है, scap करके एक बार और पीछे आजाएए, जैसे ह currency create कर लेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने एक option आजाएगा, rate of exchange का, आप इसे click करेंगे, इसे click करने के बाद आप enterprise करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, इसका जो standard rate है, वो कितना है, हम दिखा देते हैं, आपको मालिजेस का standard rate 75 dollar है, और इसका selling rate है 80 dollar, और इसको set कर लेते हैं, यहाँ पर वापस चले जाते हैं, अमनी tell screen पर, और यहाँ पर जाने के बाद हम इसको रख लेते हैं, 75 dollar, और इसका selling rate था, वो था 80 dollar, और इसका buying rate था, वो था 70 dollar, और इसके बाद हम इसको set करने के बाद, इसको enter करके save कर देते हैं, हमारा rate of exchange complete हो चुका इस cap करके हम पीछे आजाते हैं और अब मैं आपको एक entry pass करके दिखाता हूँ ताकि आपको इस dollar का use समझ में आ जाए इसके लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर कुछ ledgers बनाने होंगे और उसके बाद हम यहाँ पर कुछ items को purchase करेंगे जिसके उपर GST rate के साथ हम इसको purchase करे करेंगे यहाँ पर देखेंगे हमारे पास एक question है 1st April 2021 को हमने 100 mobile phone sale किये है Samsung J7 के जिसका bill नमबर आ एकसल 1 है जिसके ओपर 18% का GST rate है और हमने sale किसको किया है इंडिया electronic को और उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे उसी amount को receive करेंगे जो कि हमारा dollars के अंदर यहाँ पर show कर है 4720 रूपीज और यहाँ पर आप देखेंगे bank charges जो काट रहा है हमारा वो 200 रूपीज bank charges काट ले रहा है तो इसके लिए हमें सबसे पहले कुछ ledgers क्रिएट करने होंगे और इन ledgers को मैं आपको बताऊंगा directly आप किस तरीके से create कर सकते हैं तो इसके लिए चले जाते हैं हम यहाँ पर आप टाइप कर दीजे इंडिया electronic और इसके बाद हम इसको अंडर अफ डाल देंगे संडी डाविटर के और यहाँ पर आपको एंटर एंटर करके सेव कर देना है अगर वो हमारा regular customer है तो उसे regular में रखेंगे यहाँ पर आपके पास उसका GST number है तो आप फिल कर स sales का तो हम यहाँ पर अंडर आफ डाल देते हैं sales account के और यहाँ पर आपको एंटर करके यहाँ पर सर्विस की जगह आपको goods रख लेना है और यहाँ पर एंटर करके आपको इसे save कर देना है save करने के बाद आप देखेंगे अब हमारे पास यहाँ पर आइटम और आइटम की quantity मांग रहा है तो इसके लिए हम यहाँ पर Alt C फिर से करेंगे और हमारा जो आइटम था वो आइटम था हमारा J7 यहाँ देखेंगे आप हमारा आइटम है J7 mobile phone है जो की under of stock group हमारा आता है Samsung क तो हम अपनी tally में वापस चले जाते हैं यहाँ पर J7 mobile phone ले लेते हैं और इसको under of डाल देंगे हम लोग किसके Samsung के यहाँ पर under of आने के बाद यहाँ पर आपको प्रेस करना होगा Alt C Alt C प्रेस करने के बाद यहाँ पर टाइप कर दीजे Samsung और इसके बाद यहाँ पर enter करके आ यहाँ पर set alter GST detail का आपको इसको yes करा के applicable कराना होगा और यहाँ से आपको आना होगा text bell के अंदर और जितना भी GST rate था वो आपको यहाँ पर fill कर लेना है तो मालीजे 18% का हमारा GST rate था हम इसको fill कर लेते हैं fill करने के बाद हम इसको enter करके save कर देते हैं save करने के बाद आपक आपका इसको save कर दीजे save करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ भी छेड़ खानी नहीं करनी simple enter करेके save कर देना है save करने के बाद आपकी जितनी भी quantity थी वह quantity यहाँ पर type कर लीजे तो हमारी जो quantity थी वह 100 pieces थी तो यहाँ पर हम 100 piece type कर लेते हैं इसके बाद इसका जो per piece rate था उता 40 dollar तो यहाँ पर हम ले लेते हैं 40 dollar का symbol लगा दीजे इसके साथ और enter press कर दीजे enter press करने के बद आप देखेंगे आपका total amount dollars के अंदर यहाँ पर show up हो गया इसके बद आप यहाँ पर enter press करिए यहाँ पर आप देखेंगे आपका rate of exchange भी यहाँ पर show हो गया तो यहाँ पर डाल देते हैं duties and taxes के duties and taxes लेने के बाद यहाँ पर आप GST select करेंगे और यहाँ पर CGST है तो इसे central tax के अंदर डाल देंगे और इसे enter करके save करा देंगे आप देखेंगे आपका taxation show हो गया फिर नीचे आईए यहाँ पर इसका amount था rate of exchange वो भी आपके amount यहाँ पर show up हो गया इसक इसे भी आप डाल दीजिए under of duties and taxes यहाँ पर GST ले ले लिजिए और इसे डाल दीजिए state tax के अंदर और simple enter एंटर करके आप इसे save कर दीजिए save करने के बाद फिर से enter प्रेस करिए और enter प्रेस करने के बाद इस entry को आप यहाँ पर provide GST ebay bill को no रखते हुए pass करा दीजिए यहाँ पर आपको new reference रखना है और यहाँ पर जो हमारा bill invoice number था वो था यहाँ पर आप देखेंगे excel 1 था और यहाँ पर इसे enter करके save करा देंगे जो भी हमने sale किया है उस item का जो भी amount है हम वो आपनी party से receive करेंगे तो amount यह रहा हमारा जो हमें अपनी party से receive करना है तो इसके लिए आपको F6 प्रेस करना होगा अपने keyboard से F6 प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा आपको एक बार after press करना है और after press करने के बाद आप यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे pre-allocate bill for payment receive journal voucher इस वाले option को आपको yes करा के रखना है यह आपका yes होना चाहिए और इसके बाद यहाँ पर आपका use debit and credit वाला option भी आपका yes होना चाहिए इन दोनों options को आपको yes करा के रखना है अगर आपके system में यह yes ना हो तो आप इसे yes जरूर कर लीजेगा हमने इसे पहले से yes करा रखा है अब इसके बाद यहाँ पर हम प्रेस करेंगे अपने keyboard से control plus x change mode करेंगे और यहाँ पर हम use करेंगे double entry डबल एंटर यूज करने के बाद जिस पार्टी से हमें amount receive करना है हम उसे पार्टी को select करेंगे यहां से select करने के बाद यहाँ पर हम एगेंस reference रखेंगे और जो हमारा reference number था हम उसको select कर लेंगे total amount हमारे सामने यहाँ पर represent हो जाएगा उसके बाद हमें यहाँ enter करना है enter करने के बाद आप देखेंगा हमारा जो total amount था वो rupees के अंदर यहाँ पर show हो गया शो होने के बाद आप फिर से एंटर करके नीचे आजाएंगे, नीचे आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक लेजर और क्रियेट करना होगा, तो यहाँ पर आपको प्रेस करना है Alt C, और Alt C प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको जो लेजर क्रियेट करना है, वो laser create करना है bank charges का, और इसको हम डाल देंगे indirect expense के, क्योंकि ये जो charges हमारे detect होगा, वो हमारा एक तरीके से indirect expense होगा, इसको हम control A करके simple save करा देंगे, अब यहाँ पर आप देखेंगे आपका ये total पूरा amount इसने ले लिया, तो हमारा जो actual detection amount था वो यहाँ पर आप देखेंगे, $200 हा, यानि $200 के हिसाब से, यानि bank ने जो हमारा charges detect किया है, $4720 में से, उसमें से $200 माइनस करना है हमें, तो ये calculation हम directly अपनी tally screen पर ही करेंगे, इसको आप किस तरह से कर सकते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ, इसके लिए आप जाएंगे वापस tally screen पर, और यहाँ पर जाने के बाद आपको एक बाद enterpress करना होगा, और यहां पर आपको सबसे पहले $ gains करना है, और यहाँ पर आपको लिए लिखना है $200,200 लिखने के बाद आप enterpress करेंगे और यहां पर लिखेंगे, zekeros लगाने के बाद एंटर प्रेस करेंगे एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे आपका जो टोटल अमाउंट था वह यहाँ पर शो हो गया 16,000 का इसके बाद आप यहाँ एंटर प्रेस करेंगे एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर वो अमाउंट टाइप कर देंगे लाइक हमने टाइप कर दिया 16,000 और उसके बाद हम एंटरप्रेस करेंगे, एंटरप्रेस करने के आद वही अमाउंट फिर से हमें यहाँ पर डालना होगा, यानि डॉलर का सिंबल देने के बाद, यहाँ पर आप लिखेंगे 200 डॉलर, टिटक्ट हो रहा है हमारा, जो कि हमार 80 रुपीज पर डॉलर के हिसाब से डिटक्ट होगा, यहाँ पर एंटरप्रेस करेंगे, तो अमाउंट टोटल हमारा यहाँ शो हो जाएगा, इसके बाद हम एंटरप्रेस करेंगे, एंटरप्रेस करने के बाद यहाँ पर想fir पर हमें लेना है बैंक का नेम, तो यहाँ पर ह CTRL A करके आप इसको सेफ करा देंगे, सेफ करने के बाद आप देखेंगे आपका जो टोटल अमाउंट था, वो यहाँ पर शो हो गया, और अगर आप 16,000 को प्लस करते हैं, और इसको इस अमाउंट को प्लस करते हैं, तो टोटल अमाउंट जो आपका आएगा, वो सेम देखें, इक्वल आ गया, इसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे, और यहाँ पर आपको सिंपल एंटर एंटर करके इसको सेफ कर देना है, तो इस तरह से आप मल्टी करन्सी का यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो, तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों में शेर कीजिए, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, कि आप तैली प्राइम के अंदर किस तरह से location क्रीट कर सकते हैं, यानि go down क्रीट कर सकते हैं, और stock को ट्रांस्वर कर सकते हैं, तो बने रही हमारे साथ, अगर आपको ہमारे यह वीडियो पसंद आया है, तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, subscribe कीजेगा और अपनी सभी दोस्तों में share कीजेगा तो चलिए वीडियो को start करते हैं आप देखेंगे हमने एक company यहाँ पर create की हुई है अब आपको जाना है अपने create वाले option पर create option पर जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने inventory master के अंदर एक option आपके सामने show होगा locations का आपको इस location वाले option पर click करना है click करने के बाद आपके सामने notification आएगी इसमें आपको करना है create now create now पर click करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी location create कर लेनी है यानि कि आपने godowns create कर लेनी है और इसको भी प्राइबरी लोकेशन में डालते हुए, मैं इसको भी सेफ कर दूँगा, और एक लोकेशन और क्रेट कर लेता हूँ, इन लोकेशन के नाम से, और इसको मैं डालूँगा, मैं इन लोकेशन के अंदर, इसके बाद मैं इसको सेफ कर देता हूँ, सेफ करने के मैं उसको transfer करूँगा तो सबसे पहले हम purchase में जाने के बाद यहाँ पर मुझे एक ledger create करना होगा किसी party का तो यहाँ पर मैं allc press करूँगा और किसी एक party का ledger create कर लेता हूँ जैसे माल लिजे मैंने create कर लिया अधिट्या corporation के नाम से एक party और इसको मैंने under-off डाल दिया sendry creditor एंटरप्रेस करने के बाद आप इसे control A करके save कर सकते हैं यहाँ भी आप control A करके save कर दीजे यहाँ भी आप control A करके save कर दीजे यहाँ पर आपको create वाले option पर click करना है यहाँ एंटरप्रेस करना है पर्चेस का तो मैं यहाँ पर पर्चेस का एक लेजर क्रिएट कर लेता हूँ और इसको अंडर ओफ डाल दूगा पर्चेस अकाउंट के इसके बाद यहाँ पर आपको एंटर एंटर करके यहाँ पर गूट्स लेना है यहाँ पर आप देखेंगे under of यानि यह mouse आपका किसके अंडर जाएगा तो यहाँ पर आपको alt c press करना होगा और यहाँ पर हम create कर लेते हैं like dell company का हमारा यह mouse है हम enterprise करेंगे यहाँ पर आप चाहें तो gst detail को yes कर सकते हैं अगर आप gst applicable करना चाहें तो मैं इसको yes कर देता हूँ और यहाँ पर आप ले सकते है taxable और यहाँ पर आप जो भी percentage देरा चाहें वो दे सकते हैं मैं लिचे मैंने दे दिया यहाँ पर 18% और इसके बाद enterprise करके मैंने इसको save कर दिया save करने के बाद यहाँ पर अपनी units आप लेंगे तो मैं यहाँ पर प्रेस करूँगा और c और यहाँ पर मैं type करूँगा n o s nos और इसे यहाँ पर आप इसकी full form लिख दीजे और इसके बाद यहाँ पर n type करते हुए numbers लेते हुए इसे save कर दीजे save करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना simple enter करके save कर देना है save करने के बाद अब आप से पूछेगा कि आप इसे किस location में मंगवाना चाहते हैं यानि यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जब भी आप किसी goods को जिस location में डालेंगे यहाँ पर यहाँ पर आपका goods represent होगा यानि यहाँ पर आप से location मांग रहा है कि आप इस goods को किस जगा पर मंगवाना चाह रहे हैं यहाँ पर स्पेस दबाएंगे स्पेस दबाने के बाद माल लीजिया है मैं यहाँ पर ले लेते हैं जड़ोदा कि हम जड़ोदा में इस item को मंगाना चाह रहे हैं जड़ोदा की go down में मैं चाहता हूँ मेरा item store हो जाए और इसके बाद मैंने यहाँ इसकी quantity डाल दी like 100 pieces enter press करूँगा और यहाँ पर इसका rate दे देता हूँ तो rate दे दिया मैंने like 350 rupees enter press किया मैंने और इसको save कर दिया save करने के बाद यहाँ पर मैं एक item और ले लेता हूँ और फिर से press करिये और यहाँ पर मैं ले लेता हूँ like keyboard और इसको under off डाल दूँगा मैं same del के ही यह भी मेरा del का item है यहाँ पर notes लेते हुए इसको भी आप control ले करके आप save कर सकते हैं save करने के बाद यहाँ पर location मांग रहा है तो मैं same location को फिर से ले लेता हूँ कि मैं यह दोनों की दोनों चीज़े same location में मंगबाना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पर जड़ोता ले लिया quantity 100 पीस दे दी और इसका जो rate था वो 550 रिपीस था और एंटर करके मैंने इसको save कर दि और यहाँ पर आप लेने के बाद यहाँ पर आप लेने के बाद यहाँ पर आप लेने के बाद यहाँ पर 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 लेने के आप इसे enter, enter करके save कर देंगे, save करने के बाद हम इस entry को भी यहाँ पर provide gst evable को no रखते हुए save करा देंगे, यहाँ पर आपको reference number 1 ही रखना है और यहाँ पर इसको save कर देना है, यानि कि हमारा जो जड़ोदा go down था, वहाँ पर हमारा जो stock था, वो आ चुका है, इसको check करने के लिए आप एक बार scap करके पीछे आएंगे, पीछे आने के बाद यहाँ पर आप अपने keyboard से alt g press कर सकते हैं, alt g press करने के बाद यहाँ पर आप लिखेंगे go down, go down summary पर enter press करने के बाद आप यहाँ जड़ोदा के अंदर जाएंगे, जड़ोदा के अंदर जाने के बाद आप आप देखेंगे total हमारे पास जो pieces हैं, वो 200 pieces हैं, यहाँ पर आप press करेंगे alt f1, alt f1 press करने के बाद आप देखेंगे keyboard हमारे पास 100 pieces हैं, और माुष हमारे पास 100 पीचिस हैं यहाँ से आप SCRAP करके पीछे आ जाएंगे पीछे आने के बाद यहाँ से अगर मैं आपको में मेल लोकेशन दिखाओ अगर हमारे पास कोई भी स्टाक नहीं है और अगर मैं संतन अगर से stock को transfer कर सकते हैं, एक गोडाओं से दूसरे गोडाओं में, तो इसके लिए हमें जाना होगा vouchers के अंदर, और vouchers में आने के बाद, यहाँ पर आपको प्रेस करना होगा, alt F7, alt F7 प्रेस करते ही, आपके सामने stock general का जो vouchers था, वो यहाँ पर open हो जाएगा, और यहाँ तो फिर है source और दूसरा है हमारा destination, यानि source part वो पार्ट होता है, जहां से हम goods को भेज रहे हैं, और destination वो पार्ट होता है, जहाँ पर हम goods को receive कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे? बहीं स्पेस उस करेंगे, बहीं स्पेस उस करने के बाद आप कॉंसे item को भेजना आप कितने pieces यहां से भेजना चाहरे हैं, तो हमने quantity दे दी like 50 pieces, मैं यहां से transfer करना चाहरा हूँ, आप बाकी दोनों go down के अंदर, यहां पर enter pass करेंगे, enter pass करने के बाद यहां पर अगर और भी कोई आप stock लेना चाहरे तो ले सकते हैं, तो मैं यहां पर space यूज़ करूँगा, यहां पर लेता हूँ मैं mouse, mouse लेने के बाद mouse के कितने pieces मैं transfer करना चाहरा हूँ, तो माल लिजए मैं mouse के 50 pieces transfer करना चाहरा हूँ, तो यहां पर भी हमें सबसे पहले लेना होगा, अपना go down, mouse के हमारे पास जो total quantity है, वो 100 की है, और यहां पर मैं 50 nose यहां से transfer कर दे रहा हूँ, transfer करने के बाद यहां पर enter press करिए, enter press करने के बाद यहां पर आपको क्या करना होगा, यहां पर space press करना होगा, space press करने के बाद यहां पर आप देखेंगे, आपका keyboard और mouse दोनों show हो गए, तो सबसे पहले हम keyboard को receive कर लेते हैं, यहाँ पर destination के अंदर, इसको use करने के बाद यहाँ पर आपको location लेनी होगी, आप किस location के अंदर इसको receive करना चाहरे हैं, तो माल लीजे मैं location जो है हमारी वो संतनगर है, मैं संतनगर के अंदर इसको receive करना चाहरा हूँ, कितने pieces receive करना चाह लिए कि बाकि कि फिंटिफित पीसिस है इसके. वह इन लोकेशन के अंदर ट्रांस्वर करना चाहरा हूँ. यहांपर हम फिरसे 25 पीसिस ले रेंगे और एंटर प्रस कर देंगे. enterprise करने के बाद दूसरा item जो था हमारा वो mouse था तो space दबा करके आप mouse ले लीजिए mouse लेने के बाद यहाँ पर space दबाईए और इसे आप किस जगा पर लेना चाहरे हैं तो मालीजी हम यहाँ पर लेते हैं वापस से संतनगर और यहाँ पर कितने pieces आप लेना चाहरे हैं तो यहाँ पर हम transfer करना चाहरे है 25 pieces यानि receive करना चाहरे है 25 pieces और यहाँ पर enter करके हम इसको save कराएंगे यहाँ पर फिर से आप space use करेंगे और फिर से आप ले लेंगे mouse और माउस को अब यहाँ पर बागी का जो 25 पीसिस था यानि नोस था पौन किस जगा पर ट्रांसर करना चाह रहे हैं यानि किस जगा पर रिसीव करना चाह रहे हैं यहाँ पर फिर से आप स्पेस दबाईए और यहाँ ले लिजे इन लोकेशन और यहाँ पर ले लिजे 25 नोस और enter प्रेस करने के बाद इस entry को आप यहां पर save करतीजिए, save करने के बाद आप यहीं पर press करिए alt g, alt g प्रेस करने के बाद यहां पर हम ले लेते हैं go down, go down summary लेने के बाद यहां पर हम enter प्रेस करेंगे, और enter प्रेस करने के बाद मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ in location in location के अंदर आप देखेंगे आपके पास total item है वो 50 pieces है तो यहाँ पर हम प्रेस करेंगे alt f1 alt f1 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे आपके keyboard जो है वो 25 nose है और mouse आपका 25 nose है तो यहाँ पर हम scap दबा के पीछे आजाएंगे और इसी तरीके से मैं आपको दिखा देता हूँ संतनगर, संतनगर के अंदर अगर जाकर के अगर आप alt f1 प्रेस करेंगे तो यहाँ पर भी आप देखेंगे keyboard का आपके पास जो quantity है वो 25 nose है और mouse की quantity 25 nose है तो इसके आप करके पीछे आजाएए अब मैं आपको जड़ोगा की location दिखा देता हूँ कि यहाँ पर हमारे जो 50-50 pieces transfer हुए है तो इसके अंदर कितना pieces बचा हुआ है इसपे एंटर प्रेस करिए और यहाँ पर हमारे पास 100 की quantity है और यहाँ पर अभी हमारे पास जो quantity थी वो 200 की थी Alt F1 प्रेस करिए Alt F1 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे keyboard हमारे पास 50 nose है और mouse भी हमारे पास 50 nose है तो इसके आप करके हम पीछे आ जाते हैं तो यह तो था हमारा stock transfer stock transfer आप 3 तरह से कर सकते हैं आप अपने keyboard से एक बार प्रेस करिए Ctrl प्लस H Ctrl प्लस H प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला जो हमारा journal voucher है वो है use for manufacturing journal अगर आप manufacturing के बारे में जानना चाहते हैं तो link के description में आपको वीडियो मिल जाएगी आप वहाँ से इसे देख सकते हैं इसमें हमने बताया हुआ है कि आप किस तरह के से manufacturing का use कर सकते हैं यानि raw material को आप किस तरह के से manufacture कर सकते हैं दूसरा यहाँ पर जो option है वो है use for stock channel जो मैंने recently अभी आपको बताया और इसके बाद हमारा next option है use for interlocation transfer interlocation transfer का मतलब यह हुआ कि माल लीजे आपके पास एक ही location है और एक ही location में आप goods को transfer करना चाह रहे हैं तो मैं यह भी आपको बता देता हूँ इस पर आप enterprise करिए enterprise करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने option आ रहा है destination location का यहाँ पर आपको वो location लेनी है जिस location में आप goods को transfer करना चाह रहे हैं तो माल लीजे हम space दबा करके यहाँ से ले लेते है in location मैं in location के अंदर goods को transfer करना चाह रहा हूँ यहाँ से आप space दबाएंगे space दबाने के बाद आप लेंगे कौन से item को आप in location के अंदर भेजना चाह रहे हैं तो हम यहाँ से keyboard select कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको लेना होगा पो location जिस location से आप goods को in location के अंदर transfer करना चाह रहे हैं तो हम ले लेते हैं यहाँ पर जड़ोदा और यहाँ पर आपको देनी होगी और यहाँ पर 5 पीसिस ले लेते हैं, 5 नॉस ले लेते हैं और एंटर करके हैं इसको सेफ कर देते हैं। सेफ करने के बाद आप फिर से प्रेस करिए Alt-G, Alt-G प्रेस करने के बाद यहाँ पर ले लिजए Go Down Summary और Go Down Summary लेने के बाद अगर मैं चेक करूं इन लोकेशन तो आप देखेंगे यहाँ पर 60 पीसिस शो हो गया, Alt-F1 दबा के आप चेक कर सकते हैं, 30 पीस आपके पास कीब का बचा हुआ है और 45 नोस आपके पास माउस का बचा हुआ है तो ये था हमारा stock transfer अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए और अपने सभी दोस्तों में share कीजिए नवशकार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ job costing के बारे में तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ job costing होती क्या चीज है जब भी कोई वेक्ति किसी project को लेता है उसे complete करने के लिए जिसमें उस काम को करने के लिए जितनी भी लागत लगती है जैसे wages, expenses, goods, इत्यादी इन सब के अलावा अपना profit add करने के बाद सामने वाली party यानि जिससे उसने project को लिया हुआ है उससे उन सभी expenses और income को लेना ही job costing कहला है जाता है अब इसे हमें एक example के through समझते हैं आप यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ contractor द्वारा building construction का project लेना यानि कोई भी person जब भी किसी project को receive करता है जैसे यहाँ पर हम बात करें building construction की इस building construction को लेने वाला है contractor तो यानि कि contractor के through जितनी भी building में expenses या income लगेंगी उसको सामने वाली party यानि जिससे उसने इस contract को लिया हुआ है उससे वो सारी के सारे expenses और income receive करेगा उसे complete करने के बाद यानि पहले वो advance में कुछ amount ले लेगा उसके work को complete कर देगा यानि उसके project को complete कर देगा complete करने के बाद अपना profit add करके वो उससे बाकी का amount receive करेगा तो आप देखेंगे यहाँ पर हमने कुछ letters लिखे हुए हैं कुछ raw materials लिखे हुए हैं vouchers के types हैं locations यानि go downs है cost center हमने बनाया हुआ है और direct expenses के कुछ amounts यहाँ पर लिखे हुए है तो इन सभी का use करके मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप Teleprime के अंदर किस तरह से इसका practically use कर सकते हैं तो हम एक company create कर लेते हैं यहाँ पर job costing के नाम से enter press करके आप इसे यहाँ पर select कर यह daily और इसके बाद enter करके save कर दीजे या फिर Ctrl A करके इसे save कर दीजे आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box और open होगा इस dialogue box के अंदर आपको तीन चीज़ों को applicable करना होगा जिसमें पहले से ही एक हमने applicable कर रखा है आप देखेंगे यहाँ पर पहला option है enable bill wise bill entry और उसके बाद आप देखेंगे just उसके नीचे ही एक option है हमारा enable cost center तो इस वाले option को हम यहाँ पर yes कर लेंगे yes करने के बाद हम नीचे आ जाएंगे नीचे आने के बाद आप यहाँ पर एक और चीज़ देखेंगे यहाँ पर लिखा है enable job costing तो इस वाले option को भी हम क्या करेंगे आपर yes करा देंगे yes करने के बाद आप यहाँ पर control A करके इसको save कर दीजिए अब हमारी जो company है वो create हो चुकी है तो इसके बाद हमारा जो next step है अब हमें create करना है कुछ ledgers तो ledgers create करने के रहे हम चले जाते हैं create वाले option पर यहाँ से चले जाते हैं ledgers के अंदर और यहाँ से हम अपने ledgers create कर लेते हैं तो देखे सबसे पहला जो हमारा ledger है वो है अधित्या corporation का तो यहाँ पर हम अधित्या corporation का एक ledger बनाएंगे और इसको under of डाल देंगे sendry creditor के sendry creditor के डालने के बाद हम इसको control A करके save कर देंगे इसके बाद हम एक ledger बनाएंगे kamal का kamal जो है हमारी वो party है जिसने हमें इस project को दिया हुआ है तो हम kamal का ledger बनाने के बाद इसको डालनेंगे sendry debitor के अंदर और इसको भी हमें control A करके यहाँ पर save कर देना है save करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक option है purchase का और sale का तो हम purchase और sale इन दोनों के ledgers से यहाँ पर create कर लेते हैं इसको डालेंगे हम लोग purchase account के अंदर और यहाँ पर enter करके आप इसे goods लेते हुए save कर दीजे इसके बाद हम ledger बनाएंगे एक sales account का इसको under of डाल देंगे हम लोग sales account के save करने के बाद अब आप देखेंगे दो ledgers हमारे पास और है एक ledger है हमारा transport of building charges का इसको हम यहाँ पर copy करेंगे copy करने के बाद हम यहाँ पर paste कर सकते हैं यह हमारा direct expense होगा इसका मतलब यह है कि जब भी हमारी company के अंदर जो भी goods को हम मंगवाएंगे किसी transport के जरिये तो वो उसका जो expense होगा वो हम यहाँ पर pay करेंगे तो इसलिए हम इसको direct expense में रखते हुए इसको save कर देंगे control ही करने के बाद इस building construction के काम को complete करने के लिए जितना भी हमारा wages का expense हुआ है हम इसका एक लेजर create कर लेंगे और create करने के बाद आप यहाँ पर आ करके इसको paste कर दीजे, paste करने के बाद हम इसे भी direct expense में ही डालेंगे, direct expense में डालने के बाद हम इसको हुआ है, तो हमने जो project लिया हुआ है, वो building construction का project लिया है तो हम यहाँ पर select करने के अपना building construction project इसको यहाँ से आप copy कर सकते हैं, नहीं तो फिर directly आप जाकर करके वहाँ लिख भी सकते हैं, तो इसको आपको लिखना कहा होगा, स्क्याप करके आप पीछे आजाए, पीछे आने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक option और show हो जाएगा, आपका cost center का, इस cost center पर आपको enterprise करना होगा, enterprise करने के बाद यहाँ पर आप इसे type कर लीजिए, इसके job costing for cost center, आप इस वाले option को यहाँ पर applicable कर देंगे, यानि yes कर देंगे, yes करने के बाद आपका यह option यहाँ पर show हो जाएगा, इसको आप yes कराएगे, yes करने के बाद आप इसे save कर देंगे, save करने के बाद scrap करके हम पीछे आ जाएंगे, पीछे आने के बाद अब जो हमारा next work होगा, वो होगा हमारा location create करना, यानि जो भी हम building construction में goods को लगाएंगे, उन goods को रखने के लिए हमें एक location चाहिए होगी, यानि हमें go down चाहिए होगा, तो हम उन go down को create कर लेते हैं, यहाँ पर चले जाते हैं हम लोकेशन के अंदर, लोकेशन में जाने के बाद यहाँ create now पे क्लिक करेंगे, create new पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपने go down का नाम दे दीजिए, जैसे मैं दे देता हूँ संत नगर, और enter करने के बाद इसको आप primary में दीजिए, अगर आप address पूरा fill करना चाहिए, तो fill कर सकते हैं, मैं फिलाल इसको blank चोड़ रहा हूँ, और यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा, यहाँ पर आपको building construction project select करना होगा, जो हमने अभी recently create किया था, इसको यहाँ पर select करने के बाद save कर दीजिए, तो हमारा यह work भी complete हो चुका है, अब हमें scap करके फिर से पीछे जाना है, अब हमें बनाना होगा stock group, तो stock group create करने के लिए आपको stock group के उपर जा करके enter press करना होगा, enter press करने के बाद, अब हम यहाँ पर अपने groups create कर लेते हैं, तो हमारा जो group है, वो है raw material, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं raw material, raw material लिखने के बाद आप इसे primary में डाल दीजिए, और enter enter करके इसको save कर दीजिए, save करने के बाद, scap करके फिर से पीछे आजाए, पीछे आने के बाद, अब आपको बनाना होगा units, units के लिए अंदर जाने के बाद, आपको enter press करना होगा, इसमें आपको, जो units बनानी है, आप यहाँ देख सकते हैं, हमारे पास जो goods purchase किये जाएंगे, उनकी units यह रही, यानि notes यानि numbers, bags के अंदर, trucks के अंदर, kg के अंदर, तो इन सब चीजों के अंदर हमारा यह, जो new units है, यह purchase की जाएंगी, तो हम इनके units create कर लेते हैं, फटा-फट, तो हम वापस चले जाते हैं अपनी टेली स्कीन पर, सबसे पहले हम बना देते हैं, kg का, आप यहाँ symbol type कर दीजे, kg, इसके बाद यहाँ पर इसकी full form लिख देजी है, kg, और उसके बाद enter press करके, यहाँ पर K दबाईए, यहाँ पर अब शो हो गया kg, इसको आप control लेकर सेव कर सकते हैं, या फिर enter करके सेव कर सकते हैं, दूसरा बना लेते हैं हम लोग बैक, यहाँ पर आपको इसकी full form लिख दे नहीं है, बैक्स, और इसके बाद यहाँ पर भी दबाईए, यहाँ पर आप देखेंगे, बैक्स शो हो गया, इसके बाद है हमारा truck, ट्रक के बाद यहाँ पर आप देखेंगे इसका कोई formal name नहीं है तो आप same यही नाम type कर सकते हैं, type करने के बाद यहाँ पर आप एंट्रेंटर करके इसको save कर दीजिए, यहाँ पर आपको इसको not applicable रखना होगा और इसे save कर दीजिए, और इसके बाद ह हमें बनाना होगा stock items, तो हम चले जाते हैं stock item के उपर, यहाँ पर आपको अपने items create कर लेने हैं, तो यहाँ पर हम देखते हैं हमारे items कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे हमारा पहला item है brick, तो हम इसको create कर लेते हैं, यहाँ पर इसको select करके आप स सेफ कर देंगे, कंट्रोल ले कर दीजिए, सेम इसी तरीके से हमारा जो next item है, वो है हमारा cement, इसको भी हम यहां से कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद यहां पर हम इसको भी पेस्ट कर देंगे, इसका जो group आएगा वो raw material ही होगा, यानि सभी चीजों का जो group है वो raw material ही है, अब यह cement हमें मिलता किसमे है, तो यह हमें bags में मिलता है, तो यहां पर bag ले करके, हमें इसे control करके save कर देंगे, इसी तरीके से आप देखेंगे, हमारा जो तीसरा item है, वो clay है, तो clay को हम यहां से क्या करेंगे, कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद यहां पर हम इसे भी paste कर प्रव मेट्रीयल डालेंगे और यहां पर इसे भी हम ट्रक रखते हुए सेफ कर देंगे सेफ करने के बाद आप देखेंगे यहां पर मैटल है हमारे पास तो मैटल को हम यहां से कॉपी करते हैं कॉपी करने के बाद यहाँ पर हम इसे पेस्ट करेंगे, पेस्ट करने के बाद इसको भी अंटर अफ रॉ मेट्रियल डालेंगे, और यहाँ पर हम ले लेंगे केजीज और इसे कंट्रोल ही करके हम लोग सेफ कर देंगे, और इसके बाद हमारे पास सैंट्स है, तो सैंट्स को पीछह आएंगे पीछह आने के बाद अपहने बनाना है वाउचर टैप तो हमें जाना होगा वाउचर टाइप के अंदर स्कैब करके आप एक बार उर पीछे चले जाएगे यहां से आपको आना होगा इंदर ब्वर हो जाएगा stock general के अंदर जाने के बाद आप यहाँ पर नीचे आ जाएंगे enter-enter करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने का option है गा name of class का यहाँ पर हम transfer का और consumption का दोनों के दोनों यहाँ पर stock general watcher create कर लेंगे इसे पहले हम type करेंगे आपको transfer करने के बाद यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा यहाँ पर जो पहला option है आपका use class for interlocation transfer यहाँ पर इसको पहले वाले को आपको yes कराना होगा इसकी बाद आप लिखेंगे आपका consumption तो यहाँ consumption type कर लेते हैं हम लोग और यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा आपका जो दूसरा option है use class for job costing consumption इस वाले option को आपको yes कराना होगा और इसे control ले करके save कर देना है तो हमारा यह work complete हो चुका है इसके बाद skip करके आप एक बार और पीछे आ जाएए PTA आने के बाद अब हमें जाना कहा है हम सीधे जाएंगे vouchers के अंदर अब हम goods को purchase कर लेते हैं यानि जितने भी raw materials है हम उसको purchase कर लेते हैं इसके लिए हम F9 प्रेस करेंगे F9 प्रेस करने के बाद यहाँ पर जो भी supply invoice number है वो यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं माल लिजे हमने यहाँ पर 101 दे दिया एंटर प्रेस करेंगे एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपकी जो पार्टी है जिससे कि आप अपनी raw materials को purchase कर रहे हैं उसको select करेंगे तो अधित्या कॉर्परेशन हमारी party है जो हमें raw material दे रही है हम इसको यहाँ पर select करेंगे यहाँ पर purchase का लेजन लेंगे और इसके बाद यहाँ पर space दबाने के बाद अपने items को हम लोग select कर लेंगे जैसे हम सबसे पहले ले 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 लेने के बाद यहाँ पर आप कि 50,000 और enter press करिए enter press करने के बाद इसका प्राइस था वो 10 रुपीस था enter करके आप इसे save कर दीजिए save करने के बाद space दबाएए दूसरा item slack कर लीजे cement का cement को भी आप रखेंगे main location के अंदर और इसकी जो quantity है वो 1000 थी तो यहाँ पर हम 1000 रखेंगे और enter press करने के बाद इसका प्राइस था वो 350 रुपीस था तो इसको भी enter करके हम लोग save कर देंगे फिर से enter press करते वो हम नीचे आ जाएंगे clay पे और clay को लेने के बाद यहाँ पर इसकी जो location है सेम उसी तरीके से हम main location ही रखेंगे इसकी जो quantity थी हम लोग एक बार देख लेते हैं click जो quantity है वो है 10 truck तो यहाँ पर हम लेते है time की quantity enter press करने के बाद इसका जो price था वो देख लेते है price क्या है इसका तो इसका जो price है वो 25,000 है तो यहाँ पर हम 25,000 दे देते हैं enter करके आप इसे भी save कर दीजे इसका फिर से enter करिए और enter करने के बाद यहाँ concrete ले लिजे concrete की जो location है वो main location ही रखते हुए यहाँ पर इसकी quantity थी वो 10 truck थी और इसका rate एक बार हम देख लेते हैं इसका rate था वो 35,000 था तो यहाँ पर हम 35,000 टाइप कर लेते हैं enter करके आप इसे save कर दीजे, save करने के बाद फिर से enter करिए और यहाँ से ले लेते हैं हम लोग metal, metal की जो location है सेम इसी तरीके से main location रखेंगे, इसकी quantity कितनी है तो इसकी quantity है 5000 और उसका price है 35 रुपीज तो यहाँ पर हम ले लेते हैं 5000 और यहाँ पर इसके जो price है वो 35 हम तो यहाँ पर हम 25000 टाइप करेंगे और enter करके इसको हम save कर देंगे, आप देखेंगे हमने जितने भी items से जितना भी हमारा raw material था जो कि हमारी इस project में जिन चीजों की जुरत पड़ने वाली है, हमने उन सभी items को यहाँ पर purchase कर लिया है, यहाँ पर आपका जो भी reference number होगा उसे लेते हुए, हम लोग enter करके इसको save करतेंगे, save करने के बाद आपको अपने keyboard से press करना होगा, alt plus F7, और अब हम करने वाले है stock transfer, तो यहाँ से चले जाएंगे transfer के उपर, transfer पर जाने के बाद आपको यहाँ पर space दबाना है, और यहाँ पर ले लेना है संतनगर, यानि destination के अंदर आपको वो location लेनी है, जिसके अंदर आप goods को transfer करना चाह रहे हैं, तो माल लीजिए संतनगर के अंदर हम अपने सभी goods को main location से transfer करना चाह रहे हैं, तो यहाँ सारी goods select कर लेते हैं हम लोग, सबसे पहले हम ले लेते हैं bricks को, brick को लेने के बाद location अभी यह कहाँ पर है, तो यह है main location के अंदर, इसकी कितनी quantity आप यहाँ पर transfer करना चाह रहे हैं, तो हम सारी कि सारी quantity यहाँ पर दिखा देंगे, कि हम सभी quantity को यहाँ पर transfer कर रहे हैं, तो इसकी जो quantity थी 50,000 तो यहाँ पर हम 50,000 दे देते हैं, और उसके बाद enter press करेंगे, enter press करने के बाद जो next item था हमारा, वो था cement, cement भी हमारा main location में रखा हुआ है, और इसकी जो quantity थी, वो कितनी थी, 1000 थी, तो यहाँ पर हम 1000 bags ले ले लेते हैं, और इसको enter करके save कर देते हैं, इसके बाद नीचे आ जाते हैं, clay की बाद करें, तो clay हमारा main location में ही रखा हुआ है, और इसकी जो quantity थी, वो 10 track थी, तो हम इसको भी लेते हुए enter कर देंगे, clay के बाद आप देखेंगे concrete, concrete भी हमारा main location में है, और यह भी हमारे पास 10 track था, तो इसको भी हम 10 track लेते हुए enter कर देंगे, concrete के बाद हम metal ले लेते हैं, metal लेने के बाद यहाँ पर भी हम main location लेंगे, और इसका जो quantity था, वो तो main location से संत नगर के अंदर transfer हो चुका है, इसके बाद हमें consumption करना है, यानि कि जो भी हमारा item है, हम उस item को अपनी building बनाते समय use कर चुके हैं, यानि उसको हम consumption दिखा देंगे, उसको हम concept कर चुके हैं, तो उसके लिए आपको अपने keyboard से alt F7 दमाना होगा वापस से, और यहाँ आपको लेना होगा consumption, consumption लेने के बाद और उन सभी items को यहाँ पर हम select कर लेंगे एक एक करके, जैसे हम लोग लेते हैं bricks को, brick को लेने के बाद यहाँ पर space दबाएंगे, यहाँ से ले लेंगे हम लोग संत नगर, और अब हम बताएंगे कि कितनी quantity हमारी use हो चुकी है, तो यह अगर आप चाहें तो अपनी quantities को decrease भी कर सकते हैं, हम यहाँ पर पूरी की quantity लगा दे रहे हैं, तो यहाँ पर जो brick की quantity थी, वो थी 50,000, तो यहाँ पर हम 50,000 टाइप कर लेते हैं, और enter करके नीचे आजाते हैं, नीचे आने के बाद हमारा जो दूसरा item था, वो cement था, cement हमारा है कहाँ पर, तो cement हमारा संतनगर में है, इसकी कितनी quantity थी, इसकी quantity थी 1000, तो इसको पूरा का पूरा हम ले लेते हैं, 1000, enter करके नीचे आजाएंगे, cement के बाद हम ले लेते हैं clay को, तो clay हमारा कहाँ पर है, हमारा यह संतनगर के अंदर है, इसकी कितनी quantity use हुई है, तो इसके भ हम metal की बात करें तो metal ले लेते हैं metal हमारा अभी संतनगर में है और इसकी कितनी quantity हमारी यूज हो चुकी है तो इसकी जो quantity थी वो 5000 थी तो यह 5000 हम टाइब कर लेते हैं एंटर करके हम नीचे आजाएंगे नीचे आने के बाद हम लेते हैं सेंट्स को सेंट्स हमारा कहां पर यह भी संद्मगर के अंदर है यहाँ पर इसकी quantity कितनी थी टेंटरक थी तो इसको भी हम लेकर यहाँ पर सेव कर देंगे चितना भी आइटम हमने पर्चेस किया था वो को कंजप्शन में यूज किया है और उसके बाद हम इसे सेफ कर देंगे सेफ करने के बाद आपको अपने कीवोर्ड से प्रेस कर नौग प्रेस करने के बाद अब हम क्या करेंगे हमारी जो पेमेंट थी यानि कि जो अमारे एक्स्टा एक्सपसस थे r आप पैसे दिये हैं वो एक लाग रुपे दिये हैं तो ये लाग रुपे हमारा और भी खर्च हुआ है तो इसकी पेमेंट कर लेते हैं हम लोग आप वापस टैली में आ जाईए पेमेंट में जाने के बाद यहां पर आप स्पेस दबा दीजिए स्पेस दबाने के बाद यहां पर तो इसका expense amount था हमारा 50,000 यहाँ पे हम 50,000 टाइब कर लेंगे और enterprise करेंगे enterprise करने के बाद आप बताना होगा आपको कि आखिर यह cost जो आपकी लगी है वो जो लागत आपकी लगी है वो किस जगा पे use हुई है तो space दबा करके हम ले लेंगे building construction project यानि हमने building construction project के लिए यह 50,000 खर्च किया है ट्रांसपोर्ट के अंदर इसको हम एंटर करके save कर देंगे, सेम इसी तरीके से हमारा जो next expense था वो था wages wages में हमने लाग रुपे खर्च किये हैं तो यहाँ पर एक लाग रुपे हम ले लेंगे enterprise करेंगे, enterprise करने के बाद यहाँ पर भी आपको बताना होगा कि आपने जो यह लाग रुपे खर्च किये हैं, वो किस चीज के ओपर खर्च किये हैं, तो हम यहाँ बता देंगे हमने इसको भी building construction project के लिए यूज किया है, तो इसको भी हम enter करके save कर देंगे, यहाँ पर आप देखेंगे 1.5 लाग रुपे आपके एक्स्ट्रा कर्च हुए हैं, इसके बाद हम इसे enter करके save कर देंगे, इसके बाद आपको display में आना है, यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने display mode reports का एक option आएगा, इसके बाद करिए Alt F1, Alt F1 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे, हमारा जो consumption amount था, वो तो 18,75,000 रुपे, यानि कि 18,75,000 रुपे का हम construction कर चुके हैं, जिसमें हमने उन सभी items का use किया है, इसके अलावा आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे सामने और शो हो रहा है, direct expense का, जिसके अंदर transport का charges है और wages का charges है, अगर इन दोनों को हम include करते हैं, तो include करने के बाद जो हमारा total amount बनता है, वो 20,25,000 रुपे बनता है, यानि इतना पैसा हम खर्च कर चुके हैं, इस building को complete करने के लिए, तो हमारी यह building complete हो चुकी है, अब हम क्या करेंगे, जिसकी वो building थी हम उसे sale कर देंगे, यानि कि उसको hand over कर देंगे, hand over करने के बाद उससे हम amount receive करेंगे, अब आप देखेंगे हमारा जो खर्चा है, खुद का 20,25,000 रुपे हो चुका है, तो हम उससे कम से कम 25,000,000 रुपे लेंगे, जिसमें हमें भी कुछ profit होना चाहिए, तो मैं आपको ये entry किस तरीके से pass करेंगे, वो भी समझा देता हूँ, skip करके आप एक बार पीछे आजाए, पीछे आने के बाद आपको जाना होगा, वापस से vouchers के अंदर, यहां से आपको जाना होगा, vouchers के अंदर, vouchers में जाने के बाद आपको अपने keyboard से ट्रेस करना होगा, F8, F8 ट्रेस करने के बाद यहां पर आपको control H दबाना है, control H दबाने के बाद यहां से आपको लेना है as voucher अब यहां पर आपके सामने तीन options है पहला item invoice तूसरा accounting invoice और तीसरा as voucher आप हमारे description में जाकर के वहां से इन वीडियोस को देख सकते हैं आपको यहां पर select करना है as voucher as voucher प्रेस करने के बाद यहां पर आपनी party select करेंगे तो party है हमारी कमल जिसको हम इस project को sale कर रहे है यहां पर आपको control A दबाना होगा यहां पर भी control A दबाना होगा यहां पर आप amount डालिए कितने का आप इस project को sale कर रहे है तो हम देदेते हैं यहां पर 25 लाग रुपे क्योंकि हमारा 20,25,000 रुपे तो खुद की लागत लगी वी है और उसके बाद हमें भी profit होना चाहिए तो यहां पर हमें save sale करेंगे 25 लाग में 25 लाग amount type करने के बाद enter press करेंगे enter press करने के बाद यहां पर आपको new reference रखना है और enter enter करते हुए यहां पर आपको sale ले लेना है sale लेने के बाद आपको यहां पर enter press करना है यहां पर आपके सामने एक option आगया name of cost center तो यहां पर space दबाते हुए यहां पर building construction project आप select करेंगे हमने जो building construction project था वो 25 लाग रुपे का sale कर दिया हम यहां पर इसे enter करके save कर देंगे अब scrap करके एक बार पीछे आजाएए फिर से हम वापस display mode में चले जाते हैं यहां से चले जाते हैं statement of inventory के अंदर यहां से चले जाते हैं job work analysis के अंदर और यहां से हमें select करना होगा building construction project और यहां पर आपको प्रेस करना होगा alt f1 alt f1 प्रेस करने के बाद अब आप देखेंगे हमारी जो खुद की लागत थी वो 18,75,000 रुपे थी जिसमें की हमने 1,500,000 रुपे का और other expense पे किया था यानि direct expense पे किया था इन दोनों को हमने include किया तो हमारा जो total amount था वो 20,25,000 यहां पर show up हो गया जिसको हमने sale किया 25,000 रुपे में जिसमें हमें net profit आया 4,75,000 रुपे यानि यह जो 4,75,000 रुपे है यह हमारा net profit है तो यही है पूरा process आपका job costing का नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप टैली प्राइम के educational version को किस तरह से gold version में convert कर सकते हैं यह वीडियो बहुत ही beneficial होने वाला है इसे आप पूरे one month तक use कर सकते हैं इसके इंदर आपको बहुत सारे features दिखाई देंगे जो कि आप professionally use कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को start करते हैं start करने से पहले आपसे निवे देना है अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर लें हम इसी तरह से आपके लिए बैतरीन वीडियोज लाते रहेंगे आपको अपना Google browser open कर लेना है और यहाँ पर क्लिक करना है आपको tally solution tally solution पर enterprise करना है enterprise करने के बाद आपके सामने जो सबसे पहला वाला link नजर आएगा इस पर आपको click कर देना है इस पर click करने के बाद आपको scroll करके सबसे नीचे आजाना है नीचे आने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा take a trial free का इस पर आप click करेंगे इस पर click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने get 7 days free trial का option आपके सामने दे रहा है यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने नोटिफिकेशन है कि आप इसे साथ दिनों तक यूज कर सकते हैं लेकिन जब आप इसे एक्टिवेट कर लेंगे तो आप इस वर्जन को 30 डेस तक यूज कर पाएंगे तो चलिए मैं आपको इसे करके दिखाता हूँ इसके लिए आपको छोटा सा यह form फिल करना होगा यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद आपसे पूछेगा कि आप है कौन कोई business owner है कोई accountant है कोई students है या others है तो यहाँ पर हम ले लेते हैं as a student और यहाँ पर इसकी nature of business यह automatic आपका hide हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम टाइप करना होगा तो मैं यहाँ पर नाम टाइप कर देता हूँ इसके बाद यहाँ पर आपको अपना phone number टाइप कर देता हूँ phone number लिखने के बाद यहाँ पर आपको email id टाइप करनी होगी Mail ID पर आपको उसका Serial Number भेज दिया जाएगा तो वो Serial ID हम अपने Tally Prime के अंदर फिल करेंगे इसके बाद आपको चले जाना है अपनी Mail ID पर Mail ID पर आप देखेंगे आपके सामने एक Serial Number और एक Activation Key आपके सामने रिपर्जन्ट हो जाएगी इस Activation Key और Serial Number को आपको कहां पुट करना है वो मैं आपको अभी बताता हूँ इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा Tally Prime का Software आपको डाउनलोड करना होगा यहाँ से आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका Tally Prime का Software आपको डाउनलोड करना है इसको Open होने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक Option आगया Configure का और Accept का तो हम यहाँ पर Accept को क्लिक करेंगे इसके बाद आपको जाना होगा Activate New License पर इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने Serial Number मागेगा जो Serial Number हमारी Mail ID पर भेजा गया है तो हम उस Serial Number को यहाँ पर Type कर लेते है आपको जाना होगा अपनी Mail पर Mail पर जाने के बाद यहाँ से हम Serial Number को यहाँ से क्या करते है Copy कर लेते हैं यहाँ से और Tally Prime के अंदर जाने के बाद यहाँ पर उस Serial Number को Paste कर दीजिए Enter प्रेस करिए अब आपसे Activation की मांग रहा है तो Activation की हमारी क्या है वापस आप चले जाएए यहाँ पर और अपनी Activation की को यहाँ से Copy कर लीजिए Copy करने के बाद आप इसे भी यहाँ पर क्या करेंगे Paste कर लेंगे इसके बाद आप देखेंगे आपके पास यहाँ पर .NET ID आपसे मांग रहा है तो आपकी जो .NET ID थी यानि जो आपकी Mail ID थी वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी तो मैं उसको यहाँ पर फिल कर लेता हूँ Mail ID फिल करने के बाद आपको Simple Enterprise करना होगा Enterprise करने के बाद आपको यही Mail ID दुबारा से टाइप करनी होगी तो हम इसे दुबारा से टाइप कर लेते हैं इसके बाद आपको Enterprise करना होगा Enterprise करने के बाद यह थोड़ा सा समय ले सकता है इसे चलने दीजिए इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने तीन option यहाँ पर show हो जाएंगे सबसे पहला continue in educational board दूसरा आपको option आएगा use license from network और तीसरा आपको option आएगा unlock exiting license तो हम क्या करेंगे यहाँ पर unlock exiting license पर click करेंगे इसके बाद आप से unlock key मागी जाएगी यह unlock key आपको अपनी mail ID पर मिल जाएगी इसके लिए आपको अपनी mail ID फिर से open करनी है और यहाँ पर आप देखेंगे आपका यहाँ पर एक unlock key आपके सामने show हो जाएगी यहाँ आपके पास एक mail और आएगी और यह आपकी unlock key यहाँ से आपको copy करके अपने टैली प्राइम के अंदर ले जाकरके आपको इसको paste करना होगा unlock key डालने के बाद आपको enter paste करना है आप देखेंगे आपके सामने congratulations का एक message आ गया your license is successfully activated आप देखेंगे आपका जो टैली प्राइम educational mode में था आप देखेंगे आपका gold में convert हो गया है तो इस तरह से आप अपने टैली प्राइम के educational mode version को gold version में convert कर सकते हैं अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो channel को like कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share कीजेगा और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे bank reconciliation के बारे में यानि BRS के बारे में BRS होता क्या है? BRS basically एक concept होता है जिसके अंदर हम bank के द्वारा की गई transaction को अपने द्वारा की गई transaction के through match करते हैं जैसे मान लीजिए कि हमारे पास जो transaction है यानि हमने जो भी payment की entry अपने bank के द्वारा की है उसकी entry हमने tally prime के अंदर कर रखी है अब bank भी अपनी debit credit की entry पास करता है जिसका example मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ तो bank ने जो हमारी entry यहाँ पर पास की हुई है उसके according जो भी हमारा amount month के last में reflect होता है और वही amount अगर हमारे tally prime के अंदर भी same amount reflect होता है तो यह हमारा एक तरीके से match हो जाता है लेकिन अगर यह match नहीं होता तो हमें इसे रिकंसलेट करना पड़ता है यानि bank रिकंसलेशन करना पड़ता है हमें ये देखना पड़ता है कि आखिर ऐसी कौन सी transaction हमने नहीं की है या ऐसी कौन सी transaction हमसे छूट गई है जिसकी वज़े से हमारा bank का जो amount है वो हमारे इस tally के account से reflect नहीं हो पाग जैसे example के लिए आप देखेंगे यहाँ पर हमने कुछ entries कर रखी है जिसके अंदर हमने total debit और credit दिखाया हुआ है जिसके अंदर आप देखेंगे total amount जो हमारे से हमने reflect हो रहा है वो 36,640 रुपे का amount reflect हो रहा है कि ये amount आपके account में balance है लेकिन अगर हम tally की बात करें यानि अपने transactions की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास जो amount होना चाहिए वो amount होना चाहिए 36,870 रुपे यानि हमारे पास जो फर्क आ रहा है वो फर्क आ रहा है 230 रुपे का यानि 230 रुपे bank हमारे minus कर रहा है अब जब देखेंगे यहाँ पर हमने SMS charges को highlight किया हुआ है यानि कि जब bank transaction करता है तो कभी-कभी कुछ charges ऐसे होते हैं जो charges extra bank deduct कर लेता है या तो फिर कुछ charges ऐसे होते हैं जो charges हमें पता ही नहीं होता और bank उसको deduct कर लेता है इसकी वज़े से हमारे tally software के अंदर जो हमने अपनी passbook बना रखी होती है उसके अंदर और अगर हम अपनी bank की passbook को दोनों को आपस में check करें तो दोनों के अंदर फर्क आ जाता है जैसे आप यहाँ पर देखेंगे 230 रुपए का फर्क है जो की SMS charges का है अगर हम बात करें SMS charges की तो SMS charges की बारे में हमें पता ही नहीं था जो detect हो चुका है हमारे bank account से और अगर हम Teleprime के अंदर देखें इस शीज को तो इसकी entry हमने पास नहीं की है जिसकी वज़े से हमारा जो amount है वो यहाँ पर 230 रुपए ज्यादा शोग कर रहा है यानि कि अगर हम बात करें debit की तो total debit amount हमारा है 37,870 होना चाहिए हमारे recording और credit amount होना चाहिए 63,130 रुपए हमारे bank account हमारे account से match नहीं हो पाता तो example के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक statement डाउनलोड की हुई है जिसके अंदर आप देखेंगे हमने 1 month की पुरी मई की transaction करी है जिसके अंदर हम बाद में month के last में रिकंसलेट करेंगे मैंने आपको बताया कि हमारा जो total amount है यानि कि अगर हम बात करें debit amounts की तो debit amount हमारा जो बनता है वो यहाँ पर bank के according 63,360 रुपए बनता है लेकिन अगर हम tally की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास जो amount बनता है वो 63,130 रुपए बचता है यानि कि 230 रुपए का जो है हमारे पास फर्क आ रहा है तो यहाँ पर हमारा जो amount है 36,870 रुपए और अगर हम bank के अंदर इसी चीज़ को चेक करें तो यहाँ पर हमारे सामने है 36,640 रुपए यानि सेम 230 रुपए का फर्क अब आप देखेंगे यहाँ पर हमारी एक entry है SMS charges की जिसको मैंने highlight किया हुआ है यह SMS charge basically bank ने हमारे account से deduct कर लिया है जिसके बारे में हमें पता नहीं था जब हमने statement को download किया तब हमें जाकर पता चला कि हमारे 230 रुपए bank ने deduct कर रखे है अब इसकी entry हमने टेली प्राइम के अंदर पास नहीं की हुई है जिसकी वज़े से हमारा amount जो है वो perfectly reflect नहीं हो पा रहा है तो अब इस चीज को किस तरीके से match किया जाता है यही हमारा bank reconciliation का process है तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं मैं आपको दिखाता है पिस तरीके से bank reconciliation कर सकते हैं इसके लिए एक बार हम स्कैप करके पीछे चले जाते हैं मैं आपको शुरू से बता देपा हो कि आप कि तरीके से कर सकते हैं अब आपको जाना होगा यहाँ पर बैंकिंग के अंदर, बैंकिंग के जाने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा bank reconciliation का, आपको इस पर click करना है या enterprise कर सकते हैं, और यहाँ पर आपका bank आपके सामने show हो जाएगा, आपको यहाँ पर enterprise करना होगा, enterprise करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर हमारी जितनी भी transaction है, यहाँ पर वो सारी कि सारी transaction हमारी show हो जाएगी, अब हमें करना क्या है, अब हमें देखना है अपने bank की transaction, हमने cash deposit किया है, 50,000 रुपए, जो कि हमारा account balance यहाँ पर 50,000 रुपए show हो रहा है, किस date को हमने deposit किया था, 1 मई 2021 को, अब यही entry, अब हम चेक करते हैं अपनी teleprime के अंदर, तो आप देखेंगे, यहाँ पर 1 मई 2021 को cash deposit हुआ है, 50,000 रुपए, bank के अंदर जो date है, वो 1 मई ही है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको reconslate करेंगे, अब मैं आपको एक एक करके reconslate करके दिखाता हो कि आप bank के date को और इसके date को दोनों को match कैसे करते हैं, होता क्या है कि हम transaction किसी odd date पे करते हैं, और कभी-कभी bank उस पैसे को किसी odd date में detect कर लेता है, या तो receive कर लेता है, जैसे मान लीजिए, यहाँ पर हमारे सामने एक Aditya Corporation है, जिसको हमने कोई check issue किया है, 11 मई 2021 को, लेकिन Aditya Corporation ने इस check को 11 मई को ना लगाते हुए, इसने इसको 2-3 दिन late कर दिया, यानि कि इस ने इस check को लगाया 13 मई को, अब हुआ क्या, bank जो है, वो अपनी transaction entry 13 मई को दिखाएगा, और हमने जो entry pass किये, वो हम दिखाएंगे 11 मई को, यानि कि हम दिखाएंगे 11 मई को, यानि कि ह इसी date के फर्कों हम यहाँ पर consulate करते हैं, यानि कि यहाँ पर आप देखेंगे bank date का एक option आपके सामने शो होता है, जिस date पर हमने कोई entry pass की है, और वो same date पर ही transaction हो जाती, यानि आप bank के अंदर से वो amount detect हो जाता है, या फिर reflect हो जाता है, तो उस date को यहाँ पर हम fill करेंगे, यही हमारा reconsulate होता है, लेकिन अगर कोई date ऐसी हो जाती है, जैसे मैंने आप से बताया अधित्या corporation की, कि यहाँ पर हमने 11 तारीक को उसको payment करी थी, लेकिन उसने 13 तारीक को लगाया वो पैसा, और हमारे bank के अंदर वो reflect amount 13 तारीक को शो कर रहा है, यानि 13 तारीक को वो पैस मई 2021 को हमने cash deposit किया था 50,000 रुपे, तो आप देखेंगे इस entry को आपको यहाँ पर ढूनना होगा, कि वो entry है कहाँ पर, तो आप देखेंगे सबसे उपर हमें वो entry दिखाई दे रही है, हमने 1 मई 2021 को cash deposit किया था 50,000 रुपे, तो यहाँ पर bank की जो date है, और हमारे पास जो हम reflect हो गया, इसी तरीके से अब हम check करते हैं, हमने electricity charges का bill pay किया हुआ है, 5 मई 2021 को, अब check number जो था, वो हमारा था 18,0001, अब इसको हम check करेंगे अपने bus book के अंदर, तो यहाँ पर देख लेते हैं, electricity charges हमारा यहाँ पर है, 18,0001, और यहाँ पर amount देखेंगे, इसका amount है, 5550, और इ यानि कि यह जो date है, इसी date को हम अपनी tally prime के अंदर यहाँ पर mention कर देंगे, तो यहाँ पर हम 5 दे देते हैं, 5 मई 2021, आप देखेंगे, हमारा जो amount था, वो यहाँ पर reflect हो गया, आप देखेंगे, यहाँ पर balance as per bank, यानि हमारे bank में जो amount बचा है अब, वो आगया 44,450 रुप 65,2021 को e-service का कोई charge हमने पे किया है, 500 रुपेगा, तो चलिए, इसकी entry pass कर लेते हैं, date हमारी 65,2021, चले जाते हैं, tally screen के अंदर, और यहाँ पर तीसरी entry है हमारी e-service की, आप देखेंगे, यहाँ पर payment हमने की हुई है, same bank transfer है, 5 मई 2021 को, अब आप यहाँ पर देखेंगे, हमने जो entry pass की है, वो 5 मई 2021 को की है, लेकिन अगर हम इसी चीज़ को यहाँ पर चेक करते हैं, यनि bank ने इस पैसे को कब deduct किया, 65,2021 को deduct किया है, तो हमें क्या करना है, हमें इसमें वो date देनी है, जिस date पे bank ने इसको deduct किया था, तो हम यहाँ आपर 6 तारिक देदेंगे, 6 तारिक को इसी तारिके से अब हम चले जाते हैं, next entry पर, यहाँ पर आप देखेंगे, telephone charges है हमारा, जो हमारा checkbook number है, वो है 18 0002, amount है हमारा 1580 रुपे का, और date है हमारी 85 2021, तो अब 8 तारिक को हमने 1580 रुपे का telephone bill पे किया है, अब इसको हम ढूंडते हैं अपनी टेली प्राइम के अंद 8 मई, वो date बिल्कुल सेम है, यहाँ पर भी, यानि same date पर हमारी transaction हो गई है, तो हम यहाँ पर वही date देंगे, 8 तारिक, और यहाँ पर आप देखेंगे, हमारा balance as per bank था, वो फिर से maintain हो गया, आप देखेंगे, 42 370 रुपे यहाँ पर शो हो गया, इसको फिर से हम लोग चेक क की है, तो हमारा जो amount बनना चाहिए, वो 73,70 रुपे बनना चाहिए, बैंक के हिसाब से, तो अब हम इस entry को यहाँ पर देख लेते हैं, चले जाते हैं, टेली स्क्रीन के ऊपर, और यहाँ पर अगर हम देखेंगे, तो यहाँ देखें, receipt की entry है हमारे पास, अधित्या amount receipt हुआ है, यहाँ पर आप देखेंगे, 11 मही 2021 को, अब आप देखेंगे, यहाँ पर जो bank की date है, अधित्या corporation की, वो 11 मही 2021 ही है, तो यहाँ पर भी जो date है, वो बिल्कुल सेम है, तो हम यहाँ पर date देदेंगे 11 तारिक, अब आप देखेंगे, यहाँ पर जो हमारा amount था, 47 70-370 इसको चेक करिए यहां से 70-370 बिल्कुल accurate match हो रहा है सेम इसी तरीके से हम फिर से नीचे आ जाते हैं अब आप देखेंगे एक payment की entry हमने पास की है संदीब को यानि संदीब को हमने 25,000 रुपए की payment की है और जो date है हमारी वो है 15-5-2021 को यानि 15-5-2021 को bank ने हमारे account से 25,000 डिटक की है तो चलिए इस entry को देख लेते हैं संदीब की हमने entry पास की है तो यहां पर देखेंगे संदीब की हमने entry पास कर रही है payment की जिसका check number है 18-0003 15 मई को हमने इसकी entry पास की है अब bank इसको किस date पे डिटक कर रहा है तो यह bank हमारे डिटक कर रहा है same date पर 15 मई को ही तो पर आप देखेंगे 15,000 रुपे पे करने के बाद 22,370 रुपे बिलकुल accurate amount हमारा शोग हो रहे हैं। सेम इसी तरीके से आप देखेंगे एक transaction हमारी और है कमल कॉर्परेशन की इसने हमें 15,000 रुपे पे किया यानि इसने हमें 15,000 रुपे दिये हैं हमारे account में यह amount credit हुआ है यानि bank की according हमारे account में होना चाहिए 67,370 रुपीज अब कमल कॉर्परेशन की हम लोग entry चेक कर लेते है 18,500,21 को हमारे account में amount deposit हुआ है तो चलिए चेक करते हैं यहाँ पर आप देखेंगे कमल कॉर्परेशन की entry है हमारे पास receive हुआ है चेक नमबर है हमारा 18,0004 16 मही 2021 को यानि कि हमने जो entry है वो 16 मही को ही pass कर रखी है लेकिन bank में जो पैसा हमारे सामने reflect हुआ है यानि bank में जो प 67,370 रुपीज अब इसको हम वापस चेक करते हैं तो चेक करिए 67,370 रुपीज reflection होगे amount हमारा अब यहाँ पर बात करते है SMS charges की यह entry आपके बहुत ही काम की entry है अब आप यहाँ पर देखेंगे 25,21 को हमारे account से SMS charges detect हुए है 230 रुपे जिसके बारे में हमें knowledge नहीं थी और अ हमारे पास जो amount reflect होना चाहिए वो 67,140 होना चाहिए तो अब यहाँ पर अगर हम चेक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने कोई भी SMS charges की entry नहीं है तो इसके बाद हमें करना क्या है हमें एक entry पास करनी होगी bank charges की तो इसके लिए आपको वापस जाने की जुरत नहीं है आप payment की entry पास करनी है तो यहाँ पर F5 लेंगे F5 लेने के बाद हमें एक ledger create करना पड़ेगा SMS charges का तो यहाँ पर माल्ट सी कर लेते हैं यहाँ पर लिख लेते है SMS charge अब इसके बाद इसको डाल देंगे हम लोग indirect expense के कि यह हमारा indirect expense है और इसके बाद जो हमारा amount था वो amount एक बार पर शो हो गया हम इस entry को pass कर देंगे किसट पर हम सेटरी को pass कर रहे हैं तो यहाँ पर देखेंगे SMS charge हमारा कटा है वो EB25 2021 को हमारा डिटकत हुआ है तो यहाँ पर हम AB2 करेंगे और यहाँपर हम डेट ले लेंगे 25 2021 और यहाँ पर भी सेमडेंगे 22 specified 21 और यहाँ पर भी देट थी वो थी 25 एंटर पैस करेंगे और उसके बाद हम इसे एंटर करके सेफ कर देगे सेफ करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर SMS चार्जिस की जो हमारी एंटरी थी वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो गई यहाँ पर चार्जिस की जो हमारा अमाउंट था 67,140 रुपीज हो गया और इसको गर हम यहाँ पर चेक करते हैं तो 67,140 रुपीज यहाँ पर मेंटेन हो गया अब बात करते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, एक चेक हमने इशू किया है, पवन इंडस्टीज को कितने अमाउंट का 18500 रुपेगा, डेट किया है हमारी 25-2021 को हमारे अकाउंट से पैसा डेटक किया गया है, तो चले जाते हैं वापस अपनी टेली पर, यहाँ पर चले जा जाएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, इसका जो बैलन्स था, आटमाटिक फिर से मैंटेन हो गया, अब इसको अगर आप चेक करेंगे, तो 48,640 यहाँ पर शो हो रहा है, तो यहाँ पर फिर से चेक करते हैं हम लोग, 48,640 रुपेए यहाँ पर अमाउंट हमारा रिफ्ल क्रिएशन हमारे सामने शो हो रहा है, पेमेंट के एंट्री हमने कर रही है, चेक नमबर हमारा यह है, 23 मार्च को हमने अपनी टैली के अंदर इसकी एंट्री कर रही है, लेकिन हमारे बैंक के अंदर यह ट्रांजक हुआ है, 25,5,2021 को, तो यहाँ पर हम जो डेट देंगे, व 21 से लेकर के, 25 मही 2021 तक की आपकी पूरी ट्रांजक्शन है, जिसके अंदर अगर आप रिकंसलेशन बैलेंस देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, बैलेंस ऐस पर कंपनी बुक, यानि कंपनी बुक के अंदर जो आपका बैलेंस है, वो आपका 36,640 रुपे है, और अग को कहा जाता है, बैंक रिकंसलेशन, नमशकार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको GST का हर एक डाउट क्लियर करने वाला हूँ, 0 से लेकर एंड तर, जिसमें मैं आपको CGST, SGST, IGST, GST R1, R2, R3B, HSN Code से लेकर सब कुछ बताने वाला हूँ, तो बने रही है हमारे स स्टार्ट करते हैं, आप देखेंगे हमने यहाँ पर पहले सही कमल सेल्स के नाम से एक कंपनी क्रेट कर रखी है, अब मैं इस कंपनी को पहले डिलीट करूँगा और आपके सामने एक नई कंपनी क्रेट करूँगा बिल्कुल फ्रेश, और फ्रेशली तरीके से आपको 0 से अब कर एंड टक सब कुछ बताने वाला होंगा, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं, आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना होगा, आल्ट प्लस के, जैसी आप आल्ट प्लस के प्रेस करेंगे, आपके सामने का उप्शन आएगा, शट कंपनी का, तो इस कंपनी को हम शट कर याणि बंद कर देते हैं, यहाँ पर जाकर के आप क्लिक करेंगे, और यहाँ पर प्रेस कर दीजिए, एंटर, प्रेस करने के बाद आप देखेंगे, आपकी कमल नाम की जो कंपनी थी, वो शट हो गई है, अब हम यहाँ पर एक नई कंपनी करेंगे, आप जैसे कंपनी आपने company create होने का option शो हो जाएगा अब यहां पर आप अपनी company create कर सकते हैं यहां पर अपनी company का नाम डाल दीजिए जैसे मैं डाल देता हूं यहां पर नाइरा pvt.ltd यानि नाइरा private limited नाम से मैंने company create किया है इसके बाद इसको एंटर करके यहां पर आपको address फिल करना है तो address फिल कर दीजिए और यहां पर आप अपना state डाल सकते हैं जो भी state है हमारा तो हम यहां पर state लेते हैं state लेना compulsory है अगर आप state नहीं लेते हैं तो आपका यहां पर cgst और sgst आपका show नहीं होगा तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप company create करें तो वहाँ पर state आपको ज़रूर select करना है इसके बाद country automatic आपका यहां पर represent हो जाएगा यहां पर अपना pin code डाल दीजे telephone number डाल दीजे, fax number डाल दीजे, email और website डाल दीजे और इसके बाद simply enter एंटर करके इसको save कर दीजे तो मैं यहां पर control A कर देता हूँ, quick creation बागी detail मैं बाद में fill करूँगा अब यहां पर आपके सामने देखेंगे एक नया interface आपके सामने शो होगा और यहां पर आपको अपनी details fill करनी है जैसे मैं यहां पर ले लेता हूँ tally, regular और यहां पर आपको simple अपना実ty number fill करना होगा तो実ty number मैं अपना डाल देता हूँ, तो 実ty number हमने यहां लिखा हूआ है, मैं अपने 実ty number को यहां से करता हूँ, copy और copy करने के बाद यहाँ पर मैं इसको fill कर देता हूँ जिस्ती नमबर fill करने के बाद मैं इसको simple enter करके save कर दूँगा आप भी से save कर दीजेगा save करने के बाद आप इसे भी enter enter करके save कर दीजे इसके बाद आप देखेंगे आपकी एक नई company create हो चुकी है जिसमें अभी आपके पास कोई सी भी voucher की entry नहीं है तो चलिए जो हमारा next point है हम उसे set कर लेते हैं यहाँ पर आपको अपनी date set करनी होगी तो यहाँ पर हम सबसे पहले अपनी date check कर लेते हैं आपको अपने keyboard से press करना है alt के साथ F2 यहाँ पर आप देखेंगे आपको जो change period होगा वो 14 2021 से 31 2021 है तो इसको हम यही रहने देंगे financial year को इसके बाद आप यहाँ पर F2 प्रेस करिए यहाँ पर अपनी current date डाल दीजे जैसे मैं डाल दीता हूँ यहाँ पर 17 2021 और इसके बाद अब आपको क्या करना है अपने lasers create करने है तो यहाँ पर आपको जाना होगा create वाले option पर और यहाँ से आपको जाना है laser के option पर यहाँ से आप जाकर करके अपने lasers को create कर सकते हैं जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया है तो मैं यह laser direct create करूँगा यहाँ से मैं इसको create नहीं करूँगा इसके बाद आपको अपनी items create करने होंगे जो कि आपके सामने आप देखेंगे यहाँ पर inventory master के अंदर लिखे हुए हैं तो इन चीज़ों को भी मैं directly ही create करूँगा तो इसके लिए मैं इसको भी escape करके पीछे जाता हूँ अब इसके बाद हम लोगों को जाना होगा vouchers के इंदर vouchers के इंदर जाने के बाद अब हमें प्रेस करना होगा अपने keyboard से F9 F9 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका supply invoice number और date आगया आपका और यहाँ पर अपनी पूरी detail फिल करनी है तो चलिए हम अपनी detail फिल करते हैं supply invoice number में आप कोई भी invoice number डाल सकते हैं जो भी आपका invoice number है हम यहाँ पर कोई भी invoice number फिल कर देते हैं इसके बाद आप यहाँ पर अपनी date डाल दीजे जैसे मैं यहाँ पर date डाल देता हूँ 1 July 2021 जो पहले सही मैंने यहाँ पर date set कर रखी है अगर आप change करना चाहें तो यहाँ से change कर सकते हैं इसके बाद enter press करिए अब आपके सामने party name मांगेगा तो यहाँ पर अपने party का laser बनाई यहाँ पर हम प्रेस करेंगे alt c और यहाँ पर हम party का laser create करते हैं तो party का जो हमारा laser है वो हम create कर लेते हैं तो जो हमारी party है, हम party देख लेते हैं, कौन सी party है हमारी, तो हम लोग purchase कर रहे हैं, तो हमने यहाँ पर पहले से ही अपनी detail फिल कर रखी है, तो यहाँ पर हम जो party से purchase करें, वो party है हमारी अधित्या, private limited, इसको हम यहाँ से copy कर लेते हैं, और यहाँ पर जाकर के हम इसको fill कर ले टो जस्तिय हमें से माली चालिके द दिशिदा लें फिरेrien आयु्य कोफे का कोपी करने के लीजिदा सामने थाने डालने तमर यहां पर लाइस कर दो बादेमें चालिक आफ के माली पॉदआ यह शेख टलेट साहीnek, अब यहां पर आपको एक laser और प्रचेस के लिए आपको यहां पर फिट से click करना है, याणि enter pass करना है, यहां पर एक purchase का laser create करने के बाद यहां पर इसे अंडर और डाल दीजें, purchase account के, purchase account के अंडर डालने के बाद आप इसे नीचे आज़ें, यहां पर जो ingesty applicable है, इसको applicable रह नीचे आएंगे तो यहां से आपके सामने दो option आ गया एक goods का एक service का तो हम यहां पर goods purchase कर रहे हैं तो यहां पर हम goods रखेंगे और उसके बाद हम इसको भी enter करके save कर देंगे save करने के बाद आपको यहां पर अपने items create करने हैं तो item create करने के लिए भी आप direct alt c कर सकते हैं आइटम करने के लिए और यहां पर आप अपने items create कर सकते हैं जैसे मैं अपना item create करता हूँ माले जय हमारा item है वह है mouse मैं एक mouse purchase कर रहा हूँ तो यहां पर mouse को copy करिए यहां पर आप इससे paste कर सकते हैं या फिर आप खुछ से type भी कर सकते हैं इसके बाद इसको under-off किसके डालेंगे, तो माउस है क्या, किसके अंटर जाएगा हमारा, तो हम इसे डाल देते हैं, कि ये एक हमारा hardware है, तो इसको हम under-off hardware डाल देते हैं, यहाँ पर मैंने category वगर आपको पिछली वीडियो में बता रखा है, आप उसे अच्छी तरीके से गया, तो मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ, और इसके बाद enter करके मैं इसको save कर देता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे, should quantity of item be added, यहाँ पर मुझे items को add करने की जुरूत नहीं है, क्योंकि मैं item खुद से add करूँगा, और यहाँ पर आपके लिए most important option है, यहाँ पर इसको आपको yes कराना होगा, यहाँ पर yes करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपकी description आ गई, hsn code आ गया और बाकी details आपको यहाँ पर fill करनी है, अगर आपके सामने यह details ना आए, तो आप अपने keyboard से यहाँ पर F12 प्रेस कर सकते हैं, और आपको यह सारी details yes करनी आपके items related इसका नाम है, तो हम ले देते हैं यहाँ पर hardware, और इसके बाद आप इसका hsn code डाल दीजिए, तो इसका hsn code था, 8471 है, तो यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं, और इसके बाद आपको यहाँ नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर पर आपकी , बाद आपके box गएगे, ? कर देते हैं कि करेंगे, और यहाँ पर आपकी डेट आज आजाईगी और इसके सेफ कर दीजिए, और यहाँ पर आपकी units महा sih है, तहाँ है, तो यहाँ आपको बताया था कैसे बनता हैं, यहाँ पर आपकी युनित्स हैं और यहां पर हम units पनाएंगे, pieces, यानि PCS का symbol देतेंगे, यहां पर इसके फॉल फांडिक देंगे, और इसके बाद pieces आपका packs में मिलता है, pairs में मिलता है, या pieces में मिलता है, तो जो भी आप select करना चाहें, select कर सकते हैं, मैं यहां पर ले लेता हूँ, packs, और इसके बाद मैं इसक इसकी detail फिल करने की ज़रत नहीं है, तो आप इसको simple enter करके save करतीजे, save करने के बाद आप देखेंगे, आपकी quantity आप से माँग रहा है, कि यह कितने piece आप purchase करने वाले हैं, तो हम दे देते हैं यहां पर 10 piece, माली जे मैं 10 piece purchase कर रहा हूँ, rate आपका क्या है, तो rate माली जे हमारा 150 rupees, और इसके बाद यह हमारा total amount हमें represent करा देगा, इसके बाद हम दूसरा item ले लेते हैं, तो चो हमारा दूसरा item है, वो है हमारा keyboard, तो मैं यहां से keyboard डाल देता हूँ, alt-c करेंगे आप यहां पर भी, और keyboard type करेंगे, सेम इसी तरीके से इसको भी under of hardware देते हैं, क्योंकि बार-बार आपको group बनाने की जुरत नहीं है, आप इसे hardware के अंदर देजिए, यहां पर pieces for automatic ले लेगा, अगर आपकी कोई unit दूसरी है, तो आप यहां पर अपनी दूसरी unit create कर सकते हैं, जैसा मैंने पिछली वीडियो में आपको बता रखा है, आप simple इसे enter करके save कर देजिए, save करने के बाद यहां पर इसकी quantity मांग रहा है, तो यहां पर हम इसकी quantity डाल देते हैं, हम आलेजे 10 piece है, और इसका जो price है वो 250 rupees है, और इसने total amount इसका calculate कर दिया, 2500 और अगर हम total अपनी purchasing देखें तो यहां पर हमारे सामने 4000 का amount show हो रहा है, इसके बाद हम इसे enter प्रेस करके नीचे आ जाएंगे, अब आपको अगर और items लेने हैं, तो यहां पर और items ले सकते हैं, हम फिलाल यहां से 2 items purchase करेंगे, और यहां पर हम इसको enter करके save करेंगे, अब इसके बाद जब हम एक बार और enter प्रेस कर देंगे, तो यहां पर हमें अपना GST एड़ करना होगा, तो GST के लिए हम यहां पर GST का laser create करेंगे, यहां पर आप देखेंगे जो हमारी party है, अधित्या private limited, यह हमारी दिल्ली की ही party है, तो यहां पर हमारा text लगेगा, वो CGST और SGST का लगेगा, तो यहां पर आप Alt C करिए, और यहां डाल दीजे, Duties and Taxes, Duties and Taxes डालने के बाद आप यहां पर ले लिजे GST, और GST के बाद इसे ले लिजे Central Tax, क्योंकि CGST हमारा Central Tax होता है, यहां पर आप फूरी percentage fill करने की जूरत नहीं है, आप से पल इसे Enter करके Save कर दीजे, Save करने के बाद आप देखेंगे, आपका CGST आपके स ले लिजे, State Tax, और यहां पर भी आपको Enter करके इसको Save कर दीजे, Save करने के बाद आप देखेंगे, जो अभी तक हमारा amount आ रहा था, वो आ रहा था 4000 का, अब आप देखेंगे यहां पर 720 रुपीज हमारा GST Tax लग गया, तो चलिए इसको Enter करके हम इसको Save करा देते हैं, Save करने क हैं, वो हम दूसरी पर्टी से Purchase करने वाले हैं, यानि कि Interstate Purchase करने वाले हैं, तो Interstate Purchase करने के लिए आप देखेंगे, यहां पर हमारी जो पार्टी है, वो Kamal Industries है, तो हम Kamal Industries का दुबारा एक लेजर प्रेट करते हैं, यहां पर आप इसको जो भी Supply Number, Invoice Number है, वो डाल द हैं, तो मैं यहां पर Supply Invoice Number डाल देता हूं, और यहां पर Alt-C करता हूं, यहां पर लेजर बना लेता हूं, Kamal का, Kamal यहां पर हमारा Kamal Industries है, तो यहां पर मैं Kamal Industries लिख लेता हूं, इसके बाद इसको यहां पर डाल दूँगा Sindri Creditor, क्योंकि यह भी हमारा Sindri Creditor है, मैं इससे पर्चेस कर रहा हूं, और इसके बाद आपको यहां पर ध्यान रखना है, यहां पर उसका State चेंज करना होगा, तो इसका जो State है, वो है हमारा UP, तो यहां पर हम ले लेंगे उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश लेने के बाद यहां पर उसका पिन कोड वगरा फिल कर सकते है, पर कोई Detail फिल नहीं कर रहा हूं, आपको पूरी Detail फिल कर लेंघ है, इसके बाद आपको यहां पर उनका JST no. chỉ करना है अपनी Partie का, तो हमारी Partie का JST No. कमल का वो यह रहा, तो मैं इसको यहां से कॉपी करता हूं और यहां से जा कर के इसमे फिल कर देता हूं, फिल करन इसमें आपको कोई छिडखानी नहीं करनी, simple आपको इसको एंटर प्रेस करना है, इसके बाद आप देखेंगे, आपके समने पर्चेस का लेजर शो हो गया, आप इसी पर्चेस को वापस ले लेंगे, आपको बार बार पर्चेस का लेजर करने की जुरत नहीं है, तो यहाँ हम पर्चेस ले लेंगे, पर्चेस लेने के बाद आप यहाँ पर स्पेस दबाई है, यहाँ पर आप देखेंगे जो हमने अभी रिसेंट्री आइटम्स पर्चेस किये थे, 10-10 पीस वह हमारे सामने शो हो गया, लेकिन हम यहाँ से जो आइटम्स पर्चेस करने वाले हैं, हम पर्चेस करने वाले हैं MS Office, MS Office का एक application पर्चेस करने वाले हैं तो यहाँ पर हम अपनी टैली में वापस चले जाते हैं यहाँ पर आपको Alt C प्रेस करना है और अपने आइटम का नेम डाल दीजिए तो यहाँ पर हमारा जो आइटम था वो MS Office था और इसके बाद इसे अंडर ऑफ डाल दीजिए क्योंकि यह हाड़्वेर नहीं है यह हमारा एक सॉफ्वेर है तो इसको यहाँ पर Alt C करिए एक नया आपको group create करना पड़ेगा तो मैं यहाँ पर बना देता हूँ software का एक नया group इसके बाद इसको अंडर ऑफ प्राइमरी दे करके मैं यहाँ नीचे save कर दूँगा लेकिन आपको यहाँ पर भी ध्यान रखना होगा set Alt GST के अंदर यहाँ पर आपको इस option को वापस yes कराना होग और इसके बाद आपको अपना यहाँ पर description दे देना है तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ यह है क्या चीज हमारा तो यह एक तरीके से हमारा MS Office है यानि MS Office का एक application है यहाँ पर आप अपना HSN code डाल सकते हैं तो MS Office का हमारा हमारा यह है तो हम यहाँ पर इसे fill कर लेते हैं fill करने के बाद नीचे आजाए नीचे आने के बाद यहाँ पर भी आपको same as it is यहाँ पर taxable रखना होगा taxable रखने के बाद यहाँ पर आपना जो GST rate है वो fill कर दीजे तो यहाँ पर हमारा GST rate 12% है तो यह में 12% ले ले लेते हैं इसके बाद इसे enter करके आप pass करा दीजे, save कर दीजे, save करने के बाद यहाँ पर आप टाइप कर दीजे नमबर और इसके बाद आप यहाँ पर जैसी आप N दबाएंगे तो यहाँ पर NOS आपका show हो जाएगा इसे ले लीजे और इसे save कर दीजे save करने के बाद यहाँ पर आपको same कोई छड़ खानी नहीं करने simple entrance रखर भी आपको save कर देना है save करने के बाद यहाँ पर भी आपसे quantity मांग रहा है तो हमारी जो quantity थी वो थी 5 piece तो यहाँ पर हम 5 ले लेंगे इसके बाद इसका जो price था वो 45,000 तो यहाँ पर हम 45,000 ले देंगे इसके बाद यह automatic इसको calculate कर लेगा इसके बाद दूसरा item ले लेते हैं इसी तरीके से फिर से आप Alt C करिए और दूसरा जो हमारा item है वो HP का printer है हमारा हमारा हम HP का printer यहाँ पर टाइप कर लेते हैं और इसके बाद यहाँ पर आप इसे कुछ भी छेड़खानी ना करते हुए सिधे save कर देंगे save करने के बाद आपको यहाँ पर इसकी quantity डालनी है तो इसकी quantity 3 piece थी और इसका जो price डालना है वो price था हमारा 18,500 तो यहाँ पर दे देते हैं हम लोग 18,500 और इसके बाद इसे enter करके save कर देते हैं आप यहाँ पर एक बार और enter press करिए आपको यहाँ पर text लगाना है तो text लगाने के लिए जो यहाँ पर हमारा text लगेगा वो IGST लगेगा क्यों क्योंकि यह हमारा interstate है तो हम यहाँ पर alt C press करेंगे यहाँ पर laser बना लेते हैं IGST का IGST counter of डाल दीजें सेम इसी तरीके से duties and taxes के और इसके बाद यहाँ से ले लीजे GST और यहाँ से ले लीजे integrated tax यहाँ पर आपको कोई भी number fill नहीं करना simple enter करके आप इसे save करा दीजे जैसी आप इसे save करेंगे आप देखेंगे आपका IGST भी show हो गया इसके बाद आपको जो total amount था यहाँ calculate होकर के आपके सामने show up हो जाएगा यहाँ पर आपको simple yes कराना है yes करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपकी पूरी detail automatic show हो गई यह वे बनाना चाहते हैं अगर आप तो यहाँ पर पूरी detail आप अपनी फिल कर दीजे अदरवाइस इसे enter-enter करके आप इसे save कर दीजे इसके save करने के बाद अब यहाँ पर new reference आगया तो हम यहाँ पर new reference में इसे enter करके save कर देंगे इसके बारे मैं मैं आपको एक नई वीडियो बना करके समझाओंगा कि आपके रेफरेंस होते क्या है इसे भी एंटर करके save कर दीजे तो हमने जो दो पार्टी से माल खरीदा वो हमने क्या-क्या खरीदा कितनी क्वांटिटी में खरीदा आप हम उसको पर देख लेते हैं तो इसके लिए आप एक बास करके पीछे आजाएं पीछे आने के बाद आपको यहाँ पर बैलन शीट में आना है बैलन शीट में आने के बाद आप देखेंगे आपके बास जो करेंट एसेट से वो टोटल इतने की है और इसमें क्या-क्या चीजें हैं इस फिर डबक्लिक करिए यहाँ पर आप देखेंगे आपका क्लोजिंग स्टॉक जो है वो इतने अमाउंट का है यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास हार्डवेर इतने का है सॉफ्ट्वियर आपके पास इतने का है डबक्लिक आपके पास तीन हार्टवेर है पास इतने कोरनिर है अगा में सॉफ्ट्वियर देखने डबक्लिक है और यहां पर हमने 5 की quantity में खरीद रखा है उसका price है उसका total price है इसके बाद अगर आप देखना चाहते हैं इसकी current liability यानि आपके ऊपर उधार कितना आ गया है तो यह total आपका liability है यानि इतना पैसा आपको देना है किसको देना है duties and taxes आपको इतना pay करना है और यहां पर आप द कर सकते हैं यहां पर click करने के बाद आपको यहां पर जाना होगा GST report के अंदर और यहां से आप अपना GST R1, R2, R3 भी check कर सकते हैं R1 में हमने कोई sale नहीं की है तो हम सीधे R2 देखेंगे R2 जैसी हम click करेंगे तो यहां पर आप देखेंगे यहां पर अभी हमारी कोई transaction शो नहीं कर रहा है क्यों शो नहीं कर रहा है मैं आपको बता देता हूँ यहां पर आपको अपने keyboard से F2 करना है F2 प्रेस करने के बाद आपको अपना change period डालना होगा, किस date से किस date तक आप इस अपनी transactions देखना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ 1, 4, 21 से लेकर के 31, 3, 22 तक, सारी transaction हमारी शो हो जाए, तो जैसी मैंने यहाँ पर अपनी current date डाली, आप देखेंगे यहाँ पर हमा करना है, वो शो हो रहा है, इसके बाद एपस पर double click करके अपनी पूरी transaction को चेक कर सकने हैं, अची तरीके से देख सकते हैं, इसके बाद इसके बाद अगर आपना ITC देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर देखेंगे, ITC की आपका यहाँ पर option शो हो गया, यहाँ पर जान इसके लिए आपको को बता देता होँ, इसके लिए आपको यहाँ जाने की जूरत नहीं है, आपको जाना होगा है, यहां से आपको जाना होगा, ज्रस और ते रिपोर्स के अंदर और यहां से आपको GST R1, R2, सब को चो हो जायेगा, GST R1 में calculate GST R1 में हमारे सामने कोई भी खर्यवाइब द सब्सक्रीर क्याट करते हैं, यहां से अपको पने कीबोर से प्रेस करना होगा फैट फैट्स करने के बाद आप कर ले लिए शिस प alpha को आप這邊 करे नहां तो हम देख लेते हैं सेल किस पार्टी को करें तो आम Пांक कर तो शिर करें अच्री कर ना करनेगेoft यहांब आप इसे डालें गे संडी डाविटर के अंदर डालने के बाद सेम इसी तरीके से इसको भी सेफ कर देंगे अब यह जो हमारा Pankaj Industries है, वो डैली का Client है हमारा, यानि डैली में ही हम से Purchase कर रहा है, तो लोकल टेक्स लगे का एक तरीके से हमारा, इसका जो JST Number है, वो हम यहां से कॉपी कर लेते हैं, कि यहां से कॉपी करने के बाद आपको करना क्या है यहां पर उसका जेस्टी नंबर फिल कर देना है यहां पर आप उसकी पैं डिटेल भी फिल कर सकते हैं तो फिलाल हम सिफ जेस्टी नंबर फिल कर रहे हैं जेस्टी नंबर फिल करने के बाद आप एंटर करके सेव कर दीजे सेव करने के बाद इसे आप अंटर करके सेव कर दीजिए, यहां पर आप देखेंगे, पंकर लिसजी को आप अप्लिकेबल कराने के बाद यहां पर इस और एंटर करके सेव कर देगे, save कने के बाद अब जिस item को हम sale करना चाहते हैं उस item को जहाँ से ले लेते हैं तो हमारे पास HP का जो printer है वो 3 piece है, तो 1 piece हम लोग यहाँ पर sale कर देते हैं 1 piece sale करने की बाद उसका rate हमें देना होगा इसका rate कितना था, तो हम पहले देख लेते हैं हमारी तो purchasing rate था वो कितना था तो जो हमने पर्चेस किया था इसको वो पर्चेस किया था अठाराजार पांसो में तो मैं इसको एक्स्टा अमाउंट में सेल करूँगा तो यहां पर मैं डे देता हूं उसको 20,000 रुपे ताकि हमें भी कोई profit हो इसके बाद दूसरा item क्या मैं सेल करना चाहता हूं दूसरा item मैं सेल करना चाहता हूं MS Office MS Office सेल करना चाहता हूं यहां पर इसकी quantity कितनी है इसकी भी एक पीस में सेल करना चाहता हूं इसका जो price था वो 45,000 था तो मैं इसको 50,000 में sale कर देता हूँ और उसको enter करके save कर देता हूँ save करने के बाद आप नीचे आईए यहाँ पर आपका text लगेगा, क्या लगेगा cgst और sgst लगेगा, क्योंकि हमारा local state है यहाँ पर आप देखेंगे, आपका cgst शो हो गया इसके बाद अगर आप देखेंगे, आपका sgst तो यहाँ पर sgst भी आपका show हो जाएगा आप enter पैस करिए, यहाँ देखें, total amount आपका नीचे शो हो गया इसको भी आप enter करके save कर दीजे safe करने के बाद हम दूसरी ऐसेल कर लेते हैं इसको भी हम ढाल देएंगे, क्योंकि हमारी वह हो ही है यहाँ पर हम इसे enter enter करके save करेंगे यहाँ पर गय हमारा person है रोग का परसंद गुवा में Stack करें इसके बाद इसे सेव करें यहां पने के बाद उसे आप कंट्रोल करेंकर कर सकते हैं और सब्सक्रेशन करते हैं यहां पर sale का laser ले लिजे, जो आमने पहले बनाया था, आपको बार बार lasers बनाने की जूरत नहीं है, तो यहां पर space दबाएए, space दबाने के बाद आप यहाँ पर किस-किस आइटम को sale करना चाहते हैं, मालीज़ कि मैं माउस को sale करना चाहता हूँ, माउस की quantity कितनी है मैं 50 पीस sale करना चाहता हूँ तो माउस हमने purchase किया था 150 का तो मैं इसको 200 रुपीज में sale करूंगा ताकि मुझे भी profit हो और इसके बाद मैं ले लेता हूँ keywords को तो keyboard हमारा कितना था तो हम 5 पीस इसको भी sale कर रहे हैं ये 250 थका था तो हम इसको 300 में sale करेंगे sale करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका total amount आ गया इसके बाद आप यहाँ पर text लगाएंगे अपना स्काप करके हम पीछे चले जाते हैं स्काप करके पीछे जाने के बाद आप चले जाएंगे अपने balance sheet के अंदर balance sheet में जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपका यहाँ पर current liability आपकी 2,94,550 रुपे दिखा रहा है और आपका जो profit and loss है वो आपका 7,000 शो हो रहा है अब मैं आपको profit and loss दिखा देता हूँ कि यह क्यों दिखा रहा है क्योंकि हमने जो अभी purchasing की थी उसमें हमने purchase किया था जो हमारा goods था total वो हमारा 72,500 का goods sale हुआ है लेकिन तो इसकी जो current value थी वो थी 65,500 तो इसी वज़ए से हमारे जो net profit हुआ है वो 7,000 का profit हुआ है और इसके बाद यहाँ पर current assets आपका increase हो गया यहाँ पर sendi debitor के बास हमारे पास अभी इतना पैसा में receive करना है और closing stock हमारा यह रहा तर चलिए इसके बाद हम चले जाते हैं वापस GST देख लेते हैं अपनी display में जाना है आपको यहाँ से आपको जाना है GST reports के अंदर और यहाँ से आपको जाना है GST R1 के इसके अंदर आप देखेंगे same zero transaction है तो आपको F2 प्रेस करना है अपनी current date डालनी है तो यहाँ पर आम डाल देते है अपना financial year तो एक चार्ग 21 से ल जो transactions थी वो सब कुछ शो कर जाएगा तो यहाँ से आप जिसटी अपनी देख सकते हैं sales दे सकते हैं तो यहाँ से आप अपनी पूरी details चेक कर सकते हैं यहाँ से आप देखेंगे आपका HSN code भी आपका show हो रहा है और यहाँ से आप इस पर double click करके पूरी details चेक कर सकते हैं य अपना पैसा receive करेंगे तो अपने vouchers में चले जाते हैं जाने के बाद आप अपने keyboard से प्रेस करेंए एफ सिस प्यक्स करने के बाद हांपार आपना receiving कर सकते हैं तो receiving के लिए हम यहाँ पर प्रेस करेंगे ctrl plus h ctrl plus h करने के बाद यहाँ आप से single entry लेंगे दिए Single entry mode लेने के बाद अब हमें जितना पैसा जिससे लेना है वो मैं लेते हैं तो मैं लेते हैं कहते हैं की किस से पैसा लेना है हुआने किस को compounds in तो मैंने जो सेल किया था वो पंकच को सेल किया था और अमन को सेल किया था तो मैं यहाँ पर लेता हूँ फिलाल पंकच पंकच को लेने के बाद मैं यहाँ पर अमाउंट लेता हूँ तो अमाउंट मुझे लेना है पंकच से टोटल इतना 79 600 तो यहां पर मैं लेता हूं 79 600 एंटर पैस करने के बाद यहां पर आप इसे irgis reference लेजिए और इसे Save करने के बाद आपका यह जो amount हुझ हो चुका है इसके बाद हम दूसरा amount receive कर लेते हैं यहां से वापस cash लेजिए cash लेना चाहें चैक लेना चाहें आप यहां पर कर सकते हैं तो फिला हमारी दूसरी पार्टी थी वह कौन थी तो पार्टी थी हमारी अमन कॉर्परेशन तो यहां पर ले लेते हैं अमन कॉर्परेशन लेने के बाद जो हमें अमन से अमाउंट लेना है वो लेना है 2950 रुपीज तो यहां ले लेते हैं 2950 रुपीज एंटर कर कि आप इसको भी सेफ कर दीजे सेफ करने के बाद आप देखेंगे हमारे पास cash आ गया वापस balance sheet पर जाते हैं balance sheet पर जाने के बाद आप देखेंगे current assets तो यहाँ आपके पास cash in end show हो गया अब आपको जिस party को पैसा देना है उसे पैसा दे सकते हैं तो हम जो अभी हमारे सामने जो current liability show हो रही है तो वह तो जादा show हो रही है तो हम पोड़ा पैसा दूसरी parties को पे कर देते हैं तो इसके लिए हम चले जाते हैं वापस अपने vouchers के इंदर vouchers में जाने के बाद यहाँ पर ट्रेस करिए f5 f5 प्रेस करने के बाद ले लिजे cash cash आपके पास total इतना है और आपको किस किस party को पैसा देना है वो ले लीजे तो हमें लेला है तो अधित्या को पैसा देना है अधित्या को हमे 4720 रुपीज देने तो मैं अधित्या private limited का पूरा amount clear कर दे रहा हूं तो य सेफ कर देता हूं सेफ करने के बाद दुवारा cash लेता हूं cash लेने के बाद अब यहां पर जो हमारी दूसरी party थी वो प्रटी थी हमारी Camal Industries को मुझे 3,002,000 तो मैं यहां पर इसे 50,000 दे रहा हूं बाकी amount मैं उसको बाद में तो यहां पर 50,000 लेने के बाद आप देखेंग और यहाँ पर हम इसे सेफ कर देंगे, सेफ करने के बाद देखेंगे, आपका 50,000 रुपे यहाँ पर लेस हो गया, और हमारे पास जो करेंट बैलेस बचा वो 7,830 रुपे बचा है, हम इसको सेफ कर देते हैं, सेफ करने के बाद आप स्क्राप करके पीछे चले जाएए, तो current assets के अंदर हमारे इतना assets है, इतना हमारे पास करेंगे, इसके बाद अगर आप अपना invoice देखना चाते हैं, तो इसके लिए आपको जाना होगा डेbook के अंदर, तो अपने keyboard से प्रेस कर दिजिए, D, दो बार D प्रेस करने के बाद आपकी डेbook यहाँ पर open हो जाएगी, यहाँ से आपने जो भी sale की है, उसको select कर लिजे, माली जे मैं पंकज को select कर लेता हूँ, select करने के बाद यहाँ पर आपकी sale की transaction शो हो जाएगी, यहाँ पर आपको अपने keyboard से प्रेस करना होगा, Alt प्लस P, Alt प्लस P प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर current को click करना होगा, current प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर आपके सामने तीन options हारे, पहला configure, यानि कि आप अपने invoice में कुछ changes करना चाते हैं, तो आपको configuration करना होगा, दूसरा preview, अगर आप इसका preview लेना चाते हैं, यानि आप सिर preview देखना चाते हैं, कि आपका जो bill है, वो invoice है, उसमें कोई गलत हो गया, इसके बाद आप इसको zoom करने के लिए अपने keyboard से alt के साथ Z press करिए, alt के साथ Z press करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपकी company का GST number, उसका नाम, यहाँ पर आपकी party का GST number और उसका नाम, शो हो रहा है, इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपकी items की details, item की quantity, HSN number, price, CGST, SGST, taxation, पूरा का पूरा आपके सामने शो हो रहा है, आपका invoice number, आपका date, और नीचे अगर आप देखेंगे, तो आपका HSN code, और उसके हिसाब से उसकी value, यहाँ पर GST details वगरा, सब कुछ आपके सामने यहाँ पर describe हो रहे हैं, नमशकार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Tally Prime के अंदर किस तरह से e-return को file कर सकते हैं, अगर आप पहली बार e-return को तयार कर रहे हैं, तो उसमें आपको मैं बताऊंगा कि आप किन-किन बातों का ध्यान रख सकते हैं, e-return को भरते समय, आपको कौन-कौन सी गलती नहीं करने चाहिए, इसे हम बिजनस के original data के साथ practical तरीके से सीखने वाले हैं, e-return को online upload करने से पहले, Tally के data को किस तरह से check करना चाहिए, जो return तयार हुई है, वो सही है या गलत है, उसे किस तरह से check करना चाहिए, उसमें किसी प्रकार का कोई error तो नहीं है, और साथ ही हम यहाँ भी सीखेंगे कि उसे अगर आप उसे export करना चाहिए, Excel की file के अंदर या Excel की utility के अंदर, तो आप उसे किस तरीके से कर सकते हैं, तो यह सब कुछ हम 100% practical तरीके से सीखने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, start करने से पहले आप से अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हम इसी तरह से आपके लिए बैतरीन वीडियो लाते रहेंगे, तो return file करने से पहले मैं आपको बता दू, आपको जाना होगा सबसे पहले अपनी daybook के अंदर, डेbook के अपने change date को set कर लिजे, set करने के बाद आप देखेंगे हमारी जितनी भी transaction है वो यहाँ पर show हो गई है, अब इसी transaction के base पर हमें return को file करने वाले हैं, तो चलिए इस cap करके हम एक बार पीछे आ जाते हैं, और यहां से मैं आपको लिए चलता हूँ, display more reports के अंदर, display more reports के अंद सबसे पहले हम अपनी return को तयार करेंगे, तो तयार करने के लिए हमें इसके अंदर enter करना होगा, इस पर enter press करिए, enter press करने के बाद यहां पर आपको F2 press करना है, F2 press करने के बाद यहां पर भी अपनी change period को set करने के बाद आप यहां पर देखेंगे, हमारी जो total transaction थी, वो चार transaction है, यानि हमने चार Сेल की हुई है, और चार सेल करने के बाद यहां पर जो हमारा total amount increase हुआ है, यानि taxable amount जो हमारा ultra 500 रुपे का increase हुआ है, और यह हमारी taxable value है, वो हमारी इतनी है, और अब इस value को हमें कई जगा से match करना होगा, अगर यह हमारी value हर जगा से match हो जाती है, त तो जाकर करके हम e-return को file कर सकते हैं तो इसका मतलब हमारी जो transaction है वो बिल्कुल correct है इसमें किसी भी तरीके का कोई error नहीं है तो आप इसे किस-किस जगा से check कर सकते हैं मैं आपको वो सारी चीज़े clear कर देता हूँ चेक करने के लिए हमें जाना होगा profit and loss के अंदर तो सबसे पहले मैं आपको profit and loss दिखा देता हूँ scap करके पीछे आजाए पीछे आने के बाद आप चले चाहिए यहां से profit and loss के अंदर और यहां से press करिए alt plus f1 alt plus f1 press करने के बाद यहां पर आप देखेंगे हमारी जो total transaction है वो सेम 2,45,500 रुपए ही हमारी show हो रही है यानि कि वहां पर भी हमारी जो value थी टेक्सबल value थी वो 2,45,500 रुपए थी यहां पर भी जो हमारी value है वो 2,45,500 रुपए है तो यानि कि यह हमारी transaction मिल्कुल correct है यहां से तो हमने इसको check कर लिया तो चलिए स्काप करके एक बार पीछे आ जाते हैं अब मैं आपको और जगा से बता देता हूँ कि इसको आपको कहां कहां से check करना चाहिए तो इसके लिए हम चले जाते हैं display more reports के अंदर फिर से और यहां से चले जाते हैं GST reports के अंदर और HSN summary को check करना बहुत ही ज़रूरी है तो इसके लिए हम HSN summary पे click करते हैं click करने के बाद आप देखेंगे यहां पर जो हमारा total taxable amount था तो यहां से आप देखेंगे हमारा total amount है HSN summary का वो बिल्कुल correct आ रहा है 2,45,500 रुपे का हमारा यहां पर भी amount show हो रहा है तो इसके लिए फ आप देखेंगे हमारी total transaction दिखा रहा है हमने जो total bill बनाया हुआ है वो 0001 से लेकर के 0004 तक की transaction हमने कर रखी है total हमारी जो invoice है वो 4 invoice है जो हमने generate की है sale की तो इसके आप करके पीछे आ जाएए यहां तक हमारी total amount था सब कुछ match हो गया perfectly तरीके से match हो गया अगर आपका match नहीं हो रहा है तो आपकी transaction के अंदर कहीं ना कहीं कोई mistake है कहीं ना कहीं कोई error है तो उस error को आपको find करना होगा उस error को clear करना होगा उस error को clear करने के बाद ही आपकी जो e-written है वो file की जा सकती है export करने से पहले मैं आपको 2-3 चीजे और दिखा देता हूं यहां पर आप देखेंग बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और इसके बाद एक जगा से और आप चेक करेंगे यहाँ पर मैं आपको वो चीज भी दिखा देता हूँ इसके just उपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक option है आपका Incompleted Information in HSN Summary यानि यह जो summary है अगर आपकी incomplete है यानि HSN Summary के अंदर अगर कोई correction है और warning complete है तो यहाँ पर आपका show up हो जाएगा तो यहाँ पर यह transaction भी आपकी zero होनी चाहिए तो चलिए हमने सब कुछ चेक कर लिया है हमारी पूरी transaction ओके है अब हम इसे करते हैं export तो export करने के लिए आपको क्या करना है क्लिक करने के बाद आप देखेंगे हमारे सामने कुछ options यहाँ पर show up हो जाएगे इसके अंदर आप देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर हमारा सबसे पहला जो option है वह Excel spare sheet यानि कि यानि इस file को आप किस चीज के अंदर export करना चाहते हैं यहाँ पर आपको जो file पात दे रहा है यानि कि आपका जो data save होगा वो आपका इस location के अंदर save होगा आप देख सकते हैं C drive के अंदर gram file का एक folder होगा उसके अंदर teleprime नाम का एक folder है उसके अंदर जाना है आपको उसके अंदर आपका पूरा data save होगा इसके बाद आपको enter press करना है enter press करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपका एक और option है यानि कि आपकी जो file का नाम होगा वो GST R1 के नाम से यहाँ पर file आपकी save होगी folder के अंदर तो आपको यही रखना है यहाँ पर कोई भी छिडखानी नहीं करनी आपको यहाँ पर एक बात का और ध्यान पर आप देखेंगे आपके सामने एक option है export document summary का यानि export document summary आपका यहाँ पर yes होना चाहिए इसे no नहीं रखेंगे आप इसके बाद आपको enterprise करना है enterprise करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक option show up हो रहा है आप जहां से देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है all voucher यानि कि जितनी भी transaction हमने की है उन सभी vouchers की transaction यहाँ पर export हो जाए दूसरा बोलता है only new voucher यानि जो भी हमने new transaction करी है सिर्फ वो voucher हमारा यहाँ पर export होना चाहिए तो हम GST R1 file कर रहे हैं इसलिए हमे all voucher चाहिए तो यहाँ पर हम all voucher को select करेंगे और enterprise करेंगे enterprise करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option आजाएगा send का और configuration का अगर आप इसके इंदर configuration करना चाहते हैं तो configure कर सकते हैं हमें क्या करना है हमें send पर simple click कर देना है जैसी हम send पर click करेंगे यहाँ पर हमारी GST R1 file export होना शुरू हो जाएगी इसके export होने के बाद आप देखेंगे आपकी जो file है वो by default open हो जाएगी तो इसे open होने देते हैं यहाँ पर आप देखेंगे हमारी file export हो चुकी है यहाँ पर आप देखेंगे हमारा hsn की जितनी पूरी detail थी वो सारी की सारी यहाँ पर show up हो चुकी है उसके बाद अगर हम बात करें B2B की तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी पूरी detail यहाँ पर show up हो गई और यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जितनी भी transactions थी उन सब की file यहाँ पर अलग-अलग create हो चुकी है तो इन सभी के अंदर जा करके आप अपनी files को check कर सकते हैं कि आपकी file के अंदर किसी तरीकी का कोई error तो नहीं है अगर कोई error आपका मिलता है तो उसे select करके आप उसे delete कर सकते हैं delete करने के बाद ही आपको इस file को आगे export करना है यह आगे भेजना है जरूरी नहीं है कि Teleprime जितनी भी transactions हमें देता है वो सब कुछ perfectly देता हो उसमें कोई न कोई error हो सकता है उस error को यहाँ पर आप find करके उस error को यहाँ पर clear कर सकते हैं इसे clear करने के बाद ही आप इसे CA के बास भीजेंगे ताकि वो इसकी e-return को file कर सके और इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप Excel की utility के अंदर इसको export करना चाते हैं तो इसे किस तरीके से export कर सकते हैं तो GST R1 के बाद अब हम सीखेंगे GST R3B को तो इसके लिए SCAP करके पीछे आजाएगे पीछे आने के बाद आप देखेंगे हमारा GST R3B यहाँ पर show हो रहा है आप इसपे click करेंगे यहाँ पर भी आपको F2 press करना है F2 press करने के बाद यहाँ से भी आप अपनी date को set करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर भी हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा हमें अपने data को verify करना पड़ेगा यानि हमें अपने जो भी हमारी transaction की गई है उस transaction को यहाँ पर verify करना पड़ेगा तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो taxable amount था यहाँ पर भी हमारा बिलकुल वही same आ रहा है इस export वाले button पर हमें क्या करना है click करना है click करने के बाद यहाँ पर हमें फिर से वही चीज़ यूज़ करनी है e-return को हमें वापस से file करना है वही चीज़ फिर से use करनी है यहाँ पर भी हमें क्या करना है हमारा जो e-return है इस पर हमें click करना होगा e-return के उपर आप जैसी click करेंगे click करने के बाद आप आप देखेंगे हमारे सामने दो file formats आ रहे हैं जिसमें सबसे पहला format है हमारा excel space sheet तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इसे excel space sheet के अंदर पहले convert कर लेते हैं convert करने के बाद हम उसको data को पहले analyze करेंगे check करेंगे और उसके बाद उसे JSON file के अंदर convert कर लेंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर enterprise करेंगे enterprise करने के बाद नीचे आ जाईए same उसी तरीके से आप file path आपको बताएगा कि आपका data कहाँ पर show up हो रहा है उसके लिए enterprise करिए enterprise करने के बाद यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान देना होगा यहाँ पर आप देखेंगे हमारी एक file है जो की Excel utility के नाम से यहाँ पर show up हो रही है अगर आप इसे पहली बार export करेंगे तो यहाँ पर आपकी यह file show up नहीं होगी क्योंकि यह file हमें extra download करनी पड़ती है और यह file download कहां से की जाती है मैं आपको clear कर देता हूँ इसके लिए जाना होगा आपने Chrome browser पर Chrome browser पर जाने के बात आप यहाँ पर देखेंगे GST R3B Offline Utility यह यह option आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और इसके बाद आपको यहाँ पर download पर simple click कर देना है यह जो website है वो GST की website है मैं इसका link आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो link है वो है gst.government.in download GST R3B file इसको लिख करके जैसे आप enterprise करेंगे आपके सामने यह web page open हो जाएगा इस web page पर से आपको download पर click करना है जैसे आप download पर click करेंगे download पर click करने के बाद यहाँ पर आपको proceed का एक option मागेगा आप इसे proceed कर देंगे proceed करने के बाद आप देखेंगे हमारी यह file यहाँ पर download हो चुकी है इसके download होने के बाद क्या करना है हमें सीधे चले जाना है माई कंप्यूटर के अंदर माई कंप्यूटर के अंदर जाने के बाद यहां से चले जाना है डाउनलोड के अंदर यहां से जाना है आपको अपने C drive के अंदर, यहां से C drive में हम चले जाते हैं, C drive के अंदर जाने के बाद, आपको क्या करना है, यहां से आपको जाना है program files के अंदर, तो program file पर जैसे आप click करेंगे, यहां पर है हमारा teleprime, teleprime का folder यहां पर show up हो गया, इस teleprime के ओपर हमें क्य करना होगा क्लिक करना होगा और यहाँ पर हमें वह युटिलिटी फाइल को पेस्ट कर देना हो गया है यहां पर यहां पर फाइल यहां पर शोट अप हो गई Supreme और यहां पर हमारी वTSY भी जुशब्व हो रही है जो की हमने अभी export की थी तो यह दोनों की दोनों file हमारी यहीं परी मिलेंगी हमें और अब चले जाते हैं Teleprime के अंदर Teleprime में जाने के बाद आपको यहाँ पर enter press करना होगा enter press करने के बाद वही notification फिर से आपके पास आएगी अब आप देखेंगे यहения प्लोड हो ना स्टाट हो चुकी है यहाँ पर आप देखेंगे हमारी Excel file export हो चुकी है इसे open होने देते हैं open होने के बाद आप यहाँ पर उपर चले जाईए उपर जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक option और है हमारा validation field यानि कि हमारा जो यह data है वो validation field दिखा रहा है तो उसको किस तरीके से हम verify करेंगे तो verify करने के लिए आप यहाँ पर देखेंगे validate का एक button आपके सामने show up हो रहा है और आपको दिखा दू इस validation button पर आपको क्या करना होगा click करना होगा इसके उपर जैसी आप click करेंगे click करने के बाद हमारे जो validation है यहाँ पर successful हो जाएगा और यहाँ पर आपको simple okay पर click कर देना है okay पर click करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे एक option और आपके सामने show up हो रहा है generate file का तो यहाँ पर हमें generate file पर भी click करना होगा इसकी file को generate करेंगे हम लोग generate पर click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारी JSON file has been generated हमारी JSON file generate हो चुकी है और यह किस जगह पर save हुई है हमारी वह मैं उसकी location यहाँ पर देखेंगे आप show up हो रही है तो C drive के अंदर users नाम का folder है जिसके अंदर naira नाम का folder है desktop यानि कि जो file है हमारी desktop के ओपर show हो रही है तो इसको हम scab करके पीछे आ जाते हैं इसे ok करते हैं ok करने के बाद इसे एक बार minimize कर लेते हैं minimize करने के बाद आप देखेंगे हमारा JST R के नाम से यहाँ पर एक folder show up हो गया इस folder को हमें क्या करना है open करना है तो इसको open कर लेते हैं open करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर JST R 3B का JSON file यहाँ पर हमारे सामने show हो गई है तो इसको भी हम क्या कर लेते हैं, यहां से open कर लेते हैं, open करने के बाद आप देखेंगे, यहां पर July month की हमारी json file थी, वो यहां पर show up हो रही है, तो इसको भी हम open कर लेते हैं, तो open करने के बाद यहां पर आप देखेंगे, हमारी jstr3b की json file थी, वो completely यहां पर create हो चुकी ह अब यह हमारे जो data था वो completely तयार हो चुका है, इस file को आप export कर सकते हैं यह इसे submit कर सकते हैं, gstr3b के लिए, तो यह प्रूरा process होता है हमारा gstr3b का, तो इस वीडियो में हमने जो सीखा, वो सीखा आप किस तरीके से gstr3 return को completely तयार कर सकते हैं, और अगली वीडियो में हम जान अथ